अगर मार्केट में रिकवरी होती है तो इसका कॉंटिबूइशन भी शांदार होना चाहिए 1480 का एक मेजर हर्डल है जिस तरीके से पोजिशनिंग है मुझे लगा है 14-35 के स्टॉप लॉक्स के साथ लॉंग बनाने में कोई हर्ज नहीं है और रिव्यू जोन हो सकता है लगबर राउंड 1470-1480 का फॉदर देल यहां पर शॉट्स विल्कुल नहीं करने हैं मल्टिपल सपोर्ट जोने जहांसे एक रिबाउंड हो सकता है ओके चलिए चार का चौका की शुरुवात करते हैं सबसे पर आपको बताते हैं सीक्वेंस प्रशान सावन से आज हम लेंगे सस्ता ओप्शन प्रशान जी आ रहें आपके पास राजेश जी आप त्रिया रखिए अपनो सुपरस्टार गाबसर आपके पास आएंगे चाटक मोमेंटम बिल्डप हो बट एक छोटे रिस्क के साथ जाएंगे कंसिडरिंगे मार्केट कंडिशन तो इसकी जो 4,800 की कॉल ओक्शन है 4,800 जो करीबन 92 के जोन के भी ट्रेड कर रही है इसका आज का लो जो बना हुआ 58 का मैंटे बड़ी रिस्क होगी stop loss हम रखेंगे 75 और 20 की रिस्क होगी है यहां से जो टार्गेट में देख रहा हूँ होगा 135 जो लेके 150 हीरो 4800 कॉल मोमेंटम है टू वेलर्स में थोड़ा सा राजेश जी एफनो सूपरस्टार अनु जी मैं थोड़ा सेल लगा के मोड में हो मुझे लगता है यहां पर थोड़ा सेल करेंगे तो बेटर होगा स्पेशली वो काउंटर जहां पर अच्छी रैली हो चुकी है तो उसमें से एक होगा संद फार्मा मेरे इसाब से आज इसमें प्रॉफिट बुकिंग होगी ताट इस वाट डेली चार्ट एंड रादर आर्ली चार्ट इस तरजिस्टिस्टिंग तो पंदरा स अज द्वा में बिक्वाली लूपीन संफार्मा डेल ओपर शौट राजेश जी एवनुश सूपस्टा चार्कर प्रकाश का बाजी किसो जनने साइगा प्रकाश्टर क्रिक कर रहे हैं प्रकाश्टर क्रोंगा इस तिंक हैंविल्स इंडिया यस हैंविल्स इंडिया में एक है एवल्स इंडिया, सेफ़ पाट, हैवल सीडिया यस हैंविल्स. अगर देखे तो लाश्ट दो तिन सालों में पुर आपने आपको टांस्फॉर्म कर दिया रेडिको फैटान जो एक डिश्लिरी प्लेयर था अभी वो ब्रांड़ेड आए प्रेमियम प्लेयर हो गया है और लाश्ट वाटर की बाद करें जो क्यूतरी नंबर्स आये हैं बहु अब जो लगता है कि नेक दो सालों में बैलन स्टांग हो जाएगा और डैट पूरा ही कम हो जाएगा अभी टाइम स्टेड हो रहा है कंपनी फैट विश्ट वरेशन पर लगता है री रेटिंग के यह आप और भी आथार है तो भाई की सिला रहेगी वापे तुछ कौन कौन से आयो थे पहला ट्रेट आया था प्रशांत जी के सुझनने से सस्ता ऑप्शन और वो था हिरो मोटर कॉप की कॉल 135-1350 के टागेट के लिए 4800 के लिए सस्ता ऑप्शन था राजे सत्बुजी ने सेल किया यहां पे संट फार्मा फॉर पॉसिबल टागेट 1480 यह क्या गजब का 1725 मेरे ख्याल से इसका मूव शुरुआ था से सप्टेंबर में करीब 1258 से अगब 500 और जोड़ दिये से स्टाउक ने बहुत दिनों बाद में से स्टाउक को देखा आज़ बहराल 21570 अचा एक बार आप बजाज आटो लेके आई हर बुल मार्केट में एक ल कर लें क्या यह वो स्टाउक है या फिर पढ़े रहने दें इसको एक बार आपकी पैस होता तो क्या करते हैं बजाज ओटो ने काफी पेन भी जहला था चार-पांच सालों का और इन्होंने अच्छे प्रोड़क्स निका लें और सेम स्टोरी थी मारूती की भी काफी पेन जहला उसके बाद अच्छे प्रोड़क्स निकाले और मार्केट उसके बाद रिवार्ड करता है उनको बस एक चीज़ है कि अब बजाज ओटो का स्टॉक काफी महंगा हो गया है ठीक है ना अब उसमें वो वैल्यूएशन कमफर्ट नहीं रहा इसको लेने का टाइम था मुझे दो डर लगता है बजाज ओटो में लेकिन मोमेंटम इंटक्त है इसमें डाउट नहीं है आपकी राये बजाज ओटो पे क्या होगी हाँ पर संजीव जी आप लोग कैसे अप्रोच कर रहे है इस टूबियर स्पेस में टीवेस मोटर पहली काफी अच्छा था बट य और इंडिस्टी रिपोर्ट भी उसकी इंडिकेटर आ चुके हैं तो मुझे लेकिन अगर जोनों स्टॉक की बात करें बजाज ओटो और हीरो मोटो की तो मुझे लगता है हीरो मोटो एक बेटर रिक्स रिवर्ड में है ऐस कंपेर टू बजाज ओटो आज देखें उसका ज चलानी हो तो एक बार चला के देखेंगा और अगर लेनी हो तो बताइएगा मतलब मैवरिक आज सुबही देख रहा था मैं सवादो लाक में लांच हुई है बाइक विरू अच्छा हाँ तो देखना अगर आपको मन करें तो चलिए देखते हैं बताता है अच्छा बाइद करीब 6.5% नीचे ये स्टॉक का कुछ तो हो रहा है यहां पर बैंड में भी है कुछ तो हो रहा है और एट ताइम पर ट्रेड करने वाला हाँ अच्छा फोरेट थ्री इसका आया है और अबेंदो फार्मा का ये यतिन बता रहे हैं अभी यतिन स्टॉडियो में वाकिन कर तो अगर यतिन हैं इन फैक्ट और माइक दफ हैं नहीं वह ग्राफिक भली में चलाएगा लेकिन अट लिएस से जान लेंगे कि क्या एग्जैक्ली न्यूस क्या है तो जानने कोशिश करेंगे कोई इस समय का ये स्टॉक ऑफ दा मोमेंट और अब इन फार्मा ही है और यहा जो दूसरे नंबर का observation है उसके अंदर US FDA ने specifically mark किया है कि यहां थोड़े बहुत data integrity issues है अगर मैं as it is इसको पढ़ूं तो आपको पता चलेगा कि US FDA ने कहा है कि lab record ने complete data derived from all test include ही नहीं किये मतलब जो lab की test report होती है और जो data आपको डालना होता है वो आधे अदूरे या तोर म ऐसे necessary to assure compliance with established specifications and standards वो भी follow नहीं किये तो यह US FDA का protocol होता है जो standards होते हैं जिसके अंदर आप data आपका जो generate हुआ है वो आप feed करते है system में वहां आपको खामिया पाई गई हैं तो यह जो बजार है इसको एक तरीके से data integrity issue के तरीके से जोड रहा है लोगों को पहले लग रहा था कि procedural issue है लेकिन अभी जो USFD की website पे 483 form available है उसके अंदर जो second number का observation है वो थोड़ा बहुत आपको negative trajectory में लाता हुआ दिखाई दे रहा है यह stock को अभी 6% की downtick इसलिए दिखाई पड़ रहे है क्योंकि जो analyst community अभी सारे के सारे clients को और brokerages जो है यह review कर रहे है पूरा का 483 और इनिश्यल नी जग reaction आपने form 483 की availability पर आता हुँ देखा है तो कुछ दिर में इसको flash भी कराएंगे यह तिन आपसे request करूँगा कि एक बाद टिकर पर जाके बताईए कि क्या exact lines है जिसके वज़े सी यह stock down है लेकिन आज के stocks of the day की बात करें specifically तो नाल को third quarter का EBITDA बहुत ही ब margin में काफी अच्छा सुधार आया है, 66% EBITDA बढ़ता हुआ third quarter में आता हुँ दिखाए पड़ा है, similarly NBCC के भी margins लगबग आदे percent बढ़के आये हैं और EBITDA में लगबग 23% की growth है जिसके बाद stock में लगबग 5% का आपने momentum आता हुआ देखा है, NBCC यह stock उपर के level से correct भी हुआ लेकिन अब नतीजों के बाद NBCC के share में भी आप तेजी देख पा रहे हैं और तीसरा जो stock है वो है गुजराद gas, results थोड़े बढ़त disappointing आपको दिखाए पड़े हैं, EBITDA लगबग 20% नीचे हैं और जो volumes हैं यहां भी आपको कमी आती हुआ दिखाए पड़िये, जिसके सबसे bank nifty में, अब 400 point नीचे रह गया, 45100, एक बाद day high और day low देख लेते हैं nifty bank में, और अब मेरे खाल से day high के काफी करीब हैं, एक बार 45146, यह हिसमें bank nifty का interday high है और इसके काफी करीब हैं, और अगर यह cross होगा तो मेरे खाल से थोड़ी से market में shot covering बढ़ेगी, क्योंकि अगर आपने सुबह सुबह शॉट कर दिया, ग्लोबल मारकेट देखकर, तो एक बार के लिए वहाँ पर shot covering की possibility है, और थोड़ा सा momentum 45162, 45175, अब हम day high और आगे हैं bank nifty में, तो इतना खराब नहीं है, जब भी आप सुबह सुबह मूड बना लें यह देखकर की market खराब है इन फाक्ट यह काफी शांदार recovery है वीरू, मैं एक चीज़ कहूँगा, इवन midcap देखिया, midcap भी बहुत sharply अपने losses कट कर रहा है, और अब interesting होगा और bank nifty अगर green में आ जाए तो by chance, मतलब अभी तो खेर दिली दूर है, लेकिन 300 point ही नीचे, तो जो सुबह सुबह एक mood बन र देख रहों की recovery आ रही है, यह काफी interesting चीज़ है, बिल्कुल recovery आ रही है, SBA at all, मतलब day high, strong recovery यहाँ पर है, और in fact, अगर एक बार आप ICSA bank को देखें, मतलब ICSA bank मेरे स्कीन पर अभी अभी इसकी 1000 की call आई थी, yes, यह भी day high पर आके treat करता वा, कल के highs को, मतलब कल के opening clusters को revisit करता और एक और चीज़ अगर आप इस वक्त देखें, आज एक auto में बहुत ची तीज़ी है, आज आप भारत फौज को देखें, बजाज auto को देखें, आईशा मोटर्स को देखें, hero motor cop को देखें, auto में भी आज in fact M&M को देखें, एक तिहाई percent आपके treat करता वा, तो auto भी इंटरेस्ट भी देखने को भिला, लेकिन प्रेश खरीदारी के रहा है कि ब्रेक आउट करनी चाहिए, I think 720 रुपए के लिवर्स ब्रीच हो, तब यहाँ पर आप आप अग्रसिव हो के खरीदारी कर सकते हैं, 709 के stop loss से, फिर आपके target 740, 745 की range मिराएंगे, बिल्कुल SBI म अच्छे recovery आ रही है, यह एक market के लिए एक अच्छा indication है, कि अच्छे recovery है, और अब मुझे लग रहा है कि market में थोड़े से, जो reaction है, ठीक ठाक है, अब NEL को देखे आप, NEL को 6% उपर है, और यहाँ पर अब थोड़ा सा market सदा हुआ मूव दे रहा है, इवन दीपक नाइट के लिए एक अच्छी चीज कि अब एक थोड़ा सा सधे हुए reaction यहाँ पर आ रहे है, कुछ और stocks देख लेते हैं, जहाँ पर इस समय थोड़ा सा मुड़क खराब, एक बर MCX लेकर आईए, MCX अब डेल उपर 33.45 पर, MCX call थी अशिश बहिती जी की, सुबह सुबह उनका quick single थ जाने की ज़र्वत, थिए गड़ार के करिब अच्छी थी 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 का फॉर अंड़ के करेंगे लगए लगए कि यहाँ से और इड़ावत पढ़ सकती है, तो ओल्ड करें एक ट्रेट को 32.50 का जो तर जो जो टागेट है, उसके ले हो जो बहिती थी 3.400 का के करीब है, तोके, स्टॉप पलो, सुड़ा सा रिवाइज करें लेकिन होलंड करिए इसको बिरू, रिकावरी है लेकिन वोलाटीलिटी भी है, दोनों चीज़ें रिकावरी है, वोलाटीलिटी भी है लेकिन नो, जोर resilience है, I mean, थोड़ी बहुत निफ्टी पे नज़र आ रही है, निफ्टी बेंक नज़र आ रही है, वो सुबज जो आप बात कर रहे थे, opening remarks में, क्या ये वाकिए, अगर आपकी लंबी अवधी का view है, तो थोड़ा-थोड़ा एड करने का है जुआ? अगर तो आप ट्रेडिंग के noise से बच सकते हैं, इंटरेट ट्रेडिंग के, तो फिर आपको कोई डरने की जरुवत नहीं है, इंडियन मार्केट में, फिर आप ये मानके चलिए कि अगला decade है, वो इंडिया का है, ठीक है न, यहाँ पर बात क्या हो रही है, यहाँ पर बात हो लेकिन थोड़ा सा near term में volatility है, बस उसका आपको ध्यान रखना है, जिया, near term volatility के थोड़ा सा ख्याल रखिएगा, बदार में recovery, it's now 21604, और as of now, हमने कल के जो low को nifty पे नहीं तोड़ा, अब हम कल की I think जो body है, बतलब कल का जो price zone है, जो open और low है, open और close माफ की जगा, उस zone को फिर से hit करने की कोशिश करते वे, और bank nifty का जहां तक सवाल है, हम already कल की body में इंटर कर चुके हैं, और कल के low's को, पड़सो के low's को हमने revisit नहीं किया, दूर दूर तक, और क्या अच्छा कर रहा है, nifty auto at day high, sbi at day high, nifty oil and gas index at day high, एक पार, एक बार nifty oil and gas index लिकाएंगी, ज़र अपने shortest moving average, 10 day exponential moving average को तोडने को तयार नहीं, डेक्टर साब सारी BPCL, IOC, HPCL और relance को रखेगा, relance at 2,9, ने सारी, 2,9, ये भी कल की body के उपर travel करता बा, final remarks, आशीश भैतीजे, अच्छा इंट एक काम करता हूँ, आशीश नहीं है मेरे ख्याल से, अनुछ, oil and gas space में अच्छ बिलकुल वीरू, लेकिन मैं एक चीज़ और जोड़ देता हूँ इसमें, थोड़ी सी market में volatility है, लेकिन advanced decline देखिए आप, मैं इसको बहुत track करता हूँ, advanced decline अब इस समय अच्छी खासे recovery में, वीरू एक चीज़ का ध्यान रखें, अगर आप कोई भी long trade ले रहे हैं आज, त अगर आज का डेलो टूटा ना, तो market में फिर बड़ी गिरावट आएगी, तो यह चीज़ का आपको ध्यान रखना है, चलिए, अब एक काम करते हैं, ज़र आप पैनल को screen पर रखिए, गाबसर बने रहेंगे हमारे साथ अगले show के लिए, और Sachin जी आप भी बने रहेंगे तो आप से request करूँगा कि थोड़ा वेट करें, Sanjeev जी, Satpute जी, Ashish Bhaiti जी, Prishanad जी, Manas जी, आप सब का बहुत बहुत शुक्ति है, हम ऐसा जुड़ने के लिए एक चोटा सब रेक ले रहें, उसके बाद लोटेंगे 10 के दमदा ट्रेट्स में. मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू ले ले, वो चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब यह स्टॉक… Good morning, दस के दमदाट रेट्स में स्वागत है, आपका वी दूर में रहेंगे अगले आदे घंटे, आपके साथ गाबा सर और सचिन पिछले शो से हमारे साथ बने होवे हैं, फ्रेश पस्प्रक्टिक पर ले हम जोडएंगे रचिना वैद्य को और शिल्पा राउत को भी, इ से भी होगी बातचीत, साथ ही नवेलिस, मसले और नतीजे पर खास चर्चा के लिए हिंडालकों के अमजी सतीश पाई भी जुडएंगे हमारे साथ, तो बहुत कुछ है लाइंड अप शो में, क्विकली लेकिन एक बाब मार्केट का चक करते हैं, और मार्केट में निफ्टी, 140 पॉइंट, लेकिन जादा रिकावरी बैंक निफ्टी में है, लुवर पॉइंट से, जहां आज वीकली एकसपारी है, बैंक निफ्टी में अच्छी खासी रिकावरी लोइस पॉइंट से, करीब-करीब फिर से exactly 200 दे सिंपल मुविंग अवरेज से रिवरसल करीब-करीब 300-point के recovery इस समय बैंक निफ्टी में और mid cap में अच्छा reversal है, advance निकलान तो अरड़ी green में आगया आपके, आज IT stocks में weakness है लेकिन LTTAs और even pharma stocks, LTS Infosys, LTI Mindtree, Elkem Labs, Lupin यह कुछ stocks हैं जहाँ weakness है, HDFC bank अभी भी problem का market के लिए सबब बना हुआ है, और यह समय तीन listing जो आपको screen पर दिखाई देंगी, और तीनों के तीनों दो small finance bank हैं जिसमें से, थोड़ा सा खराब दिन unfortunately, इनके लिस्टिंग के लिए market का मुड़ खराब था, इन में से दो red में शुरू हुई हैं, जना small finance bank और capital small finance bank और एक stock green में, रशी peripherals ये green में खुलता हुआ, विरू जेम, चलिए अब एक काम करते हैं, ये दोनों की तीनों listings, आपके screen पे और ये price zones, पैनल से आपका अब बद करते हों एक बार, और रचना जी fresh perspective लेके जुड़ी है, रचना जी आपके दो trades क्या होंगे इस वक्त के? जी, good morning, और मेरी तरफ से जो इस वक्त के दो trades होंगे, उसमें एक LIZ housing finance रहेगा, LIZ housing finance जो है, वो कबसे ही positivity दिखाने की कोशिश कर रहा है, अब यहाँ पे थोड़ा conditional trade है, अगर ये 631 के उपर डिकलता है, तो ही हमें यहाँ पर बाई करना है, जब और जैसे ही ये 631 क्रॉस करें, अब इस 629 पे हैं futures, तो थोड़ा सा रुपके, 31 क्रॉस करने पे हमें, यहाँ पे लेनी on the long side, और उस ताइम पे हम excel लगाएंगे, 627 पे, और upside पे target रखेंगे, 637 का और 640 का, तो यह दो target के लिए LIZ को long करेंगे, और दूसरा जो मेरा call रहेगा, और दूसर steel के futures, इसको भी हम लांग करेंगे, यह भी सुबह से positivity opening के साथ ही दिखा रहा है, तो metal sector भी winning sectors में top side पे है, अगर आप नीप मेप पे देखे तो, तो यहाँ पे जिंडा स्टील में future 739 पे है, अगर यह 734 को hold करते है, तो हमें up side पे यहाँ पे 744 का and 750 का target मिलना चाहिएंगे तो LIC Housing और Jindal Steel and Power, यह होगे रचना की पिक, शिल्पा जी गुड मानिंग, शिल्पा जी आपके ट्रेट्स लेकर रहे हैं, अगर मेरा ट्रेड मेरा ट्रेड मेरा पहला बाइगा थोड़ा कांट्रेरिन अभी है, वो है जाइडस लाइफ, इनो फार्मा थोड़ा अंदी सब कोवरिंग देखने को मेलेगा, जहां पे 880-900 के लेवल्स आपको बहुत क्विक हाएंगे, तो यहां पे अभी आप बाइ कर सकते हैं, वित इस टॉप्लोस अफ डे लो, 846 का यहां पे फ्यूचर्स में स्टॉप्लोस में इंटेन कीजिए, मुझे लगता है 880 के लेवल्स टार्केट उसके ऊपर 900 भी जाएगा, मेला जो दूसरा बाइ रहेगा वो अगे रिलाइंस में रहेगा, रिलाइंस 2900 के नीचे बिलकुल नहीं जा रहा है, तो इसका बहुत ही अच्छा बेस फोमेशन अभी बनते जा रहा है, ऐसे मार्केट में भी होल्ड कर रहा है, तो जब तक यह 2900 होल्ड कर रहा है, मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको 3000 से लेके 3050 के लेवल साते हुए मिलेंगे, तो अबरी डिक्लाइन स्टुवर्स 2920 भाई किजे स्टॉप्लोस 2900 कर रखिये और यहाँ पर यहाँ बाई इन्रा लाइन्स अब चलते हैं सचिन जी के बास, सचिन जी आपके दो ट्रेट्स विरिंद जी मुझे लग रहा है यहाँ पर एक लॉंग शॉट कॉंबनेशन रखना है और ट्रेट्स स्ट्रिक्ली इंट्राडेटर की सीमेट अपने हैं जिस तरीके से मार्केट की प्लेस्मेंट है मुझे एक रिलीफ राली बन सकती है 2680 के आसपास मुझे लगा है वापे से मौका मेरेगा शॉट पॉजिशन पैड करने के लिए जिस तरीके से फिलाल यह बेस से अपमूव ट्रिगर हो रही है मुझे लगा वहाँ पर बैंक का अभी तक का परफॉर्मेंस है वह थोड़ा सा 48 के स्टॉप लॉफ के साफ एंड डूरिंग दे मुझे लग रहा है लगबंग अरॉंड 565-64 के आसपास के स्विंग बन सकते हैं तो खरिदारी करनी है आपको कैंडरा बैंक में बिक्वाली करनी है मुझे लगा है सिपला के काउंटर में अपने प्रीविज डे स्विंग तो इसने काफी तोड़ा है और काफी समय के बाद अपने फ्राइडे एक्स्विंग आवरेज के नीचे की हाप पर चाल बन रही है तो अगर यहां पर भी एक अच्छा पुल्टाक बन जाता है 1432 के आसपास इसके फ्यूचर फिलाल ट्रेंड हो रहे है तो 1435 के आसपास मु सिपला मैं क्वालि कर नीआ है ये सचीन के पिक्स हो गई रहे हैं अधी। हरिकिस के पिक्स रहे हैं गाबा सर के पिक्स होगी है ये गवा संगे है डि शूचर रहा है और गिए स्थिंग इसके स्टग कि लिसे के सच्ब साट बधखसर ओने दीक्स रहाय है तो है बाड़ वोई ABB, वोल्यूम्स कम होते हैं, लेकिन यह सब को मिलना चाहिए, 4533 पे ड्रेट कर रहा है, स्टॉप होगा 4500, 40 रुपीज तो अपसे करीब 4650, यह एक जोन है, वहात जाने की चेश्टा कर सकता है, ABB. प्रॉब्लम क्या है न, मार्केट में, रिकावरी टिकी नहीं रिये, आज थोड़ी सी सुबह हमने रिकावरी की बात की, लेकिन वो देखिए, फिर से, खासतों से बैंक निफ्टी, एक बार फिर से गोता खाया उसने, और अब फिर 400 पंड नीचे, तो यह थोड़ी सी दिक्क यहाँ, 700 पंड नीचे इस समय, तो यह काफी वीकनेस है आपर, वीरू कुछ और स्पॉट के आपने? जहाँ, इन्फोसिस में वीकनेस है, अनोज, और करीब 700 अंक नीचे निफ्टी, आईटी, और वीकनेस कहाँ कहाँ पर है, एक बार और दिगजों में आज है, जहाँ पर वीकनेस है, उसमें L&T, L&T आज 3284 पे, इस दौर की लोईस टेजिक्टरी, इस दौर मतलब मैं जहाँ जी, आप L&T को कैसे रीट कर रही है, पिछले 18 जिन से स्पेशली पोस्ट बजट, इसमें काफी लिक्विडेशन है, जहां तक L&T की बात है, L&T में हमने एक दू दिन पहले भी शौर्ट कॉल ही दिया था, और उसने उसी टाइम में, डूरिंग दे शौर्ट टाग 3-2-8-0 होल्ड करेगा, तो यहां पे एक माइनर एटम्ट बनेगा अपसाइड का, लिकिन वो फीबल होगा, अगर वो आएगा भी तो वो ट्रेडेबल भी हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है, तोड़ा बहुत टाइम करेक्शन 3-2-8-0 के असपास करने के बाद, हायर चांसे कैपेक्स प्लान से बजा निराज था, जिसके वज़े से कल शेर 13% टूटा था, दूसरी तरफ कली कंपनी के नमबर्स भी आए, स्टैंडलोन मुनाफ़ा 68% बढ़ा है, जबकि आए में 7% की बढ़ोतरी हुई है, इन सब पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हिंडाल को के मैनेजिंग डिरेक्टर सतीश पाई जुड़ गया है, सतीश जी गुड़ मॉनिग, बहुत बहुत शुक्री आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, आपके नमबर्स पर बाद में आएंगे, पहले वो इश्यो जिसके वज़े से मार्केट निकल आपको पनिश के आपके स्ट अमेरिका में हमारा पूरा कैपैसिटी अभी यूजड हो गया है, तो मार्केट डिमांड को मीट करने के लिए हम अभी एशिया और ब्राजिल से कैन बॉड़ी स्टॉक को इंपोर्ट कर रहे हैं, तो ये प्रोजेक्ट इसलिए हम लोग ने लगाया क्यूंकि हमारे कस्टमर देख रहे हैं कि कैन का डिमांड 3-4% year on year CAGR पे ग्रो हो रहा है, आटोमोटिव डिमांड ग्रो हो रहा है, तो ये हमारे पास अभी North America में और कैपैसिटी नहीं है, तो ये प्रोजेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, अभी ये भी सच है कि 40 साल में ये पहला Greenfield प्रोजेक्ट size का America में किया जा रहा है, तो escalation हुआ क्योंकि हम लोग ने civil cost को underestimate किया था, जब हम लोग ने पहले budget किया तो हमारे जो estimates थे, हमारे जो partner floor, EPC contractor है, वो काम कर रहे हैं, जब ये एक साल बात detailed engineering, soil testing करके जब हम लोग को पुरा budget में clarity मिली, तो हम देखते हैं कि majority escalation, 80% escalation, civil, electrical इस पे आया हुआ है, तो हमारे calculation में जो IRR था ये project का, ये mid teens पे था, तो ये escalation लेके double digit पे है, हमारा cost of capital single digit पे है, तो ये project financially is still sensible और हमारे लिए strategically going forward North America में, it's very important, ये पहला point है, second point है कि ये project हम लोग phase 1 है, ये hot mill capacity इसमें बहुत और है, तो we can easily double from 600 to 1.2 million tons of output, और ये जो second phase 2 expansion होगा, इसका capex intensity बहुत कम रहेगा, 1500 to 2500 dollars per ton है, तो ये project का returns over time बढ़ते जाएगा, तो इसलिए ये project काफी, we think makes a lot of sense. Okay, मैं इसलिए पूछा थे होगी, analysts को लगता है कि FY28 तक Novelis में free cash flow नहीं होगा, ऐसे मैं आपको extra capex या funding के लिए debt या equity के जरुवत होगी, तो उसमें फिर planning क्या है अपकी? ये a good point है, हमारा जो calculation है कि अगले 2-3 साल पे, we may have to do bridge funding, तो we will probably do a bridge loan to meet the capex requirements, but हम लोग ये भी commit कर रहे हैं कि जो हमारा net debt to EBITDA guidance है, वो around 3 ही रहेगा, so Novelis का on an annual basis, we will be around 3 और हमारे calculation में with our internal cash flow generation and capex requirements will meet it, but हमको कुछ bridge funding करना पड़ेगा in the next 2-3 years. Okay, चलिए पाई साथ बात करते हैं, exactly this quarter के core numbers पर अब तक हमने बात करिया, I think कि जो capex run हो गया है, और साथ ही साथ आपकी debt पर लेकर, लेकिन exactly ये numbers इस quarter के, इसमें महत्पूर पहलू क्या रहा है इस बार के, performance कैसे रही? तो अगर हम अपने तीन division को देखें, अगर हिंडाल को aluminium India में $880 per ton EBITDA, 30.7% EBITDA margin था, तो ये इस quarter पे हमारे input cost में काफी कम हुआ, कि 3.3% हमारा input cost quarter 2 के मताबिक कम हुआ, तो ये margins Q4 में sustainable है, तो Q4 के भी margin मुझे लग रहा है कि Q3 से flat रहेगा aluminium India का, copper को अगर आप देखें, 636 crores ये तो record EBITDA था, और Q4 ये Q3 के मताबिक थोड़ा better होना चाहिए, क्यूंकि Q4 normally volumes भी काफी ज़्यादा होते है, नोवेलिस को अगर आप देखें, तो $499 per ton, $434 million EBITDA Q3 तगा, Q3 normally उनका seasonal quarter होता है, छुटी होते हैं, Christmas, Thanksgiving, तो Q4 में नोवेलिस के margins बेटर होगे, EBITDA per ton $525 per ton होगा, और absolute EBITDA भी 500 million के पास होना चाहिए. अब आते हैं सब pricing को ली करें, exactly अगले एक दो quarters के लिए आपको, I mean copper और aluminum prices के direction के नज़र आ रही हैं. देखें, ये aluminum का जो supply demand situation है, इसके ओपर aluminum का price depend करता है, अगर आप India में देखें, US में देखें, तो aluminum demand काफी strong है, पर अभी क्या हुआ है कि Europe का economy थोड़ा depressed है, और Chinese demand अच्छा है पर इतना अच्छा नहीं है, जो लोग सोच रहे थे. तो ये macro economic situation को देखे, aluminum, copper, oil, ये सब commodities के price थोड़े depressed है अभी. तो अगर supply demand tight है, और अगर ये macro economic situation में थोड़ा सा improvement हुआ, European economy थोड़ा better होना शुरू किया, Chinese economy पे लोग को अभी भी थोड़ा शक है कि actually क्या हो रहा है, ये अगर थोड़ा clouds अगर clear हो जाए, तो सब commodities के pricing और aluminum and copper तो electrification, solar इसमें demand काफी है, तो aluminum and copper prices को तो उपर जाना ही चाहिए. ओके, बहुत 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 शुक्री है हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमारे सवाल लेने के लिए. चलिए, अब आगे बढ़ते हैं, हमारे साथ Alpha Accurate Advisor के Managing Director Rajesh को ठारी जुड़ गए है. Rajesh जी, good morning. काफी weakness है मारकेट में लेकिन इंडिन मारकेट का ट्रेंड काफी strong रहा है. आप क्या कर रहे हैं मारकेट में, क्या बाइ कर रहे हैं फ्रेश लेवल पर, इन लेवल पर? I think Anuj, important है कि अर्निंग सीजन काफी reasonably positive रहा है. And I think ए फॉर्थ consecutive year है जहां पर निफ्टी का अर्निंग ग्रोथ इस 15 तगा के ऊपर है. यह 2006 के बाद, first time हुआ है corporate India में, कि F521 काफी strong double digit ग्रोथ रहा, F522 जो था 2022 उसमें भी बहुत अच्छा ग्रोथ रहा, 2023 में भी 15 तगा के ऊपर ग्रोथ रहा, और यह 2024 में भी 9 months के results जो mostly आचुके हैं, वो 15-18 तगा ग्रोथ की तरफ निर्देश कर रहे हैं. तो अगर इतना stronger earnings growth है, तो market भी strong ही रहेगा, but yes, no bull market is without correction, and this time also it will not be different, so corrections will come, they are part of the markets, but I think it is a very strong bullish market, if you have a 3-5 years view, and उसके अंदर चाहे आप automobile पकड़ो, banking पकड़ो, consumer discretion ही पकड़ लीजिए, बहुत सारे capital goods related, power related, जो भी themes है, वो continue रहे. Okay, Rajesh जी, exactly, पिछले एक महिने में जो stocks में targeted selling है, post earnings, उसमें HDFC bank सबसे प्रमुक है, but इस price पे 1370 पे 1360 पे extreme oversold trajectory में, आप लोगों ने क्या view लिया है, या फिर अपने अचनाई clients के साथ क्या view share किया है? हम जभी banking and finance पे view लेते हैं तभी हम चार segment में इसको divide करते हैं, first private sector banks, second public sector banks, third NPFCs, non banking finance company, and fourth segment होता है जो अधर्स होते है, जिसके अंदर for example exchanges हो गए, इनो registrary हो गए, depository हो गए, वो सब जो अधर्स में जाता है, तो we as a house always believe in diversified approach, और particularly ये जो 2024 का जो साल है, जो हमारा पूरा साल का, ये साल के तो theme है, वो है है कि be bullish, but be prudent, और हमें ही लग रहा है कि diversified approach will prove to be very strong approach for this entire year, क्युक्कि sectoral rotation बहुत ही fast हो रहा, every week there are new sectors, and then the next week it goes down by 20% up, right, so sectoral rotation is going to be very very fast, and it will be not difficult, it will be not possible for anybody to change the portfolio on weekly or monthly basis, so I think we continue to believe in diversified approach, and the name what you talked about, आपने नाम का, that is also part of the portfolio, apart from many other companies, so we hold about 8 to 10 names in this entire banking and finance, which includes, you know, exchanges भी हम ओन कर रहे हैं, हम अच्छे गासी NBFC भी ओन कर रहे हैं, PSU banks भी ओन कर रहे हैं, और private sector banks भी ओन कर रहे हैं, ओके, बिल्कुल, मिटकैप्स में कोई theme आपको जो पसंदो इस समय? अनुट जी, काफी सारे themes जो लास्ट देट दो साल में identify की हुई थी, काफी सारे भाव बढ़ चुके है, theme continue है, capital expenditure जो एक theme हमने select की है, लास्ट तीन साल से लगाता रहा है कि ये theme continue रहेंगी, लेकिन उसके अंदर भी काफी changes हमें करना पड़ रहा है, क्योंकि काफी सारे चीचों में valuations are running ahead of fundamentals, तो बस ये थोड़ा हमें संभाल के काम करना पड़ेगा ये साल, क्योंकि earnings and market both here to go parallel, तो data centers is going to be the very big growth driver, smart grid is going to be very big growth driver, new capacity expansion, चाहे वो thermal हो, चाहे renewable energy हो, that is going to be a very big growth driver, तो ये जो पुरा जो capital expenditure जो theme है, उस पे power and power related जो segment है, उसमें बहुत बड़ा beneficiary हो सकता है, auto-ancelary space में काफी interesting changes हो रहा है, और ये second space है, जो closely monitor करना चाहिए, क्योंकि यहां पे electrification, जो vehicle का हो रहा है, that is providing very big opportunity to many auto-ancelary companies, तो ये second theme हो सकता है, consumer space discretionary, आपको पता है हम last three साल से बात कर रहे है, one of our top holding, जो इंडिया की सबसे बड़ी detail company, we continue to own, we continue to like that space, तो वो जो space में, जैसे trend हम उन कर रहे हैं last three साल से, please put a disclaimer, तो दो साथ सेग्मेंट वीचे, आप continue to going to do well, and ये result season में last एक साल से बहुत बार हम बात कर रहे हैं कि winner versus loser का gap बढ़ रहा है, चाहे आप समों से बात करें, सामने दूसरी तीन retail company आप रखी है, और एक सामने trend रखी है, तो trend का growth देख लिए है और बाकी पुरा sector का growth लीजिए, तो बहुत बड़ा difference हो रहा है, difference between winner and loser is increasing every day, so it is very very important to be very very stock specific, and at the same time exit, if you think the valuations are significantly going up, then you need to take that as well. All right, चलिए तो बहुत शांदार थीम्स बादाई आपने, और standard disclaimer ले ले लेते हैं आपका, आपने बात की क्योंकि, thank you so much, चार्ज मारे साथ जुड़ने के लिए, चलिए, अब एक काम करते हैं, एक और big market voices हमारे साथ जुड़ने को तियार हैं, complete circle के managing partner, और CIO गुरमीच चड़ा जुड़ गए है, गुरमीच जी, good morning, कैसी रही कल पाटी? अच्छी दिया लोज, मार्केट ने भी थोड़ा support किया, तो थोड़ा time off लेने का भी time मिला, क्योंकि, आपकी जाता है, and thank you for your wishes, really, really mid-medic. ओके, बिल्कुर, गुरमीच जी का कल बर्दे था, तो गुरमीच बहुत बहुत बथाई आपको, और शुब कामना है, गुरमीच आज लेकिन मार्केट थोड़ा सा वीक है, शायद आपका बड़े निकल जाने की वेट कर रहा था, लेकिन किस तरीके से देख रहे हैं आप वोलाटिलिटी को इससे में? अनुज, हमारी पहले भी इस बारे में बात भी थी, कोई भी पुछ बैक अगर होगा कि रेट कट डिले हो रहा है, क्योंकि मार्केट ये प्राइस कर रहा था कि मार्च में रेट कट आ जाएगा, और शायद टीन रेट कट फरंट एंड हो जाएंगे, और टैनेर यूएस भी 3.8 के आसपस आ गया था, तो इसमें कुछ भी अगर इस हाइपोथिस में चेंज होता है, तो मार्केट थोड़ा सा करेक्ट होता है, वो ही देखने को मिल रहा है, तो जो इंफलेशन रीडिंग है यूएस की, अगर उसको आप ब्रेक करेंगे, और फिस्टे 2-3 मेने का ब्रेक करेंगे, तो एक FEDEIC metric track करता है, super core inflation, तो core का भी further subset है, जिसमें वो क्या करता है, services से shelter inflation minus करता है, तो जो आपकी mobility related हैं, rent related चीज़े हैं, उसमें काफी pick up दिखने को मिल रहा है, तो बजार को यह लग रहा है कि और delay होगा, in fact, जो plot है उनका, उसको उनने दो rate cut अभी हटा दिये, तो उस वह से yield भी उपर गया, कल उल्फोस दस पैसा, तो मैंने देखा था, around 12-12 बजे मैंने देखा नहीं किस level में बंद हुआ, तो जब भी इसको challenge होगा, उसका impact देखने को मिलेगा, बट मुझे नहीं लगता कि यह problem structural है, दिखिन delay higher for longer जो narrative है, अब US economy के भी problem है, क्योंकि एक तरफ उनको risk है कि अगर जल्दी rate करेंगे, तो inflation आपसा जाएगा, तूसरा उनका जो debt level है, वह 34-35 trillion dollar है, तो उसमें भी वह थोड़ा सा trapped है, तो at some point of time this will happen, जब तक यह नहीं होता है, यह थोड़ा सा बना रहेगा, बट ऐसा कोई structural issue नहीं है, थोड़ा सा जब यह number नीचे आएगा, थोड़ा, थोड़ी bad news है कि एक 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 उन्यूमी में, त्राप की बात किया, आपने shot trap हो गए हैं आज, बैंक निफ्टी में shot trap हो गए हैं और आप बैंक निफ्टी सिर्फ 200 पॉइंट नीचे रह गया है, हमने कुछ ताइम पहले बात की थी कि आज हम green में आ सकते हैं, और आप देखें, बैंक निफ्टी, अगें वरिटिलिटी है, लेकिन आप काफी शांदा recovery आ रही है, आप 45-300 के ऊपर आ गया है, हम सिरफ 190 पॉइंट नेचे रहे गया हैं, तो shots यहां पर clearly trap होए है, गुरुमीत, लेकिन एक stock जो दिक्कत का सबब बना हुआ है, आप अभी भी confidence रख रहे हैं, HTFC बैंक में, क्योंकि लगातार new lows बना रहा है यह stock. थोड़ा disappointing है, अनुज, to be honest, क्योंकि 3-4% की holding है portfolio में, और थोड़ा drag करता है यह, और मेरी personal ownership बहुत लंबी है, तो एक जो problem आ रहा है हो है कि growth momentum भी sustain करना है, और margin sustenance भी करना है, तो और यह interest sensitivity बढ़ गई है advances की over a period of time, तो आपको wait out करना पड़ेगा है, अब पिछले quarter 16-17,000 क्रोड का pat है, आपको 14-15 times मिलता है, दो की book value पे, इस valuation पे कभी trade हुआ नहीं है, तो मैं बार-बार हम लोग यही सवाल पूछते हैं कि problem temporary है कि permanent है, cycle reverse होना शुरू होगी, सारे banks perform परेंगा, अभी pressure हर जगे है, मुझे लगता है, पर financials अगर आप देखे, EPS पिसले 2 साल में double हो गया है, और जो bank nifty है, वो 41,000 से सिरफ 45,000 आया है, जिसमें मतलब 10% का अगर आप कागर लगाएंगे, तो कुछ point of time पे catch up करेगा, वो HDFC लेड होगा या बाकी bank लेड होगा, वो दिखना पड़ेगा, पट हम private banks में इन general financials में weightage बढ़ा रहे हैं, हमने access bank act किया है, SBI में हमारा weight substantial था, bank of baroda देख रहे हैं, इस valuation पे banks अपनी median से below trade कर रहे हैं, तो हमें attractive लग रहा है. गुर्मेज जे, मेरे तर से भी जनन दिन के आपको बहुत बश्रूप कामना है, बहुत बश्रूप कामना है और आप Valentine week की बढाईश हैं, कमाल कितअ पाजी, वाकई, अच्छा, conviction post earnings, इस quarterly earnings के बाद जैसे कि bazaar ने price-wise जो conviction जाहिर किया, वो PSU banks में जाहिर किया, आप सिर्फ मातर तीन-चार महने के लिए होल्ड नहीं करते हैं, आप लोग की लॉंग टर्म होल्डिंग होती है, क्या एड किया पोस्ट अर्णिंग्स और क्या रिड्यूस किया? तो तीन-चार चीजें हमने आड करी, हमने आटो में में वेट थोड़ा सा बढ़ाया है, हमें लगता है थोड़ा सा मार्केट का जो कंसर्न है, थोड़ा सा ओवर स्ट्रेस्ट है, आप उसके पिछले चार साल का अगर EPS ग्रोथ दिखेंगे 12% है, अगर आप पी निकालेंगे तो 14 के multiple पे, FI 25 EPS के, पिछता साल बहुत अच्छा रहा है, तो SUV में उनका market share वापिस 17-18% है, और बढ़ने की उमीद अगर आप order backlog देखें, ट्रैक्टर सेग्मेंट थोड़ा, थोड़ा सॉट रहा है, बट वहाँ भी market share 40% की उपर है, एक जो तीसरा सेग्मेंट, उसे हम LCB बोलते हैं, उसमें जो pick-up सेग्मेंट है, जो 2-3 तन का होता है, वहाँ पे उसका growth बहुत अच्छा है, लगवग 60-60% market share है, और मुझे जो bad का stake sale है, बहुत बड़ा overhang है, और जैसी event pass हो जाएगा, हमने देखा, ITC bounce back करता है, वापस से अच्छे dividend deal पे अच्छे valuation पे है, थोड़ा से small mid cap में हमने exposures बढ़ाएं हैं, building material में, कुछ हमने railway stocks में भी addition किया है, अभी हम यह जो government ने Myanmar fencing का order, की वो 17-0 km की fencing होगी, तो उसमें हमारे कुछ companies radar में है, जैसे NBCC है, Zen Technologies है, और जो प्राइम मिनिस्टर की यह जो योजने आई है, solar systems को लेके, वहाँ पे कुछ stocks हमने वीरू जी आट के है, ओके, तो आपने additions और I think कुछ reduced stocks की उबढ़ा है, और वाकिए fortuner चलाने वाले गर M&M add कर रहे हैं, तो उसमें conviction कितना होगा, numbers में, वह आप देख सकते हैं, कोई PSO add करी है, गुर्मी जी आपने, बिल्कुल विरू जी हमने power grade add किया है, portfolio में, मेरा इमानना है कि इंडिया में अभी भी energy deficit है, और इंडिया को बहुत कम समय में 300-300 gigawatt add करना पड़ेगा, नहीं तो एक energy crisis आ सकता है, और transmission projects, जो हमने एक estimate बनाया हमारी टीम में अगले 5 साल का, लगव लगव धाई लाग करोड के transmission lines की होगी, जिसका मतलब हर साल 30 से 40 जाग करोड का order मिलना चाहिए, पावागरीट का पिछले quarter कर आप number देखें, तो बासेट परसेंट market share है, तो अभी भी 14-15 के earning multiple पे है, और मुझे यहां पर कुछ PSU में, selective PSU में structural changes आया है, governance को लेके, capital allocations को लेके, execution को लेके, NBCC पर हमारी थोड़ी सी नजर है, कुछ एक दो PSU banks है, जैसे Bank of Arora उसमें नजर है, और एक HL हम थोड़ा जल्दी exit कर गए थे, तो थोड़ा अगर pullback आता है, तो मुझे लगता है कि क्यूंकि ब बहुत सारा aging हो रहा है, big 29 का, 21 का, कुछ Miraj वाले sets का, तो पूरा जो air defense system और air defense player, सबसे solid player, यहां भी बड़ा, यहां पर technology adoption, overall ground level changes को देखने को बिल रहे हैं, कुछ जो कि हमने weightage जो reduce किया है, हमने IT में थोड़ा सा profit booking किया है, मुझे लगता है कि valuation storage stretch हो गए है, हमने exposure बढ़ा दिया था जब infosys 12 हो था और बहुत सारा IT stocks की पिटाई हो थी, तो थोड़ा सा tactically underweight हुए, exit नहीं किया है completely, और कुछ एक chemical companies में हमें लगता है कि अभी थोड़ा pain और है, तो वहां हलका सा weightage पिछले quarter हमने थोड़ा सा reduce किया था, अभी नहीं किया है in prices. Okay, चलिए, अच्छा मुझे नहीं बता था कि आप Fortuner चलाते हैं, अच्छा वाब बिरु नहीं बता दिया, एक आखरी सवाल मेरी तरफ से, दो auto-ancillary company, global company, दोनों के numbers आया और दोनों काफी market ने पनिश किया, खास्तों से भारत फोज, इवन संवर्धन मदरसन, यहां पर क् re-entry का मौका है, हम Bosch को देख रहे हैं, अनुज, आफ्टर जो numbers और एक जो इनकी commentary भीखती है, अगर आप बारत फोज की बात करें, उन्होंने भी count group की बात करी, और अनुज, यह की concern है, यह RBI को भी थोड़ा, मुझे लगता है, नज़र रहेगी, core हमारा 3.68 है, core inflation, तो बह हमें लगता है, कि उन्होंने अपना mix change किया, single product, single supplier से, बहुत अच्छा order, diversification हो रहा है, forging में, fabrications में, industrial cabins में, pipe के frames बनाते हैं, locks में market leader है, capital allocation improve हो रहा है, debt reduction हो रहा है तो, और थोड़ा मिंदा इस level पे और add कर रहे हैं, हमें लगता है, काफी correction आया है, 700 के level पे, अलगवर 620 के असपास, आज सुबे मैंने ट्रेट देखा था, और Sona BLW, तो यह हमारी topics है, संधार, मिंदा और Sona BLW, आल राइट, गुरमीद, बहुत बहुत शुक्ति, आज हमारे साथ जोड़ने के लिए, enjoy your day, और एक बार फिर से आपको जन्म दन की, बहुत बहुत शुब कामना ह चलिए फिर विरू और मैं आपसे इजाज़त लेंगे और नीरत जी आगे हैं स्टूडियो में, नीरत जी गुड मॉनिंग, थोड़ी रिकावरी मार्केट में इस समय, सस्टेंड करेगी, यह आज का मिलियन डॉलर क्वेशन है, लेकिन बैंक निफ्टे में मुझे लग रह चलिए आपके सवाल जवाब लिया जाएगा, लेकिन सबसर पहले इस वक की हैड्लाइन्स. कमजोर शुरुबात के बाद बादार में रिकावरी की कोशिस, निफ्टी इनेशलेस तरों से 100, तो बैंक निफ्टी 400 पॉइंट से ज़्यादा सुधरा, आईटीसी, आईसेसे बैंक, कोल इंडिया और एक्सिस बैंक ने दिया सहरा. अर्विंदो फार्मा के तिलंगाना प्लांट को लेकर यूएस एफडिये के अब्जर्वेशन के बाद शेयर में जोरदार गिरावट, शेयर 5% तूटा. प्रड़क्शन के प्रोटकॉल पालन न करने और आधी धूरी लैब रिपोर्ट देने के अरोप. नतीजों वाले शेयर में आज एक्शन, अच्छे नतीजों के बाद, नेलकुस 7% से ज़्यादा उचलका बना वाइदा का टॉप गेनर, एनबी सीसी में भी 5% का उचल, लेकिन गुजराद, गैस का एबिटा, 19% गिरने से शेयर 3% लोड़का. पेटियों में 9% से ज़्यादा की गिरावट, नेज निचले रिस्त्रों पर शेयर, आर्बिया के एक्शन के बाद, करीब 55% टूटा शेयर. अब आज की खबर पर मुहर, बी पी सील में 61,36,000 शेयर में बड़ा सौधा, 0.28% एक्विटी ने बदले हाथ. राशी पेरिफिरल की 9% प्रीमियम पर लिस्टिंग, लेकिन जना स्मॉल फिनेंस बैंक और कैपिटल स्मॉल फिनेंस बैंक की डिसकाउंट के साथ हुई शुरुआत. तो आज ट्रेटर हाट लाइन में हम लोग एज़ादत और क्वेश्चन्स उससे लेते हैं सोशल मीडिया से, तो आप फटाफ़ट हमें सोशल मीडिया के हमारे अलगलग प्रेटफॉर्म्स पे हमें सवाल भेजिए, हम कोशिश करेंगे, ज़ादा से ज़ादा सवाल आपके हम शामिल करें, ट्विटर हैंडल आपके सामने स्क्रीन पर फटाफ़ट सवाल भीजिए और खुब सारे हम सवाल लेंगे, और आज आपके सवालों के जवाब देंगे, मानसजैसवाल.com के मानसजैसवाल, मानसजी के पास सबसे पहले चलते हैं, मार्केट का हेल्थ चेक ल माफ करेंगा नी रजीद, बहुत क्लियर ट्रेंड दिख रहा है चार्स पे, लोर टॉफ लोर बॉर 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 बॉर्टम सिक्स्टी मिर्ट चार्ट पर अगर आप जाएंगे तो निफ्टी पे बहुत क्लियर दिख रहे हैं, और उसी बेसिस पे कल भी आफ्टरनून शो म मैं जब निफ्टी ने एक अच्छी खासी रेकवरी दिखा एटी तो एकसल रेकंडेशन दिया था तो जब तक 21,0775 की ऊपर निफ्टी नहीं निकलेगा आपको रिवर्सल के साइन शाय देखने को नहीं मिलेगे तो बिलकुल कौशिस रहे हैं मेरा समझज़ा है कि हाइर ल जो कि 2300 है उसकी तरफ जाने की कोशिश कर रहा है वैसे बैंक निफ्टी में थोड़ी बेतर पैटन्स हैं क्योंकि यहां पर लगतार बैंक निफ्टी टूहनेटे मुइंग पर सपोर्ट ले रहा है लेकिन कहीं पर रिवर्सल के साइन नहीं है और यहां पर रिवर्सल के साइ इंडेक्स निकलेगा जो कि 45800 है जब उसकी ओपन निकलेगा तब ही खरीदारी करनी है आपके पास लॉंग पोजिशन है तो आप 200 ए मुइंग आज जो कि 44600 है उसके स्टॉप लॉस से आप पोजिशन भी रह सकते हैं लेकिन निफ्टी का ट्रेंड अभी भी वीक लगता है आज हमने देखा कि जब यॉएस में उस तरह खबरे आई की रेट अफ इंट्रेस्ट घटने की संभावना है थोड़ी और दूर चली गए चीन हो गई तो मार्केट में अच्छी गिरावट आई क्योंकि इंफलेशन नमबर बढ़के आ है उसका असर साफ दिखा था सुब ह हम लोगों ने इस पर चर्चा की थे कि IT आद दबाव में रहेंगे L&T Tech, InfoEdge, Emphasis, Tech Mahindra, Infosys, Oracle, Birlasaur, Wipro, सब नीचे हैं क्या अभी भी चुकि यह बहुत चले भी थे, TCS अगर आप 52 वीक हाई पर गय थे, कोई शॉट का मौका है इन में, IT's में? बिल्कुल शॉट का मौका है क्योंकि अगर आप Nifty IT Index को भी देखेंगे तो अब इंडेक्स ने एक सपोर्ट था, 47,550 के आसपास उसको ब्रीज किया है चाहर यहाँ पर कर्रेक्शन थोड़ा सा डीप और हो सकता है दूसी चीज़, अगर आप Nifty के चार्ट देखेंगे, तो Nifty में मैंने मौर्निंग में एक सेल रिकम्टेशन दिया, उसका रिजन ये था कि पिछले हफते भी Selling Pressure Nifty में देखने को मिला था, एक bearish pattern वीकली चार्ट पे बना था, आज 20-day Boeing Average के नीचे ट्रेट कर रहा है possibility है कि यहाँ पर आपको 1600 रुपे तक का connection देखने को मिलेगा, तो बिल्कुल IT में weakness है और यहाँ पर आप शॉट कॉल भी ले सकते हैं ओके इनफोसिस में शॉट को लिया, अब चलते हैं दर्शकों की ओर जो सवाल भेज रहे हैं, राहूल का सवाल पहला इनको लेते हैं Shipping Corporation of India, 295 shares at 101, 101 पे Shipping Corporation खरीद रखा है, क्या करना चाहिए इनको? देखे, 101 पे खरीदा है तो काफी अच्छे profit पे हैं और अभी भी अगर हम medium लॉंग टम चार्ट पे जाएंगे तो कोई ऐसा बहुत बड़ा reversal का साइन नहीं देखते को मिला है आज 20-day moving average रिगेन हो गया है और मेरे खाल से जब तक ही 199 के उपर stop rate करता रहा है अब अपनी long position में medium लॉंग टम के लिए बने रह सकते हैं पैटर्न positive है तो अगर ये 240 के उपर sustain करेगा तो आपको 290-300 रुपे तक के भाव आपस देखे को मिल जाएंगे और अगला सवाल है मनीश का जो तेजस नेटवर्क इनों ने आज के भाव पे क्या तेजस को खरीदा जा सकता है तीन महीने के लिए नहीं मैं नहीं समस्ता कोई भी रीजन चार्ट पर दिख रहा है जहाँ पर आपको यहाँ पर कोशिश करनी चाहिए खरीदारी करने की कर्रेक्शन बड़ा था 925 रुपए से 671 रुपए पर टेट कर रहा है 100 वीक मुइंग आवरेज के आसपास टेट कर रहा है और पैटन वीक है तो थोड़ा कौशिस रहना चाहिए क्योंकि अगर यह 650 के नीचे जाएगा तो यहाँ पर गिरावट बढ़ेगी और उस केस में आपको 590 तक के भाव देखने को मिल सकते हैं तो अभी खरीदारी नहीं करनी है रिवर्सल को कोई साइन देखने को मिले तभी खरीदारी करें मेरे इसाब से जब तक 705 रुपए के नीचे टेट करता रहा है यहाँ पर चांस लॉंग साइट पर नहीं ले लेना चाहिए 705 के बाद ही लॉंग की सोचिया भी दूर रही है भी कोई रिवर्सल के साइड नहीं दिख रहे हैं लक्षमी बिस्ट का सवाल यह है कि एस्ट्रल जो पाइप वाली कंपनी है इनका सवाल बड़ा यूनिक्स है करी 2000 कब जाएगा टार्गेट इनों दो सेट कर लिया आप ट बने रहना चाहिए आज भी लोर लेवल पर बाइंग इंटरस देखने को मिला है उमीद किया सकती कि 2000 के प्राइस जल्द देखने को मिल जाएंगे बट अगर मार्केट में वीक्राइस देखने को मिली तो शायद हमें थोड़ा समय जादा लगे लेकिन फिलाल के लिए आहिन कहीं कोई एक आज सेग्मेंट में प्राइलवे के लिए और मेट्रो ब्रांड्स जो शूज वाली कंपनी है लॉंग टरम के लिए दनी दो साल के लिए ये स्टाउक में परिसा लगाना चाहते हैं अगर आपके पास तीन से चार मन का टाइम ट्रेम है तो मेरे खाल से 550 के लिए को ब्रीश करने का अगर 550 के उपर जाए तो 450 के स्टाप्लाफ से आप खरीदारी कर सकते हैं सास्सोर रपर तक के टाइट्स पॉसबल है जे बियल पावर में मेट्रो बैंड की जहां देक पाते हैं लेकिन अभी ये तो अटेटे मोइंग आवरेंज के लिए त्रेट कर रहा है 1250 के टारगेट हो सकते हैं मेट्रो ब्रैंड्स में अगला सवाल है मनीश मलहोत्रा का भारत एलक्ट्रोनिक्स बी एल का 190 वाला कॉल लिया है नोंने 2 रुपए 802 पर क्या करें हैं लिए देखें मेरे इस सबसे यहां पर अपनी पोजिशन है बने रही है लोर लेवल पर सपोर्ट लिया है अब केवल इंदिजार है एक बार ही 22 बोइंग आवरेंज जो की 182 है उसकी ऊपर रेट करने लगे तब तो आपको अच्छी खासी रैली देखने को मिलेगी उसमें 192 तक कि आपको स्टॉप पर देखने को मिल सकते हैं माना सब नैल को अच्छा मूब दिखा रहा है 7% ऊपर रिजल्ट अच्छे आए थे उसका असर है डिफिनिटली 101 क्यामन पर ट्रेट कर रहा है नेशनल अल्मुनियम कैसमें भी है खरिदारी का मौका तुदे की मौनिंग साथ पैटन तो बन रहा है अगर आज 155 रुपए के उपर ट्रेट करना शुरू करे तब यहां पर आप खरिदारी कर सकते हैं क्योंकि उसके इसमें टार्गेट आपके 165 रुपए के भी उपर रहेंगे 170 रुपए तक के टार्गेट आप देख सकते हैं कंडिशन के वल इतनी है कि 155 रुपए के उपर 15-20 रुपए के ट्रेट करने लगे तो 150 के स्टॉप लॉप से आप खरिदारी करिए टार्गेट 165 और 170 की रहेंगे एक और स्टॉप दीपक नाइटराइट इसके भी रिजल्ट है ओके रिजल्ट है कोई बहुत खास भी नहीं और इसे कोई दिक्कत भी नहीं है लेकिन ये स्टॉप 245 एकिस सो की रेंज में बहुत लंबा इसका बड़ा चार्ट दिखाई ये 60 एक साल का माना जी ये तो बि दिपक नाइटराइट में एक पुलबैक के लिए सकते हैं जहां आपके स्टॉप लॉसेस 2200 के रहेंगे और टार्गे 2425 के रहेंगे अब एक सवाल है अभिशेक का जो हाल फिलाल का बड़ा लोगों का फेवरिट रहा है आई एफसी आई तिरपन रुपए 15 पैसे पर इनो लगने लगे तो मेरे खाल से ऐसे स्टॉप में ट्रेट ना करें तो बेतर रहेगा क्योंकि पहले जिस तरह अपर सर्कुट लग रहे थे अब लोगर सर्कुट का समया आया है ऐसा हो सकता है कि गिरावाट बढ़े और 40 रुपीस तक के भाव भी आपको देखने को मिल जाए आपको लेना तो आसान है लेकिन निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा और अभी हाल फिलार की जो 20-30% की गिरावट आईए ना पियस तो स्टॉक्स में वो दिक्कत पैदा कर सकते है आपके धलकन बढ़ा सकती है इसलिए थोड़ा स इंडिया बुल्स हाउजिंग फिनांस 137 यह रहें के पास 225 रुपए 37 पर तो दिखे अगर टाइम प्रेम बढ़ा रखे है अगर आपके पास 2-6 महिने का टाइम प्रेम है तो आपके यहां पर बने रहना चाहिए ध्यान के 155-154 की रहें में बहुती स्टॉंग सपोर्ट है वहीं आपको स्टॉप लगाना है और स्टॉप एक बार 200 रुपए के ऊपर निखलेगा जिसके चांसे जाना है क्योंकि हाई टॉप सायर पॉर्टम्स का ट्रेंड है तो जब भी 200 रुपए के ऊपर निकलेगा तो नए मूव में आपको 260-270 के भाव भी देखे को मिल जा तो फिलाल के लिए दोनों स्टॉप अदानी इंटर्प्राइज अदानी पोर्ट दोनों बेहतर लग रहे हैं अदानी इंटर्प्राइज इस 20 डे मोईंग आवरिज पर लगातार सपोर्ट ले रहा है एक फ्लैक पैटर्न बन रहा है तो निरजी ध्यान रखिए अगर यहा 300 की टार्गेट आपको दिख सकते हैं लेकिन दोनों ही स्टॉप लॉस और टार्गेट ध्यान में रखिएगा भूलिएगा मत इनको LS Mishra इनका सवाल है MTAR Technologies के बारे में 2350 पर इनों शेयर लिए हैं 13 और MTAR के रिजल्ट साय थे रिजल्ट में दिक्कत दिख रही थी हम लोगों को 2350 पर लिए हैं क्या लग रहा है MTAR Technologies पर देखें वीक तो अभी भी है और एक आखरी होप कि अगर बात करें तो ये 200 वीक मुविंग आवरेज के आज पास अनूप कार जीग का सवाल है इसके साथ में दो और जोड़ूंगे नहीं पी एफसी के 470 वाले पर कॉल लिया है 24 रुपए की जानना जाती कोई रिकवरी साइन होगा और क्या इनकी कॉल ठीक है नंबर एक नंबर टू इसी के भाई बेंच शेयर है पी एफसी और आरीसी और इरेडा तीनों में पताइए क्या करना चाहिए तो देखिए पहले इरेडा की बात कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पर लोवर बॉटन मरने लगे हैं और यह फिर वही 5% सिर्किट वारा स्टॉक है तो मैंने जैसे पहले मेंचिन किये कि ऐसे स्टॉक से दूर रहना बेतर रहता है आप निकलने का मौका आपको मिलेगा नहीं तो आपको निकलना पड़ेगा लेकिन अगर यह 436-37 की ऊपर करने लगेगा तो आपको 480 रुपर तक के भाफ देखने को मिल जाएंगे उसी तरह के पैटन सारी सी पे भी है देखिए आरी सी वी टॉंटीटे मोंग आरोज की नीचे कर रहा है 445 के असपास एक सब्वोर्ट है तो अगर आपके पास लॉंट पोजिशन है तो 445 का स्टॉप लॉस लगाईए यहां पर फ्रेश करेदारी तभी करें जब 485 के उपर स्टॉप निकले है सरकारी कंपनियों जो सरकीट सरकीट चले ना उसमें तो आपको बहुत विशेश साफधाने एक नीचे खासकर और इरेडा इसे शेयर्स में कितना उपर गया थे अब दीखें लगता नीचे आ रहा है सशांग गेल पर जानकारी चाहते हैं तीन से पांच साल के लिए गेल होल्ड करें तो उनको क्या अच्छा मुनाफ़ा हो सकता है देखें तीन से पांच साल के हिसाब से तो मैं भी नहीं दे पाऊंगा लेकिन अगर हम लॉंग टम चार्ट पर देखें तो ट्रेंड बहुत पॉजिटिव है मैंने काल से अभी कुछ मन पहले एक ब्रेकाउट देखने को मिल आता है स्टॉक मैंने काल से 125-133 का जो एक रेजिस्टन्स था उसको स्टॉक ने ब्रीज किया था उसके बेसेस पर अगर हमें टार्गेट सेट करने होंगे तो वो 220 से लेकर 225 की रेंज में आते हैं बिल्कुल बने रही है लॉंग तम चार्स बेतरीन लगते हैं कभी कोई करेक्शन मिले तो भी खरीदारी करनी चाहिए और जब तक 135 रुपे की ऊपर टेट करता रहे है यहाँ पर हर गिरावाट पर खरीदारी की करनी है समीर पांडे वेदानता के बारें पूछने चाहते हैं उनके पास 500 शेर है 243 पर मीडियम टम यानी एक से दो साल का हुराइजन है पूना से नहीं सवाल बेजा है और आज वेदानता के चेर्मैन अनिला ग्रवाल जी ने अपने ट्विटर पर अपनी एक वेलेंटाइन फोटो भी डाली है अब उनके ट्विटर हैंडल भी देख सकते हैं मैंने भी रिट्वीट के उसको देखिएगा लेकिन वेदानता में क्या करें पासो शेर्ड हाइसो क्या असपा 243 पर अधिकर आप मेटल शेतर में निवेश करना चाहते हैं और लॉंग टम के लिए बने रहना चाहते हैं तो ध्यान रखिए 250 रुपए का इस्टॉपला जरू लगाना है आपको और अगर ये 285 रुपए के उपर जाएगा तो आपको 320 रुपए तक के बाव देखने कुबलेंगे जो बहुत लाउंट अब कर ट्रेंड है वो अभी तक चार्ट पर क्लियर दिखता नहीं है कि यह एक बार HDFC बैंक का चार्ट दिखाई डिक्टर सब क्योंकि उसी से जुड़ा एक सवाल है इंजिनियर नवीन वर्मा का इन्हों ने जब इसके रिजल्ट आने वाले थे उससे एक दिन पहले फरवरी फ्यूचर लिया था 1687 रुपए पर और उसके अगले दिन गिरा क्या एक्सपारी तक बेट करें मना जी कोई उमीद दिखती गया फरवरी के एक्सपारी तक में कुछ इनको फायदा होगा तो देखिए टेक्निकली तो कोई उमीद ने दिखती है आप पहले समझें कि डेली चार्ट पे लोर टॉफ लोर बटन पर रहे हैं जितने पॉंट म करने लगा है जो कि यह काफी समय के बाद ऐसा पैटर्न एस जिफसी बैंग में बन रहा है तो टेक्निकली तो कोई रीजन नहीं है आपर खरीदारी करनी चाहिए मेरी राय पर ही रहेगी कि कभी कोई उच्छाल मिले तो यहाँ पर निकलने की कोशिश करिए और अब परसेंट स्टॉक कमजर हो चुका है काफी बड़ा फॉल है सबसे बड़ा बैंक ग्लोबल लेबल का बैंक हो गया है अच्छा लक्षमी रागवन जी ने अमृतांजन के शेयर ख़िए 176 नौसो तीस उपर प्रेश्वन पे कि जानने जाती गुड टाइम तो एवरेज और ऐसे हो सकता है कि यहां पर आपको रैली देखने को मिले इस टॉक टॉक टॉप लॉइंग आवरेज को ब्रीज किया तो वहां पर बहुत बहुतर वॉल्यूम से इस मूव में आपको शाज 740 तक के भाव देखने को मिल सकते हैं तो आप खरीदारी कर सकते हैं इस्टॉप ल तो आशायक किरन जी जानना चाहती है कि मैंने आयोसी खरीदें 500 शेर 137 रुपे की प्राइस पर दो से तीन साल तक होल्ड कर सकते हैं क्या और एड़ करना चाहिए इस प्राइस पर तो देखिए लॉंग टम के हिसाफ़ से तो बिल्कुल एड़ करना चाहिए क्योंकि लॉं 158, 157 के भाव देखने को मिले तो भी खरीदारी करने चाहिए टार्गिट आपको बड़े सेट करने है 240-250 के जो मैं उमीद कर रहा हूँ कि 8-10 महीने में स्टॉक टेस्ट कर सकता है माने जी क्या जियो फिनान्स का चार्ट आप देख पाएंगे बन गया क्या जी ओ फिनान्स के चार्ट में कुछ राय होगी आपकी या छोड़ो दे इसको तो देखिए शॉर्ट टम के इसाब से अप इतने कैंडल्स हो गए है कि इसको रीट किया जा सके तो शॉर्ट टम के इसाब से पैटर्न पॉजिटिव है ध्यान रखिए हायर टॉपस हायर बॉटन बन रहे है और दोसुसाथ पर एक स्टॉंग सपोर्ट है करने से पहले दे क्यूरियस ग्यान ट्विटर एंडल है इनका सवाल है दीपक फटलाइजर पर एक सो बीस शेर इन अनली है एवरेज प्राइज प्राइस शे सो तीन रुपार टाइस पेसे क्या इसको होल्ड किया सकता है एक साल के लिए नहीं मेरे इसाब से यहाँ पर होल्ड नहीं करना चाहिए देखे यह जो ब्रेक आउट ब्रेकडाउन देखने को मिला है यह बहुत ही पॉइंट ब्रेकडाउन है पांसो दस पांसो बीस का रेंज को ब्रेक करने का मतलब यह है कि स्टॉक अब नीचे की तरफ तीन सो पचा करने के लिए जा सकता है तो मेरी राए तो ही राएगी कि कभी कोई उच्छाल मिले तो यहां से निकलने की कोशिश करिए सनी मेगानी ने लिया है कि अजयन से नों भीजा सवाल ओरियंट पेपर 54 पे 1300 शेयर और बजाज हंदुस्तान 38 पे 1000 शेयर ओके तो देखिए पहले और इंट पेपर की बात कर लेते हैं तो और इंट पेपर को होल्ड की आज जा सकता है स्टॉक करेक्ट हुआ है लेकिन अपने 200 एंग एवरेज की ऊपर टेट कर रहा है 45 रुपए का स्टॉप्रास रगा के आप पोजिशन में बने रही है अगर 52 रुपीज के ऊपर जाएगा तो फिर आपको कम से कम साथ रुपे तके भाव देखने को मिल जाएगे दूसरे स्टॉक बजाज हिंदुस्तान के आपने बात की तो देखें यहाँ पर भी आप पोजिशन में बने रह सकते हैं वीकली चार्ट पे एक ब्रेकाउट है जिसके टाइगेट 42 रुपीज के आसपास के आते हैं 31 रुपे 90 पैसे का आपको स्टॉप्रास रगाना है और पोजिशन बने रहना है ओके तो यह थी ओरेंट पेपर और बजाज हिंदुस्तान पर मानस जी किरा है मानसर बहुत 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 शुक्रिया स्पचा रेकास मुट में बहुत सारे क्वस्चिन लिए कोशीं की जली-जली जाद स्याद सवाल लेने कि बहुत बहुत शुक्रिया मेरा सा जुणने के लिए और ब Самनिगए ब्राउन ब्राउन नहिर जी मुझे बहले वोसब बात छोड़िये यह बताई कि आज आप सबको क्या बोल ले है बसंद पंचिवी की शुब कामना है या एपी वैलेंटाइज दे मैं मदनोसो की शुब कामना दे रहा हूं सबको यह क्या हो है इंदी में भी समझा दी इसका मतलब देखें मदनोसो जो है उसमें संगीत, कला, ग्यान सब मासर अजदी जी की महरादना है उसमें और जो लोग देखें संगीत प्रेमी लोग ही करते है तो म्यूजिक लवर्स की आपने कभी बोला किसी को happy Valentine तुने बोला? मेरे छोड दीजिए मेरे छोड दीजिए और बदा, बदा, बदा मैं खाने नी कह सकता, मैंनी तो पढ़ी सकता हूं तो भाईया मैंनी मेनू पढ़ सकता हूं और लोग अब डाक साब करें कही बार बोला हूं वो कह रहे, मेरी जाए इवा आपके लिए कही बार बोला होगा दीरत जीर इतने सालों में आपने बोला होगा, मैंनों आप भी बहुत पढ़ते रहते हूं बहुत समय से, सालों से चल रहा है अब जाके सालों अब ट्रेटर है या इंवेस्टर? मैं कमेंट्रेटर हूं मैं कमेंट्रेटर हूं ना मैं इंवेस्टर हूं मैं कमेंट्रेटर हूं चल यह तो अभी कुछी दिर में खिलाड़े नुमर वन की शुरुवात करेंगे तीन खिलाडे वासाथ मौझूद है, उनसे हम बाचीत करेंगे, उनके पॉजिशन्स को लेके, आज राशी परिफेरल्स की रिस्टिंग हुई है, उनकी मेंजूरिय वासाथ मौझूद हुए, कुछी देर में उनसे भी बाचीत करते हैं, छोड़े से ब्रेक वाद लटते हैं सबसे चर्चा करते हैं, मार्केट में को अड़िया, रिकावरी लोर लेवल से देखने को मिली हैं। तरीका कहा रहा है पिछले तीन साल में, आप एक बार SBA का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे कहाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा, और साथ सो पे बिगम देखने नियू 600, ये साल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तो का तो फो डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से देख साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्किट को, उस हिसाब से मुझ लग रहा है कि अभी मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े मार्किट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगा नहीं कहा था, कि ये हमारी जो फैसिनेशन है ना, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्किट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय. SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे ख्याल से अभी ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा, और साथ सो पे याट विकम दा नियू 600, ये स्टॉक त्यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएग प्लस यहाँ पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है, SBI है, जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है, ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहाँ पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स पिछले तीन साल में, आप एक बार एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा, और साथ सो पे ये स्टॉक त्यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब ओविसली कल की कल नहीं हो हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तो कहा तो फोर डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से दिर साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को, उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर, और यहां पर आपका रिस्क रिवार्ट फेवर में है, प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है, as a deposit, ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा safe है. इस लिए आज से, कि ब्रॉडर मार्केट के अंदर रिकवरी जादा बहतर है, निफ्टी 103 अंग नीचे आपको दिखाई पड़ेगा, लेकिन एक समय पर 200 अंग नीचे था, 21-38 की जोंस पर काम काच करता है, डे हाई के आपको दिखाई पड़ेगा, सपोर्ट आया है, अभी वेट्स लेकर आई, जहां से एक अच्छी रिकवरी, मिड कैप, फ्लाट तो निगेटिव, स्मॉल कैप, इंफाक्ट हरे निशान में, करीब-करीब 83 अंग नीचे अभी काम काच करता है, आपको दिखाई पड़ेगा, और स्मॉल के इंडे हाई पड़ेगा, और हला कि आज बहुत प्रिशर में है, लेकिन फिर भी लोर लेवल से थोड़ा रिकवर हुआ है, और SBI डे हाई के आसपस हरे निशान में काम काच करता हो, दिखाई पड़ेगा, प्लस आप एक बड़ी कॉंट्रिबूशन लेख है, उसमें रिलाएंस इंड़्स लोर लेवल स अच्छा पूल बाक, फ्लाट टू पॉसिटिफ साइट पर, लेकिन कम बाक यहां पर भी आता हो, दिखाई पड़ा है, तो बड़िया हेवी वेट का पाटिस्पेशन और उसकी वज़या से मार्केट्स में आपके दिखाई पड़ा है, आईसे एसे एक से स्कोल इंडिया ल हैं, डिक्लाइन से काना है, तीसरा दिन है लगातार प्रेशर का, जिसमें अब जाके डिक्लाइन से ज़्यादा एडवांसे आपको होते वह दिखाई पड़ेंगे, इस पूरे अफ़ते हम पाटिपेट कर रहे हैं, हम आई साथ ब्रिजेश, रूपक और अमित, जिन से हम उनकी इंडिविजल कॉल्स को लेकर भी, लेकिन इन तीनों से बाचीत करने से पहले, एक बार ये तीनों का रिटर्न, आपकी स्क्रीन पर, ब्रिजेश लीड कर रहे हैं, साड़े आट परसेंट का पॉस्टिव रिटर्न उनका है, अमित का पोर्टफोलियो करीब एक समशकार, तीनों के स्वागत है करकर में, पहले तो ब्रिजेश एक मार्केट को लेके आपका टिक, क्योंकि गिरावर्ट के साथ शुरुआत हुई, लेकिन मार्केट में फिर भी ब्रॉडर मार्केट सभी खरदारी के साथ ही काम काच कर रहे हैं, आप कैसे रीड कर रहे हैं गुद मार्निंग सुमिट जी, तो मुझे लगता है कि आज, जैसे कि आपने बता, बैंक इफ्टी जो है, वो सपोर्ट ले रहे हैं, हाला कि सबेने से ही डेटा उसमें पॉसर्टिव हो गया था, और कल का जो जो क्लोजिंग में भी हमने देखा था कि I.C.S.A. Bank, KOTAC Bank, Index Bank, जैसे कि अज़ जाए कि आज शाएद गापडाउन ओपनिंग में जाएद सब्सक्राइब तोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है, बट दिशी जाएद से बाइन देखने को मेला, मुझे लगता है भी बैंकिंग में काफी स्टॉंग मुमिंटम आने माला है, तो मैं बैंक Nifty को जाएद से बाइस काफी स्टॉंग रहेगा, इसके बैंक के चलते हैं, मुझे लगते हैं, निफ्टी में भी सपोर्ट देखने को मिल रहा है, तो मेरा बाइस पॉजिट्व रहेगा, अगर इंटरड़े में कोई भी बैंकिंग मिलती है, तो मुझे लगता है कि बाइन के ल अस्तमाल कर सकते हैं, किसी भी फॉल को फर्दर राइड करने को लेकर, और विजेश्ची महानरगी शायद अपूफ मार्केट के अंदर कंटीनिव कर सकता है, अमित, नमस्कार, स्वागा तवा करकर में, मार्केट को लेकर आपका टेक, क्योंकि बाजार में आज ब्रॉडर मार्केट तो तेजी में हैं, भले फ्रेंट लाइन इंडेक्स फिर भी फ्लाट हो, क्या कर अभी इंडेक्स में? बैंक निफ्टी के अगर हम स्ट्च्चर के बात करें, तो यहां कोई क्लियर ट्रेंड नहीं है, पिछले चारपा दिनों से हम अगर देखें, तो एक हाइडो रेंज में जो की उपर में 45900 और नीचे में 45700 ये 1200 पॉइंट के दायरे में एक एक्स्रीम वोलेटिलिटी, एक बार ये रेंज का ब्रेकाउट हो जाए तो हम कह सकते हैं फिर की कोई यहां फे इस्टेबिलिटी आएगी, तो रेंज का ब्रेकाउट हो जाए तो थोड़ी सी स्टेबिलिटी आते वो दिखाई पड़ेगी, रूप अब भी वेट करोए कि है मार्केट्स पे आपको होगा और बैंक टिप्टी हम लोग देख रहे हैं कि जैसे कि हम इतने कहा कि 45,000 और 46,000 के बीच रेंज बना के रखी है और रेंज के अंदर भूम रहे हैं और जब तक रेंज के अंदर रहेगा बैंक टिप्टी से ज्यादा सपोर्ट नहीं मिलेगा ओवरल मार्केट स्टॉ तो मेरे हिसाब से लॉंग और शॉर्ट दुन साइड में बनेगा ट्रेट बट निफ्टी बेज स्टॉक से थोड़ा बाहर रहना चाहूँगा मैं तो ब्रिजेश के पास बसती हैं दो कॉल का स्कोप ब्रिजेश आपके तरह से पहली कॉल सुभी जी मेरा पहला कॉल डियलेफ में रहेगा जैसे कि मैंने बता है कि निफ्टी के चलते हैं रियाल्टी स्टॉक्स में मैं तोड़ा सा उच्छाल देख रहा हूँ डियलेफ में मुझे लगता है एक रेंज ब्रेकाउट आ सकता है परेंटली आट सो तीस पे डियलेफ ट्रेट कर रहे हैं मैं पंदरा पॉन्ट का स्टॉप लेना चाहूँगा और एट सिक्स्टी पॉर तक का एक तीन से चाल दिन का व्यू है मुझे लगते एक रेंज ब्र टारगेट्स के लिए आप डियलेफ को लांग सैट पर लेकर जा सकते हैं यह पहली कॉल ब्रिजेशी दर से हैं अमित का पॉटफोलियो लेकर आई है वहाँ पर किस तरह के कॉल से और कौन कौन से रिटर्न साते हो दिखाई पड़ रहे हैं तो अमित के पॉटफोलियो में उन्होंने एक GMR एयरपोर्ट को शामिल किया है इंफोसिस को शामिल किया था और जहां पर दोनों के स्टाप लॉसिस हिट हो गए और बैंक और वोड़ाता उनकी एक्जिस्टिंग कॉलर्स को वो होल्ड कर रहे हैं तो अमित के पास भी दो कॉल का स्कोप है अमित आपकी त इनों का एक स्टॉंड बेस है स्टील अफॉरिटी में आज एक हम शॉर्ट कवरिंग देखने तो आशा करता हूं सिमिलरली हम टाटा स्टील में भी दिर इस पॉसिबिलिटी ऑफ और मूफ टेक्निकली 130 40 का प्राइस है स्टॉप लॉस रहेगा 134 का और टार्गेट हैं टाटा स्टील इसको में और 134 का एक स्टॉप लॉस यहां पर मेंटेन करेंगे अमित को लगता है कि शायद टाटा स्टील में भी शॉर्ट कवरिंग का ट्रेड बनता हूं दिखाई पड़ सकता है तो सेल ऐसी अप मूव में है और अब टाटा स्टील 146 के टागेट के एक स्टॉप लॉस यहां पर मेंटेन करेंगे रूपक का पूटफोलियो लेकर आईए किस तरह के वहां पर कॉल से और क्या स्कोप उनके पास है तो रूपक ने एक्जिट किया है विप्रो से पी एंबी से जहां पर उनकी बाय कॉल्स थी और जाइडस उनका भी भी होल्ड है बाइबैक का सपोर्ड भी है 834 से स्टॉप लॉस रखे 960 के टार्गेट के लिए यहां पर होल्ड रखे हैं दो कॉल का एक स्कोप रूपक के बाद ही बसता है रूपक आपके दर से पहली कॉल रहेगी नैशनल अलमुनियम नेलको में रहेगी कॉल स्टॉप का टार्गे में यह मोमिन्टम कंटिन्यूड होगा और 174, 180 तर जा सकता है तो मेरा टार्गेट 174 का है और स्टॉप लॉस रूपके लिए नैशनल अलमुनियम जिसके ओपर आप दाव लगा सकते हैं 174 का पहला टार्गेट और 148 के स्टॉप लॉस साथ आप इस स्टॉक को देख सकते ह तो दो तीनों को एक है कॉल हो चुकिया अपके तरह से दूसरी कॉल स्टॉप लोगा उनाइस्ट पुरी बात बोला करो सॉपको लग राता में क्डॉवल का स्टॉक ओकर देख रहा हो तो इनाइट जायस्परियर के आसपके लिए और एक स्टॉप लॉस अप मेंटेन करेंगे 11準 उरुप 5 का यारा सिंध्या का बदर मीट्उज में सटॉन और और code भी है तो आप इस लिहास से उस पर निजर रखिएगा अमिर जी आपके तरफ से दूसरा नाम जी मैं मेरा next stock रहेगा हिन copper हिन copper में भी एक अच्छा खासा fall आया है उपर में लगबग stock का price 303 था अभी 250 के आसपास आ गया है और एक मैं इची मों को cloud steady देखा हूँ it's at a very good support और तीन दिन से मैं देखना हूँ समझी 240-245 के levels ही hold कर रहा है तो there is a possibility of a pullback मैं यह नहीं कहूंगा कि कोई extreme इसमें वापिस uptrend आने वाला है बड़ एक pullback play करना हूँ oversold territory से आशा करता हूँ कि यह चलेगा 253.85 इसका price है targets रहेंगे लगबग 270 रुपे के और stop loss रहेंगा 245 था 245 का एक stop 270 के targets के लिए हिंदुस्तान copper का numbers week आये थे numbers week का एक reaction था first half में और बिक्वाली के साथ चुरुवात हुई लेकिन lower level is a strong comeback है so 270 के targets के लिए आप लॉंग जाएंगे 245 के stop loss maintain करेंगे रूपक सार आपकी दर्फ से दूसरी call दूसरी call रहेंगे new India assurance company तो stop ने एक लंबी correction के बाद वापसी भी तैयारी कर रहा है अब हम आए साथ दो और खास मैमान मौझूद है राशी peripherals की बादार में अच्छी लिस्टिंग हुई है और company भारत में global technology brand की बड़ी distributor है company IT से जुड़ी कई services भी देती है और company की listing और growth outlook पर बाचीत करने के लिए हमान साथ जुड़ रहे है company के MD कपल पंसारी और CFO हिमांचू शाह सर तो couple सर बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों को in fact बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौझूद रहने के लिए और बहुत बहुत शुक्रिया शुक्रिया शांदार listing को लेकर भी तो couple सर पहले तो आपसे ही इतनी बढ़िया listing और अच्छा response आपके IPO को मिला क्या कहना चाहोगे आप तमाम investors को और जो निवेशक यार इनो जो भी पार्टिस्पेंट है आपको सुन रहे हैं वो तो हम यही कहना चाहेंगे कि बहुत बहुत धन्यवाद आप सब का विश्वास और सायोग के लिए इतना हमने सोचा नहीं था कि इतनी बढ़िया response आईगी और यह आप लोग का भरोसा है और आप लोग ने जो हमें responsibility के साथ में और faith के साथ में आपने जो response दिया है इसका बहुत बहुत शुक्री है इमांचु सार अब यहां से दूसरा phase शुरू होता है और वो जाधा tough phase है अब तक के phase में तो हमने listing देखी अच्छा response देखा अब यहां से उसको विश्वास को बनाये रखना और बड़ा challenge रहेगा पहले बात हुई है मेरी कफल सर से राजेश सर से तब भी बात हुई थी कंपनी expansion स्प्री पर है और अच्छे product profiling है going forward और ज़्यादा नए expansion हो रहे हैं आप कैसे देख रहे हो going forward numbers को सर कंपनी पिछले 20 सालों से जो CSGR अचीव करती आई है जो growth अचीव करती आई है हमें बरुसा है कि हमारी team जो unverted सब पर कार्य कर रही है हम उसको maintain कर पाएंगे और जो कपल सर पहले बात हुई थी कि 600 क्रोड रुपे के आसपास का fund raise था उसका expansion पर इस्तमाल होना है डेट पर repayment होना है और साथी साथ working capital की requirement को भी आप उसमें पूरा करोगे so what next क्या मान के चले अब यहां से आपके लिए क्या plans है आप क्या अनुमाल लाकर चल रहे हो तो जैसे मैंने पहले कहा था कि working capital driven industry है हमारी तो जो हम पैसा raise कर रहे हैं इससे हमारी सबसे पहले तो फाइदा हमको इस चीज़ का होगा कि हम सारे हमारे जिते भी global brand से काम करते हैं उनसे हम उधार में खरीदते हैं हमारे 62 वेरहाउस में हम माल रखते हैं और 680 शेरों में 9000 कस्टरमरों के आसपास हम उनको बेचते हैं क्रेडिट पे उधार पे इस IP के पैसे से हम ये जो खरीदना है और जो हमारे जो प्रेडिट लिमिट मिलती है वो बढ़ा पाएंगे हम इसमें जो टेक्नलोजी प्रोड़क्स की डिमांड है वो रोबस्त है और हम अलड़ी देख रहें कि कमर्शल और कंजमर मार्केट में अलड़ी अप्टेक है तो इसको बढ़ाते हुए हम हमारे जो प्रोड़क्ट पोट्फोलियो करेंट ली जो हमने बनाई है वो हमने कॉंशिस ल को और क्या-क्या चीए जिससे उनकी भी सेल और उनके कस्टमर को भी वो सर्विस कर पाए इसको हम इस दाइरे को हम चलागते रहें तो कोई बड़े प्रोड़क्ट प्रोफाइलिंग में बदलाव तो नहीं होगा ना कपल सर तो हमारी प्रोड़क्ट प्रोड़क्ट है जो आज तक हमारे 20 साल में हमको 20% की CGR का देती आई है तो बहुत बड़ाव नहीं आएगा लेकिन यह टेक्नोलोजी इंडस्ट्री है हर साइल कोई ना कोई नई टेक्नोलोजी नए प्रोड़क्ट आते रहते और पुरानी टेक चलता रहता है तो हिमांशु सार क्योंकि किस तरह की अभी जो बात होई थी कपल सर्ची बड़ा डेट रेड़क्शन एक्सपेट कर रहे हैं हम फरंड रेजिंग के बाद सो क्या इंट्रेस्ट कॉस्ट रेड़क्शन हम एक्सपेट कर सकते हैं गोईंग फोवर्ड येरली और टू क्योंकि बहुत स्ट्रॉंग क्लाइंट प्रोफाइलिंग के जो कि एक लंबे समय से रीटेन भी कर रहे हैं सो कौन-कौन से नए क्लाइंट चेक्ट कौन-कौन सी नई प्रोफाइलिंग जो हम एक्सपेट कर सकते हैं सर इसमें इंट्रेस्ट को स्ट्रेक्शन का जहां तक सवाल है यस हम 600 क्रोट जो रेज किया है अभी मार्केट से प्राइमरी इश्यू है उसका 54 परसेंट अप्रोक्सिमेटल हम डेट रीपेर्मेंट में डाल रहे हैं और बागी वर्किंग केपिल रिक्वार्मेंट में जो जा रहा है तो टोटल से 100 क्रोट पर हम इंट्रेस्ट का जो बैनेफिट है वो बैलेंशी पर नजर आएगा उसके अलावाद जो फर्दर ग्रोथ के लिए जो यह ग्रोथ कैपिटल हमने रेज की है तो ग्रोथ जिस हिसाब से आएगी एज मैंशन कि यह वर्किंग अपिल इ की आपिया से पोचा हमारी कमनी बी-टो-बी कमनी है तो हमारी जो 90 परसंट से ज्यादा की जो फेल आती है वो रिपीट कस्टमर से आति है ऐसा नहीं है कि हम एक साथ में बेज के बूल जा हो नए कस्टमर को ढूंगते है क्योंकि यह हम B2B कम्स है तो हमारी यह साइकल चलती है कि हमारे कस्टमरों के साथ में भी बाकी जो 10% है हर साल हमारी यह कोशिश होती है कि 5-10% हम नए कस्टमर जोड़ते जाएं जिससे हमको और रेविन्यू ग्रोथ की अपॉर्चिनिटी मिले चले बहुत बश्चुक रहिए हमारे को शुक्रिया 8% स्टॉक आज लेड़रे को अधा करके हमके रिटास भी देखते हैं, च्छोड़ों से ब्रेक्टेस थाराओं मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने का था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमें पर बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक् SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे ख्याल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे याट व एक से देख साल का व्यू मेरा है, कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर, और यहाँ पर आपका risk reward favor में है, प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है, as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था, जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि यह हमारी जो fascination है, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शानदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खाल से अब यह stock 700 क्रॉस करेगा, और 700 पे that will become the new 600, यह stock तो यार है आप 4 डिज हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से और साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर, और यहाँ पर आपका risk reward favor में है, प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत क यहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगा नहीं कहाँ था कि हमारी जो fascination है सिर्फ large cap के साथ, उस से हमें फ़रा बहुर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू ले लिए वो चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है कला के बोलें कि आपने तो गार तो 4 डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देट साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं यहां पर और यहां पर आपका रिस्क रिवर्ड फेवर में है प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है as a deposit ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है अब देर एक लाइड नंबर वन और मारकेट्स में रिकावरी है लेकिन फ्रेंट लाइन इंडेक्स में कम और मिड कैप स्मॉल कैप में ज्यादा निफ्टी करीब करीब सवा सो अंक नीचे अभी भी काम काच कर रहा है स्मॉल कैप इंडेक्स हरे निशान में आधा परसेंट उपर और तीन चॉदाए फीज़ी उपर इंपक्ट और मिड कैप इंडेक्स में भी रिकावरी है लेकिन एक चॉदाए फीज़ी के आजवर गिरावट अभी भी देखने को मिल रही है तो more or less flat side पे mid cap, small cap में recovery और front line इंडेस अभी भी सवासों को के आजवर फॉल के साथ trade करता हूँ दिखाई पड़ रहा है तीन खिलाड़ी और तीनों खिलाड़ों के जो दो-दो calls हैं वो आपकी screen पर आतों दिखाई पड़ेंगे शुरुआत करते हैं हम ब्रिजेश के portfolio के साथ जहां पर उन्होंने DLF को शामिल किया है 864 के targets के लिए 815 का stop loss United Spirits दूसरा नाम है 1177 के targets के लिए अप लोंग जाएंगे 1100 का stop loss maintain करेंगे इसके अलावा आप ब्रिजेश जी का contribution है कॉल्स का उसमें DLF flat to positive और United Spirits करीब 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 एक चता है फीजी के आसपस गिरावर दिखा रहा है इसके अलावा रूपक के portfolio में जाइडस ओरडी होल्ड है नाल को निया कॉल है 174 रुपे के targets के लिए 148 का stop loss और न्यू इंडिया अमित के portfolio में बैंक और अग्जिस्टिंग होल्ड है 285 टागेट्स के लिए टाटा सील करीब 200 रुपे के 146 के टागेट्स के लिए long और हिंदुस्तान कॉपर करीब 270 के टागेट्स के लिए long करीब सब्सक्राइब करेंगे कॉंट्रिबूशन वाइज आधा प्रसंट निगेटिव टाड़ा सील फैक्ट पॉस्टिव और हिंदुस्तान कॉपर फ्लैट टू पॉस्टिव साइट पर सो फार कॉंट्रिबूट करता हो दिखाए पड़ रहा है तीनों एक लाइडियों का पॉ अमित आपका भी रूपक आपका भी और विजेश आपका भी हमारे साथ मौधित रहने के लिए और हमें सभी कॉल्स पर और बाजार पर अपनी रहा रहनी थी हमसे शेयर करने के लिए एक ब्रेक का वक्त है ब्रेक के उस पार कमोरिटीस मार्केट के अपडेट है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी एक जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब यह स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह स्टॉक तो यहार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से और साल का वीव मेरा है कि उसमें यह आपको massively outperform करेगा market को उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में है प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारी जो fascination है सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़र बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI कट trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से और साल का view मेरा है कि उसमें ये आपको massively outperform करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तहीर है आप 4 डिजिट में जा एक से देख साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उसे साब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप आप नमस्कार मैं हूं तिपालिदाना आप देख रहे हैं गोल्ड स्पॉर्ट और बात करेंगे सोने की जिसकी चमक फीकी पड़ती वह दिखाई दी है spot market में 67-500 के नीचे prices आते वे दिखाई दिये है वही अगर international markets की बात करेंगे तो 2000 के नीचे भी gold फिसलते वे दिखा फिलहाल 25 डॉलर के आसपास international markets में कर रहा है trade किया यहां सा और कमजोरी हावी होगी, कैसे हैं ट्रिगर्स, इन सब पर करेंगे फोकस, साथी बात करेंगे एनरजी पैक की, जहां पर कच्छा तेल एक दारे भी ट्रेड करते हुए देख रहा है, हाला कि जो रीगेन की थी स्ट्रेंथ हाली में उसको होल्ड कर रहा है, आज बेट कमोर्टिन करंस रिसाजर जनरज गुपता, कौर्जी क्रूप के डिरेक्टर, रिसर्च रवी दियोरा हमार साथ बने हुए हैं, आप सभी का स्वागत है इस शो में, लेकिन शिरुवात करेंगे गोल्ड के साथ और बात करेंगे इंटरनाशनल लिवल्स की सबसे पहले, जह के बाद एक्सपेक्टेशन ये हैं कि डीपर रेट कर्ट स्वेड डिजर्व की तरफ से आ सकते हैं, लिकूर उसके बावजुद भी 2000 के नीचे जो भाव फिसला है, क्या यहां से और कमजोरी आ सकती है, कैसे रह सकते हैं, यह तमाम इंडिकेशन इस पर करते हैं बाचीत, र कैसे देखने हैं आपकी तमाम ट्रिगर्स? तो यह एक एरिया ओफ कंसर्ण होगी, जो हमें देखना है, इस अपर सप्राइज बाच बाची तक इसकी रियक्शन आनी बाकी है, बिकॉस यह काफी रिसेंट चेंज है, जब तक कंजूमर्स को यह अंडिस्टाइन हो कि प्राइस करेक्शन आई है, और उसमें थोड़ी व अटो इसकी बाच आएज बाच आएज राजी जी आटाइन की बात की है, तो आम तोर पर वालंटाइन जी कि दिन किस्ते, कितनी खरदारी होती है ज्वेल्री की, क्या डीसेंट पारिसिपेशन होता है, और आज के एक्स्पेक कर रहे हैं फिर दिन भर के लिए? वालेंटाइन्स दे अफकोल एक अच्छी होती है गिफ्टिंग के लिए especially for within the family and couples हमारे तरफ से जो हम ज़्यादा बिस्पोक और डिजाइनर जूलरी बनाते है तो हमारे एरिया में consumers काफी पहले से ही इसकी orders देते है and more personalized जूलरी जैसे हम बनाते हैं solidaise and other things में तो इसमें काफी पहले से ही orders शुरू हो जाती है valentine's day के नाम से and that is what we try to map on of course जो spontaneous last moment purchase होती है जो valentine's में always देखी जाती है वो आज की दिन हम फिर से देखेंगे and ये एक अच्छी एक habit है and gesture है within the couples जो जारी रहती है diamonds में चले शुक्रे राजीव जी कोई comments अपने share करने के लिए अनुष गुपतर अवी दियो अभी हमासत बने वे अनुष कैसे देख रहे हैं पहले तो आप सोने को जहां पर 2000 के नीचे भाव आ चुके हैं जो expectations थी कि शायद March नहीं तो में जून में rate cut आ सकता है वो बेट्स भी ट्रिम होते वे दिखाई दे रही है क्योंकि 3.1% inflation number आया है जो कि 2.9 expected था तो mood तो बिगड़ा है इससे और वो mood बिगड़ता हुआ हम घरेलू बाजार हो या international markets वो देख रहे हैं कैसे read कर रहे हैं अब इन news flow को triggers को और क्या view है prices पर दिपाली जी good morning देखिए कल जो inflation का डेटा है उससे कही न कहीं अब यह लग रहा है कि जो interest rate cut है वो थोड़ा सा delay हो सकता है और उसके बाद हमने देखा कि gold का प्राइज जो दो जार डॉलर को support कर रहा था उसको break करता हुआ दिखाई दिया और डॉलर इंडेक्स और bond yield जो है वो करीबन तीर महीने को इस तरब जाती हुई दिखाई दी तो कहीना कहीं जो एक investment demand है वो gold से निकल कर अब dollar की तरह shift होती हुई दिखाई थी जिसके विए सामने selling pressure gold में आता हुआ दिखाई दिया तो मुझे लगता है कि अभी इसने 2-1 dollar का support थोड़ा है तो कहीना कहीं sentiment थोड़ा सा weak होता हुआ दिखाई दिया है इंफ्रेक्ट हम देखे तो MCX नोंभी बाथाड यार का support था वो इसने कल break किया है तो काफी दिनों के consolidation के बाद ये रेंग से निकलता हुआ दिखाई दिया है तो इसका impact अभी हमें लगता है कि short term में जारी रहेगा और भावों में आपको आने वाले दिनों में कुछ और न टेक्निकली भी अब support को break करता हुआ दिखाई दिया है तो सभी expect लग रहे हैं कि short term के लिए एक selling pressure जो है gold में यहाँ पर देखने को मिल सकता है तो हमें लगता है कि gold अभी थोड़ा सा एक undertone जो है bearishness में trade होता हुआ दिखाई देगा रवी 1975 डॉलर international markets में यह levels आ सकते हैं ऐसी अब तमाम analyst view निकल कर सामने आ रहा है अगर हम globally बात करें तो आप कहां देख रहे हैं भाव काफी हम सपोर्ट है और प्राइजिस ने काफी टाइम के बाद 2020 का लेवल इंटरनेशनल मार्केट में ब्रेक किया है तो next immediate support यही आ रहा है और I think कि इसके below prices जाहेगे भी नहीं मुझे लग रहा है कि क्योंकि थोड़ा लेकलेश्टर था थोड़ा expectations market की reality से ज्यादा थी और करेंगी कल के बड़े correction के बाद day of consideration होगा बहुत बड़ी गिराट की expectation ना करें तो थोड़ा सेल और राइस का स्टेजी वहां पर रहेगा 61,580 के करीब अगर आता है तो वहां पर एक बार सेल करना चाहिए और 61,700 के साथ एक ठोटा स्टोप लोस रखे टार्गेट भी मुझे लग रहे है कि 61,000 तक एक लिमिटेड डाउन सेल वहां रहे सकते है तो वहां पर आता है तो कॉंट्रा कॉल भी ले सकते है बट यस आज 63,000 तक भाव आ सकते हैं CPI के नंबर्स, एक्सपेक्टेशन के से थोड़ा सा बढ़ कर आए है अब US का रीटेल सेल्स का डेटा आए का थर्सडे को प्रेडूसर प्राइस इंडेक्स के नंबर्स आएंगे फ्राइडे को उनको भी मार्केट कीनली वाच करेगा और इस हकते जो Fed officials उनकी तरफ से भी statement आने है तो important रहेगा ये week US data की perspective से देखे तो लेकिन अब बात silver की भी कर लेते हैं और अनुछ क्या रहा है यहां पर आपकी क्योंकि यहां हमने जो metals में थोड़ा सा support आते हुए देखा था थोड़ी buying आते हुए देखी ति उसका सहारा silver को मिला था लेकिन वापस metals भी नीचे हैं and so is the case with silver. कैसे देख रहे हैं silver को आप अभी? तो यहां पर भी consolidation था जहां पर break होता हुआ दिखाई दिया हमें लगता है कि यह भी जो बिक्वाली है वो यहां पर देखने को मिल सकती है और कई ने के इंडिस्ट्रिल मेटल भी अगर आब बात करेंगे तो वहां पर भी हमने एक sell-off आते हुए देखा जिस तरीके से चाइना के real estate market में एक sell-off रहा तो उसकी वज़े से सभी industrial commodity में एक बिक्वाली देखने को मिली तो वहां से भी negative views आते हुए दिख रहे हैं तो हमें लगता है कि चान्दी के अंदर भी बिक्वाली का trade देखने को मिलेगा हमें लगता है कि करीबन 69,700 के आज पास बिक्वाली का trade लेना चाहिए stop loss करीबन 70,300 का लगा है target लुचे expert करें कि एक बार 69,000 तक देखा जा सकता है और international market में करीबन 21-21 तक के level देखने को मिल सकते हैं तो चान्दी भी हमें लगता है कि intraday के लिए विक्वाली का ही candidate हो सकता है ठीक है तो चान्दी में भी विक्वाली का ही trades आप initiate कर सकते हैं लेकिन अब बात कर लेते हैं कची तेल की जो की लाल निशान में भले ही है लेकिन international markets में अगर आप brand देखेंगे तो अभी भी 82 dollars के ऊपर कारोबार कर रहा है और इस हफते के लिए US Energy Information Administration की तरफ से जो official data आना ह है वो तो कीनली वॉच होगा ही लेकिन important यह है कि US में जो crude oil inventories है वो expectations के मुकाबले लगबाग धाई million barrels बढ़ती हुए दिखाई दी हैं लेकिन उसके बावजूद भी prices ऐसा नहीं है कि जो अपनी रेंज के अपर साइड पर ही trade कर रहे है फ्लैट है आज के कारुबार में र प्रिमियूम था एंड परकेलर कल न्यूज आए कि शायद यह हमास एंड इस्राइल के between आगे वारतलाप बन रहे है बट उससी टाइम आईए मैंस इंटरेशनल एनरजी एजेंसे इस वेल एस देखे तो ओपेक के जो डिमांड को लेकि optimism आए इसने prices को काफी अच्छा support दि है अलाकि उपर 8320 का एक स्टी प्रेश्टन से तो मुझे लग रहे है कि अभी मैंस के इफेंट बर्स ज्यादा है क्योंकि डिमांड को लेकि अभी पी चाइना इस मार्केट बंते ताइवन बंते चाइना नेक्स विक ओपन होगा तब तक वहां से क्यूज नहीं मिले गया इंवेंटरी के डिटा पुरूर के लिए काफी इंपोर्टन होगे तो इतनी इवेंट के हिसाब से मेरा रिक्मेंडेशन है वैसे तो अभी भी 6600 तक के लेवल के लिए तया है बट यस अभी इस टाइम वेनिला ट्रेट ना करें अभी ऑप्शन का इस्तमाल करें 6500 का कॉल एक सो नबे के करिब बाई करें 140 के साथ और यह कॉल ऑप्शन आपको 280 तक के लिए उल दे सकता है तो यह वल्टालिटी एंड इफन बर्स में मेरे इसाब से आपको ऑप्शन अच्छा वहाँ पे सपोर्ट देता हो दिख सकता है मार्च कॉंट्राक्ट के ऑप्शन आप बा सब्सक्राइस काफी गड़ चुके हैं क्या विव हैं इस तरो से अगर आप देखेंगे तो मल्टी यह लो पर आता हुआ दिखाएगे जो कि एहम सपोर्ट है तो मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं जो अभी प्राइजिस है वो ओवर सोल टेरिटरी में जा सकते हैं और यहां कि है तो बा Cake चैसे पर देखेंगे तो नहीं बीकवाली कि यहां मुनाफा समय अब यहां से शायद नीचे ना जा अड़ी हल,- काफी हो कि हैं चलर्याब चोफ वार्प देखरेंगे लिकेन लाता है आशा कारुबार आधीallo कव्याएम सेकेति पारद दाधा में समलक्राइध कॉमसी स्टारौभामे officers & कॉल्हाइब यूज कप वह रहे हैं ऑने जौट को पेस्नों हाय यूज भावाईफ दुछ भीफिनगी तंब के तोड़ा मार्केट में विखने से अलाकि थोड़ा सिलेक्टिव रहे के सेल करें मेरे सबसे थोड़ी स्रेटिज मिक्स रखें जिंक में 207 के परीब प्राइज चल रहे हैं सेल करें 207 40 पर 209 का लगा है और डाउनसाइड मुझे लग रहे हैं कि जिंक में जो लेवल है आपको 203 तक के आते हों दिख सकते हैं तो वहाँ पे क्लियर विखने से वहाँ पे सेल करना चाहिए अलकि शॉट टम के लिए अगर कोई ट्रेड लेना है तो एल्यूमिनम काफी इंट्रनेशनल मार्केट और डॉमेस्टिक दोनों में एक एहम सपोर्ट 199 के करीब ट्रेड कर रहा ह सकता है आपको थोड़ी भी रिकवरी महां पे रिजूम होते दिखेंगी स्टॉप लोगा है और टार्गेट अपर से 206 के रहेंगे तो इंट्रडे के लिए जिंग सेल एंड शॉट्टरम के लिए अल्यूमिनियम बाई यह स्टेजिए आप बैस्मेटल में रख सकते हैं अनुच कोई कोई क्विक ट्रेड आपकी तरफ से बेस्मेटल्स पर अधिके बेस्मेटल में भी हमें लगता है कि प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती जिस तरीके से डॉलर स्टेंथ ले रहा है और चाइनीज मार्किट बंध है तो सेलन राइस की स्टेजी हाँ पर मुझे लगता है कि बीखवाली के तौर पे देख सकते हैं करीबं इस चाइट बाइस के तो सबीकाल करें 709 का स्टाप्ना सब्सागा है टार्गे नीची बंधिने तक सब्सक्राइबelly सब्सक्राइब पर फिलाली आउटलुक है और तबाम स्ट्राटेजी से नौन एग्री पैक से रुखने एक ब्रेक के लिए रवीद योरा अनज गुपत हमाज साथ बने रहेंगे लोटेंगे तो बात करेंगे अग्री क्मोनिटीज की जल्बा पसाते हैं मोग्या स्टील प्रेजंट्स मजबूत स्टॉक्स अथ देए मैं रीसेंटली एक इवेंट में गया था जहांपर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा नहीं कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका कह रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBA का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे यह स्टॉक तो यहार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से दिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका रिस्क रिवार्ट फेवर में प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है जैसे SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं रिसेनल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक है SBI का ट्रेड करने का तरीका कह रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBA का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे ये स्टॉक तो यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो गा तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से और साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्किट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहाँ था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तेयार है 4 डिजिट में जाने के लिए अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तक 4 डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से तेड़ साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका आप देरे कमोर्ची राउंडर परणच कुपतर रवी दियो हमाँ साथ बने हुए हैं बात करते हैं कुछ और strategies की बात करेंगे अब एगरी पैक के और पहले बात कर लेंगे spices की जहांपा जीरा आज भी एक परसे नीचे कारूबर कर रहा है जीरे मिने में 2% की गिरावट है रवी कैसे देखते हैं आप prices यहां से जीरे के यहां सौर कितन इसी जानी की probability है I think majorly अभी थोड़ा price है वो time correction में जाएगा price correction काफी स्थिपा चुका है पर किलर कोई ज़्यादा fundamental change नहीं है जब तक radiusy वाला issue है थोड़ा demand को लेके export demand को लेके market में आक अंसन बनी हुए supply भी अभी मेंस के अपने चरम पर आएगा March onward आपको एक अच्छा demand में recovery आता हो दिखेगा तब तक मुझे लग रहा है कि prices का जो consideration वो 3800 से लेके 27000 यही range में prices रहाएगा जैसे March के मेड में जाएंगे उसके बाद थोड़ी lower level से recovery के उम्मिद करने जाएए आला कि इससे better है कि आप तन्या यह टर्मरिक में focus करें I think कि यहाँ पर वोल्टालिटी इंट्राडे जादा रहते तो आपको तन्या 7500 के prices चल रहे हैं I think थोड़ा दो से इंट्रेडिंग सेशन के आउट्लुक के साथ पाई करें आज टोपलोस लगाए 7320 अपर सेट 7800 तक के लेवल के उमिद करनी चाहिए ठीक है तो बेट कहीं लेना है तो आप ले सकते हैं spices में कुरेंडर और टर्मरिक पर चुलिए बात कर लेते हैं गौर पैके जहां पर थोड़ी से रिकावरी हमने कल भी देखी थी आज भी ये रिकावरी एक्सेंड होते हुए दिखाई दे रही है क्या राय रहेगी यहां पर रवी गौर सीट गौर गम दोनों पर मेरे सबसे दोनों में एक रिकावरी का ट्रेड लेना चाहा और काफी अच्छे सपोर्ट से दोनों कोमोटीज में बाउंस देखने को मिला है मेरे सबसे थोड़ा टाइम करेक्शिन जोन से बार निखल रहा है बाई करें गौर सीट को नए कॉंट्राक्ट में बाई करें मार्च वाइदा में 5-2-5-0 के करें बाई करें स्टोप लोस लगे आरान 5200 अपर सेट 5-3-5-0 तक के लेवल के उम्मीद करनी चाहे वहीं गौर गम में भी नए कॉंट्राक्ट चो मार्च कॉंट्राक्ट के उसमें बाई करें 10,160 के करें बाई करें स्टोप लोस लगाए नीचे 10,000 का और अपर सेट 10,660 के लेवल दिखने चाहे गौर गम गौर सेट 2-3 इंट्रेडिंग शेचिन के लिए मेरे साब से वहां पर बाई की स्टेजी ले सकते क्रोड के प्राइजीज पी चो बढ़ रहा है उसका पर एक सेंटिमेंट सपोर्ट आप प्राइजीज में आता हो दिख सकता है ओके तो यह रही रहा है आपके लिए गौर पैक पर अच्छा है बाके ग्रिकमोर्टिस पर आले उससे पहले क्राइज डॉलर इंडेक्स पर भी ले ले लेते हैं त्री मन्स के हाइस पर डॉलर इंडेक्स आ चुका है अगर आप 10-year Treasury देखिंगे तो यह भी दो से धाई मेने के हाइस पर कारुबार कर नहीं है डॉलर इंडेक्स पर क्या रहा है आपके फिलाल? मुझे लग रहे हैं कि वहाँ पर शॉट्टम में थोड़ी चाइनिस मार्के ओपन हुए उसके बाद आपको रिकावरी देखने को मिलेगे चाइना का डिस्टॉकिंग खतम हुआ है अभी रिस्टॉकिंग का टाइम है लोनार के बाद चाइना के और से रिस्टॉकिंग के लिए फिजिकल मार्केट में अच्छी डिमंड होते है अभी चो सप्लाइखा प्रेशर वो भी आगे जाके इस होगा जैसे यह इस होगा आपको प्राइसिस में अपसर देखने को मिलेगा हाला कि कॉटन सीड ओल के एक में सीजनालीटी ओफ हो चुके है तो मुझे लग रहा है कि अभी तीरे दीरे आप फोकस कपास और कॉटन प अच्छा स्टेबल होके चल रहा है और डॉमेश्टिक प्राइजीस पेक अच्छे सपोर्ट पे 58,900 पे प्राइस चल रहे है बाइन डीप स्ट्रेटेजी रखे 58,800 पे बाई करें स्टॉप लोस 58,420 लगा है और आपको एकाद से दो सब्ता में 59,500 तक के लेबल दीखने च दिखाई दे सकती है चले शुक्रिया रवी और अनुज आप दोनों का ही आने के लिए शो में और सभी स्ट्राइजीस शेर करने के लिए रुकने इसी के साथ एक ब्रेक के लिए ब्रेक के लिए उस पार आप देखे फ्यूचर एक्सप्रेस सुबित फ़र उतरा के साथ नम कर दोस्ति है मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रादर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स है इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे ख्याल से अभी यह स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह स्टॉक त्यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने त प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तहीर है आप 4 डिजिट में जा एक से दिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से तेड़ साल का view मेरा है कि उसमें ये आपको massively outperform करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका कह रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का chart अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंड़ परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अभी यह stock 700 cross करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह stock त्यार है नमश्कार future investment में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ सुमित और भारते बाजार जो की range bound trade के अंदर काम काज कर रहे हैं first half की गिरावट गिरावट के बाद comeback comeback के बाद अब range के अंदर trade करते हुए करीब करीब आधा परशन के आसपस का fall निफ्टी में बना हुआ है nifty sensex भी करीब आधा परशन नीचे है nifty bank के अंदर आज फिर भी थोड़ा सा आपको strength lower level से दिखाई पड़े है कि एक समय में nifty bank हरे निशान तक पहुँच गया था अभी भी करीब एक सो सभा सो अंको के आसपस की गिरावट नहां पर देखने को मिल रही है तो बाजार में निचले स्थाओं सची recovery है recovery आज broader markets में ज्यादा है comparatively front line index के इसलिए आपको 1300 share advance में दिखेंगे करीब करीब 928 share में गिरावट है तो first half के ज्यादा declines से सामने second half में या mid half में at least first advances फोड़े ज्यादा है आईसे से बैंक आज driving seat पर है, HDFC बैंक आज pressure में है BPCL करीब 6 अंकों का positive contribution है, ITC 6 अंकों का positive contribution और SBI करीब करीब 5 अंकों का positive contribution यहां से है HDFC बैंक करीब 42-43 अंकों का negative contribution, ITS pressure में तो पूरा Infosys, TCS दोनों ही मिलाख के करीब 60 अंकों का negative contribution दे रहे है और L&T करीब 11-12 अंकों का negative contribution यहां से आता हो दिखाए पड़ रहा है आज हम बाचीत करेंगे शरत मिश्राजी से हम आज साथ मौजूद हैं, उनसे मसर्चा करेंगे markets को लेकर भी और शरत जी से उनकी individual calls पर भी हम बाचीत करेंगे सस्ता option उनसे identify करवाएंगे लेकिन शरत सर से बाचीत करने से पहले कुछ options के number आपकी screen पर है निफ्टी में 21-600, 21-700 और 21-800 के आसपस major writing है 21-600, 21-500 और 21-800 के आसपस put writers है लेकिन 21-700, 21-600 के आसपस major call writing zone आपको दिखाए पड़ेगा निफ्टी बैंक आज expiry भी है और निफ्टी बैंक के case में 45-300, 24-500, 24-700 के जोंस में call writers है 45-200, 24-100, 24-000 के जोंस में put writing है हलाकि जो why का number है वो उतना भारी नहीं है से पहले last weeks में हमने देखा था लेकिन अभी भी 45-300, 45-500, 24-700 के जोंस में आपको call writer दिखाई पड़ेंगे heat map small cap में खरदा रही है cash market में इसलिए वहाँ पर तो आपको advances दिखेंगे F&O side पर या number अभी beerish side पर है long है 45, short covering है 19, 89 करीब shorts और 31 में unwinding long बन रहे है या short covering बन रही है HPSU में आज आपको majorly flavor वही दिखाई पड़ेगा BPCL, IOC, BHEL, HPCL, NALCO, REC ये कुछ ऐसे नाव हैं जो की तेजी में कामकाच कर रहे है PSU side से और OMC सा इस flavor में है तो धाई से 37%, 4% तक का उचाल यहाँ पर है capital code space से ABB 30% उपर, इंडस टावर वैसे अदरवाई 37% उपर और delta cop 2% के आज़ पर तेजी यहाँ पर बनते हों दिखाई पड़ रही है बिक्वाली है अज pharma और IT में तमाम Glenmark pharma pressure में, IT से कोफोर्ज, Emphasis, L&T, Tech तीन नाम mid cap IT के, pharma से औरोबिंदो pharma नाच long unwinding हो रही है mid cap IT से persistent, frontline IT से TCS, frontline pharma से Dr. Reddy's और Gujarat Gas numbers के बाद 2% नीचे भी कामकाश करता है उपको दिखाई पड़ेगा, इन फ़िए भी numbers का impact है So, अलग अलग stock specific stories और sector wise यह दो sector जहाँ पर pressure देखने को मिल रहा है आगे हम बाचीत करेंगे शरसर से लेकिन wholesale महगाई दर के आखड़े आगए हैं 0.27% का एक number महगाई दर की तरफ से आता हूँ दिखाई पड़ रहा है यह WPA का number है और January wholesale महगाई दर जो है वो 0.73% से खटके 0.27% है पहले CPI का number में भी थोड़ा सा moderate था और अब WPA के numbers में भी slightly जो कमी है वो आता हूँ दिखाई पड़ रही है इन numbers के साथ अब बाचीत करते हैं शरत सर से शरत सर नमस्कार स्वागत अब करकरम में पहले दो markets को लेकर आपक टेक क्योंकि index में आज शुरुआत तो gap down हुई लेकिन lower level से comeback आया comeback के बाद अब एक range पे index का आमकाज कर रहा है किस तरफ आप यह range को टूटते वह देख रहे हो सुमजी देखिए जो nifty का data पर आपने discuss किया अगर आप 21,600,700,800 पर देखेंगे तो ठीक्ठा call writing है और एक अच्छा convincing 20 day mark breakdown है निफ्टी में देखने को में अगर आप देखें कि एरफफ के बाप से लगाता है लेकिन अभी भी 21,500 के पास 21,450 के पास अच्छे put rider का base है तो जो actual base है 21,450 के पास nifty में बनता है nifty में relatively weakness है लेकिन अगर आप बैंक nifty को देखेंगे अच्छे put rider का base बना हुआ है मुझे लगता है एक pullback during the day आएगा बैंक nifty के अंदर अगर आप PSU बैंक को देखेंगे या अगर आप IC चे को देखेंगे तो अच्छा support बैंक nifty को मिलता हुआ दिख रहा है इसी दोरान में call देख रहा था करीब 45-300 का call आज का देख रहा था बैंक nifty का इसमें बहुत अच्छा spike आया पिछले करीब दस एक नेट में करीब 100 रुपे से 184 मुझे लगता है अभी भी इसमें किया जा सकता है 45-300 का call आज का बैंक nifty का during the day मुझे लगता है करीब 300-350 तक जा सकता है इसका stop loss करीब 100 रुपे पर रहेगा 180 का भाव इसमें अभी है और बैंक nifty को भी निफ्टी को भी ट्रेट करने की सला नहीं तूँगा क्योंकि मुझे लगता है कि जैसा भी डिसकस हो 21-300 के पास कहीं न कहीं put writer placed है positions को लेख सकते है 45-300 की calls के जरीए कदी 284 रुपे के आसपास भी एक आमकाज कर रही है इसको आप long side पे दिखेंगे और 300 के targets के लिए शरत सर को लग रहा है कि शायद यहां पर और upside खोलेगा 100 का extra plus maintain करेंगे चला जरूर है लेकिन अभी भी उनको लग रहा कि bank nifty में strength जादा है comparatively nifty के तो इसलिए आप bank nifty के थुरू trade को index में play कर सकते हैं शरत सर अब individual calls कहां पर आप long हो कोई short देखी जैसे आपने बोला oil marketing companies में देखिए सुमेजी बहुत अच्छा build-up भारा petroleum futures में बना है बहुत अच्छा consolidation है अगर आप देखेंगे तो throughout this weakness 10 डेमा नहीं तोड़ा है stock ने फिर अपना जो 6 fabric आसपास का base था उसको दुबारा sustain किया और उपर की तरफ move किया 611 का भाव है futures का मुझे लगता है कि अगर एक stop loss रखा जाए 585 के पास तो ये 640 तक के भाव हमें positionally कुछ एक दिन में दिखाएगा तो मुझे लगता है भारत petroleum futures की तरफ ध्यान देना चाहिए दूसरी तरफ वेरा ध्यान camera bank में है बहुत अच्छा कल हमने pullback देखा stock के अंदर आजबी stock 10 expansion moving आप रिच्क को sustain कर रहा है 557 का भाव है मुझे लगता है यहाँ पर एक stop loss रखा जाए 545 के पास तो positionally 2-3 दिन में मुझे लगता है 565 से 575 की target आपको देखने को मिल सकते तो BPCL और Kenra Bank मुझे लगता है long रहने की सलाह है तो BPCL और Kenra Bank BPCL वैसे भी डे हाई के आसपास कामकाच कर रहा है एक अच्छी तेजी OMC's में देखने को मिल रही है और उसी OMC's की तेजी में अगर आप play करना चारहे है तो BPCL और एक नाम होगा 5% का उच्छाल यहाँ पर है और दूसरा Kenra Bank इसमें adjustment भी है उसे disparity ठीक पहले यहाँ पर अगर आप positioning करना चारहे है तो Kenra Bank एक नाम होगा है इसके ओपर भी आप नज़र बना कर रखेंगे शरत सर दो-तीन नाम और हैं जो जहन में हैं पहला ICSA Bank वर्सिस SGFC Bank एक तरफ strength है एक तरफ weakness है कैसे play किया जा किसको क्या reversal खेले या strength के साथ जाए weakness को short करें दिखिया ऐसा अगर आप ICSA Bank को देखे तो ICSA Bank के अंदर inherent strength है यह अगर आप critical moving averages को देखें तो उसको तोड़ने को तयार नहीं है कहीं ना कहीं 50 अगर आप देखेंगे positionally तो 50 और 100 पर बहुत अच्छा support बनता है एक बाद pullback आता है index से bank nifty से negatively correlated रहा है है अभी relatively stock अगर पिछले तीन चादिन में हम देखें एक अच्छी positive strength है relative strength इसकी काफी अच्छी है मुझे लगता है कि इसके अंदर long बनाया जा सकता है 1025 का futures का भाव है stop loss कहीं न कहीं इसका 1012 के पास आएगा मुझे लगता है कि अगर एक pullback bank nifty में रहता है और bank nifty में कहीं न कहीं जो call raters के zone उपर बने हुए 45, 600, 700 के पास अगर उसको breach करता है bank nifty तो मुझे लगता है कम से कम आपको 1045 से 1050 के भाव अगर आप SDFC bank को देखने को मिलेंगे अगर आप SDFC bank को देखे तो consistent weakness है अगर आप देखे तो लगातार अगर आप देखे तो लगातार अपना 100 exponential movie average के नीचे चल रहा है बहुत weakness है और अभी भी अगर कोई pullback आता है अगर कोई मुझे लगता है कि करीब 1400 के पास अगर कोई pullback आता है कि कोई अच्छा bank 50 का दिन होता तो दुबारा इसमें shots बनेंगे और कहीं ना कहीं 1320 तक के भाव इसमें खुलते हुए दिख रहे हैं 1320 तक के भाव positionally इसमें तो यहां पर shots लगाता है HDFC bank में shots बने रहेंगे ICS bank में आप long जा सकते हैं 1050 के targets के लिए 1012 का एक stop loss maintain रखेंगे आगे भी हम शरसर से बाचीत करते रहेंगे लेकिन अवाय सतिक और खास मेहान मौझूद है corporate scan में आज हम बाचीत करेंगे sign post India के management से pressman PR का sign post में merger के बाद आज company दोबारा लिस्ट हुई है discovery price से 5% premium पर sign post के listing हुई outdoor विज्यापन और out of home विज्यापन कारोबार में है company company के growth outlook पर बाचीत करने के लिए हमारे साथ जुड़ रहे है CMD श्रिपाद आश्टेकर सर श्रिपाद आश्टेकर जी नमस्कार स्वागत आपकर करकरम में पहले तो सर मैं आपसे ही समझना चाहूँगा यह company के कारोबार के बारे हैं हमने एकसर boards देखे हैं sign boards देखे हैं airport के रिद्गिर तो बहुत सारे देखे हैं तो आप ही हमारे निवेशकों को यह अपने निवेशकों को यह हमारे दर्शकों को यह बताइए कि company किस तरह से कामकाज करती है और क्या है पूरा process था जिसके बाद लिस्टिंग हुई आज company के thank you thank you thank you तो हम लोगों ने यह दोजार पाइस में तौदा फरवरी आज ही के दिन sign-off किया था मरजब और पूरे दो साल बाद आज यह शेर लिस्ट हुआ है basic company company का जो focus area है वो technology और डेटा के तरह पे for out-of-home advertising which we called as normally everyone सबको लगता है कि holding मतलब कि out-of-home होता है but beyond that there is lot of things which is like a basically a street furniture जो की bus queue shelters आप देखते हो आप foot or bridges देखते हो आप last mile connectivity के लिए bicycle share model देखते हो that all comes under out-of-home advertising और sideburst इसी दिशा में अपना investment और focus area रखा हुआ है पिछले तीम-चार बार्शों से और growth जो है वो across the country including Bangalore, Delhi, Mumbai, Puna, Calcutta, Delhi तो जो investment part है वो ज्यादा तर digital में होता है for out-of-home advertising growth क्योंकि इसका सबसे वड़ा फायदा है कि वो आप एक ही space में sharing model पर आ जाते हो उसके कारण organizer को भी brands को भी reasonable pricing मिलती है secondly हम जो camera analytics यूज करते हैं जिसके कारण targeted advertising मिलती है brands के लिए reach better होती है वो analyze कर सकते हैं कि उनका जो investment है in advertising वो किस दिशा में जा रहा है तो आश्टेकर सर पहले तो मुबाराक बाद आपको दो साल बाद same day आपने ये milestone अचीव हुआ एक चीज़ ये दो साल के अंदर क्या कुछ बदला कंपनी के अंदर क्योंकि मैं जो देख रहा था कि बहुत सारे नए करार होते हुए कंपनी दर से दिखाई पड़े हैं कहने एरपोर्ट को भी आपने शामिल किया है अपने पोर्फोलियो में पिछले दो साल में तो ज्यादा तर ट्रांजिट मीडिया में हमने किया है विचिस लाइक मेट्रो एरपोर्ट बसक्यू शेल्टर्स बसेस तो आवरेज कॉंट्रेट्स जो अभी साइन बस के पास है विचिस अरूंड 14 त 15 यर्स नेक्स 14-15 यर्स के लिए साइन ओफ एग्रिमेंट्स विचिस मेट्रो मुंबई मेट्रो और मुंबई बसक्यू शेल्टर्स और मुंबई बसेस देन उसके अलावा हमने ट्राफिक सर्विलेंस कॉंट्रेक्ट लिया है पैंगलोर में और यह सारी प्रोजेक्स अभी इंप्लिमेंटेशन स्टेज पर अगले दो साल में कंप्रिट होंगी और उसी दिशा में ग्रोथ होई है तो आश्टेकर सर दायरा बहुत बड़ा है एक तरफ बाग दोगरा का एयरपोर्ट दिख रहा है दूसरी तरफ कोलकता का दुर्गापूचा पंडाल दिख रहा है तो दायरा बहुत बड़ा है चीजों का इसको हम अगर नंबर फॉर्म में देखें तो कैसे इंप्लिमेंट होता हुआ दिखाई पड़ेगा क्या एक्सपेट करके चले किस तरह की CHGR कंपनी की प्रॉफिटेविल्टी में रहने वाला अगले एक से दो सार के अंदर डेफिनिटली ग्रोड बीस से पच्छीस परसंट के एर और अन्रेट परसंट होगी क्योंकि यह जो प्रोजेक्स अभी लास्ट एर साइन आफ हुए है वो इंप्लिमेंटेशन स्टेज में इंट एड रिविन्यू उसके उपर कोई खर्चा बढ़ने वाला नहीं है तो जैसे ऐसे इंप्लिमेंट होते जा रहे है वैसे उसमें अडिशनल रिविन दिखता जाएगा तो मिनिम्म मिनिम्म 25 परसंट 30 परसंट की ग्रोग तो हर साल दिखेगी जी और आशिकर सार क्योंकि एक बड़ा ट्रिगर तो यह जो आपने बोला कि अब तक ट्रांजिट पर आप लोग काम कर रहे थे तो अब और क्या उमीद आके चले हम going forward क्या किस तरह से कौन-कौन से नए एरिया से जिनको company explore कर रही है और कहां-कहां से नए revenue stream company जोड़ते हो दिखाई पड़ेगी तो यह जो talent pressman का और experience था which is a 360 degree in print, tv, then radio, social media उस दिशा में pressman और का जो expertise थे वही brand के अंदर हम लोग आगे continue करेंगे as a part of signpost और उसी में हम लोग compliment करेंगे जो client signpost के पास है या जो pressman के पास already sign off है या impanant है उनी में हम लोग services extend करेंगे ताकि revenue loss कहीना हो और same band power में ज्यादा growth मिले चले बहुत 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 शुक्रिया आश्टेकर सार हमाँ साथ मौजूद रहने के लिए और आज detail में हमसे चर्चा करने के लिए और शुब कामना है आपको आज के दिन के लिए और एक बड़ी event के लिए कि आप आपस रिलिस्ट हुए 5% premium के साथ stock अभी trade कर रहा है आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमाँ साथ मौजूद रहने के लिए और तमाम expansion platform से चर्चा करने के लिए एक break का वक्त है break के बार लोटेंगे और बाचीत करेंगे हमाँ से शर्चा करेंगे उनसे हम चर्चा करेंगे markets को लेकर भी और साथ साथ एक सस्ता option उनसे identify करवाते है छोड़ो सब्रेक के उस तरह मोंग्या स्टील प्रेजान्स मजबूट स्टॉक्स अगर देख लें SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे ये स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से तेड़ साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्किट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका रिस्क रिवार्ट फेवर में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदास स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू ले ले लिए वो चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है कला के बोलें कि आपने तक तो फो डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देख साल का व्यू मेरा है कि उसमें ही आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका रिस्क रिवर्ड फेवर में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बहार निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अभी ये स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और साथ सो पे लिए नियुग 600 ये स्टॉक तहीं तेयार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक ना अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तोगा तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देड़ साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्किट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं यहां पर और यहां पर आपका risk reward favor में पलस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है अब लेए फ्यूचर रिश्पेस और मार्केट्स में रिकवरी तो है लेकिन रिकवरी फेस के बाद एक रेंज के अंदर जरूर इंडेक्स कामकाच कर रहा है बैंक निफ्टी जादा बेटर परफॉर्म कर रहा है लेकिन निफ्टी अभी भी रेंज के अंदरे ट्रेट कर रहा है शारत सर अब सस्ता आप्शन आपकी तरफ से लेकिन मुझे लगता है बैंक निफ्टी में के रेकवरी रहने वाली है सुमिच जी तो मैं आइसे से बैंक को देख रहा था एक रजार तीस का टॉल 16.50 पर ट्रेट कर रहा है मुझे लगता एक स्टॉप लॉस रखना चाहिए करीब 15 रुपए के पास और 18 रुपए और 19 रुपए 50 पैसे के दो टार्गेट है मुझे लगता है यह अची होंगे तो एक हजार बीस की कॉल आइसे से बैंक की करीब करीब 2030 की माफ किजेगा 16-17 रुपए के आसपस अभी एक आमकाच कर रही है इसके ओपर आप पोडिशनिंग कर सकते हैं शर्थ सर का मानना है कि बैंक की स्ट्रेंथ शायद कैरी फ़वर्ड करेगी और बैंक की स्ट्रेंथ कर कैरी करती है तो इसमें जो आज सबसे बड़ी स्ट्रेंथ दिखा रहा है वो है ICSA Bank तो इसको ही आप लॉंग साइट पर देख सकते हैं शर्थ सर मानना है कि इसी को ही आप तेजी में देखे है शर्थ सर दूसरा जो आज बैंक पार्टिप्रेट कर रहा है वो है SBI पिएश्यू साइट से और पिएश्यू का टेल बिन अलग है वहाँ पर उसको आप कैसे रीट कर रहे हो दिखे SBI में बहुत अच्छी स्ट्रेंथ है सुमिझ जी अगर आप देखेंगे तो पिछले तीन दिन का कंसलिडेशन बेस इसका करीब 705 के उपर बना है मैं फ्यूचर्स की बात कर रहा हूँ और ये बिल्कुल तयार है फ्रेंक्ली 734 के तरफ जाने के लिए तो 734 का इसका टार्गेट बिल्कुल इंटाक्ट है यही दो-तीन स्टॉक्स में ही PSU बैंक में अच्छी तेजी है और केनरा बैंक और SBI में स्पेशली तो अगर कोई SBI को भी प्ले करना चाहिए तो बिल्कुल एक स्टॉप लॉस रखके 706 की उपर अभी का भाव है 719 734 तो बिल्कुल इसके अंदर आएगा दो से तीन दिन का व्यू है तो 730 के टारगेट्स के लिए पहला जो रेजिस्टेंस है वो यह जाद फेस कर सकता है तो 730, 734 के आसपस टारगेट्स के लिए आप SBI को भी देख सकते हैं डियाई के आसपस कामकाज करा है आपने OMC's को चुना लेकिन PSU's में एक अच्छा प्मूव है नालकों में, हिंदुस्तान कॉपर में, BHEL में इन में से कोई नाम? जी हाँ, मैं नालकों को देख रहा था नैच्छल मिडियम का जो चार्ट है बिसी के लिए बहुती मैं उसी को रीट कर रहा था तो यहाँ पर जरूर आप बुलिश हो सकते हैं मुझे लगता है कि जो अभी जो इसके अंदर आज जो जिस तरह का मूव आया है यह अपने क्रिटिकल मूविंग अबरेजर्स के ऊपर इसने ब्रेक आउट धिया है और सस्टेन कर रहा है तो मुझे लगता है कि 154 का भाव में स्पार्ट का लेवल अभी देख रहा हूँ मुझे लगता है 160 160 बिल्कुल एविडेंट है सुमिछ जी 160 बिल्कुल इसमें आएगा स्टॉप लॉस फोड़ा डीप होता है तो अगर कोई थोड़ा रिस्की ट्रेडर है तो मुझे लगता है 149 के पाद स्टॉप लॉस रखे 160 बिल्कुल खुलते हूँ दिखेंगे तो 160 के भाव स्पार्ट में आते हूँ दिखाई पड़ सकते हैं एक वापे स्पाइक नालको के अंदर आता हूँ दिखाई पड़ा कि तीजी के साथ ही मैं शो क्लोज करो हूँ कि वहाँ पर एक बढ़िया रिकवरी आई है और मोर लेस फ्लाट टो निगेटिव साइट पर निफ्टी बैंक कामकाज करता हूँ दिखाई पड़ा है एक ब्रेक का वक्त है और ब्रेक के उस पार आशीश आपके साथ मौजूद रहेंगे साथ पोहर सेट सेक्स लेकिए नमश्कार मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारे एक जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदा स्टॉक्स है इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू ले ले लिए वो चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे ख्याल से अभी यह स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह स्टॉक त्यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने त प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है as a deposit ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से तेड़ साल का view मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट-perform करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक से देख साल का view मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से और साल का view मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में है प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है कि अव्योख़ोकर का oturशन दॉपाने को तरशा आपका आप आपर सी SBI को से साहचा क्हां कि आप मेर्चने को बोकर आप आपकार्वाजय है ADOS KO número एर गृषा आपकार्शण beimने को कर आपah kशंच है नमस्कार गुड आफ्टरनून सास बहू और सेंसेक्स के आज के इस एपिसोड में आप सब का स्वागत है आज मदद करने के लिए आपको आपकी स्क्रीन्स पे नजर आएगी हेम सिक्यूरिटीज की पूने से आस्था जैन, आस्था हाई, गुड आफ्टनून बस बाचीत की शुरुवात करेंगे आपके साथ कुछी देर में पहले टोलफी नमबर, नहीं, नहीं, वाट्जाप नमबर, ट्विटर यानी की एक्स का आईडी, इंस्टाग्राम का और थ्रेड का, तोलफी नमबर हटा दिया है, उस पे द्यान मत दीजे, वाट्जाप कर सक आप हम तक रीच आउट कर सकते, जो कन्विनेंट हो, जैसे कन्विनेंट हो, आप लोग रीच आउट करें, लाइए भई, मार्केट, वेनजडे का दिन, फ़ड़ा मामला गरबडाया हुआ, आपको नजर आएगा, क्योंकि कल शाम को आये थे, यूएस के महंगाई दर के आ पर एक्सपेक्टेशन्स थी, कि ये 2.9 परसेंट रहेगा, तो एक्सपेक्टेशन्स से ज्यादा रहा महंगाई, पर उससे ज्यादा दिक्कत पता है, और क्या है, कि अब तक हम लोग कहते थे, फूड और फ्यूल, इनके कारण इंप्लेशन बढ़ आए, इस बार के आँख का इंटर्नल्स अलगी है, फूड और फ्यूल को हटा देते हैं, तो अपन कहते हैं, कोर इंफलेशन, वो दर असल कोर इंफलेशन जो है, वो तो इल्टा बढ़ गया है, तो ये हो गया, अब सरदर्द वादी बात, और हम उस कगार पे खड़े थे, कि फेड इंफलेशन टे यहां पे स्टैंस बदलते हैं, और अगली पॉलिसी में शायद ब्याज़रे घटा थे, इसलिए यहां पे टाइम लाइन पर इंफलो की जून की और अगस्त की, जून में स्टैंस बदलेगा, अगस्त में दरे घटना शुरू होंगी, अब उनका टाइम लाइन अगर गरब पड़ाएगा, और वैसे भी उनका टाइम लाइन कर पड़ाएगा, तो उनके आंसे फ्लोस के इशूस आएंगे, सब कुछ है, तो सब का खामियादा था, पर क्या हुआ, दोसो पॉइंट गिफ्ट निप्टी दबाफ के साथ खुलने के इंडिकेशन दे रहा था, और दोस स्ट्रॉंग सपोर्ट जोन्स थे, और कल के लोज भी उलिटैलिटी में कया थे, पांचसो तीस, पांचसो चालीज के थे, तो ये पांचसो साड़े पांचसो का जोन वो था, जिसमें शायद थमना चीए था, और हम थमें उन्ही जोन्स पे आकर, और वहीं से थोड़ी रिकावरी आपकी स्क्रीन, वो पांचसो तीस, जो इंट्रेडे में गया था, वो साड़े छेसो, छेसो साड़े कामकाच कर रहा है, एक सो तीस पॉइंट इनके लोज से रिकावर होके, तो इस तरह की आपडाउन की बाद, बटट अपर इस था से सहल नहीं करना था, वाच रिजिस्टन जोन था हमारे लिए, पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन में 22,000 नहीं 2800 से ऐसा हो रहा था, डिफाइन लेवल्स है, 2500 नीचे 2800 उपर की तरफ, उसके बीच में भारती बजार इस समय जूलता हुआ, खेर, सवाल जवाब के सिसले की शुरुबात कर देते हैं, आज देहरा दून जाना है, बेंगलूरू जाना है, और मुंबई की कोईरी सॉल्व करनी है, सब आपको आपकी स्क्रीन पे रेडी नजर आएंगे, और आस्ता ने कहा था कि वो वैलेंटाइन स्पेशल भी कुछ बताएंगी, स्टॉक वाग, मैं बताओंगा आस्ता क्या है सुबे से आज जो प्रोडूसर सामने बना रखा है, पर वो बात की कहानी है, अचा आप सब को वैलेंटाइन जे की शुब कामना है, और साथ साथ बसंत पंचमी की धेरो शुब कामना है, दिपाली मैम के पास जा रहा हूँ, देहरदून से, दिपाली पूरी स्क्रीन से, द से दो महेंने कुछ खास अच्छे नहीं रहे, तो कितना टाइम हो गया? मैंने 2022 में स्टार्ट किया था, तो पहला दूसरा साल अच्छा था, अभी मामला थोड़ा गड़ा गया है, हाँ, इवन लास्ट ये काफी अच्छा था, दिसंबर अच्छा था, नर्मबर अच्छा जानवरी मिट थोड़ा सा मामला गड़ा गया, तो क्या करते हैं, तो आप ट्रेडिंग करते हैं या लॉंग टर्म के लिए थे स्टॉक्स? मैं दोनों चीज़े करती हूं, गड़़ा है का मामला दोनों गड़़ा गया पूरी तरह से? थोड़ा कुछ इंकरी में मुझे हु इंडोकाउंट, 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 इसमें मैंने मुनाफ़ भी बहुत कमाया हैं लास्ट यर तर, बट अभी मैं थोड़ा अटक गई हूं, इसमें, किस्ते भाव पर कित्ती कॉंटिटी मैं? मेरे पास इसकी 723 शेयर हैं, लगभग 211 पर, बहुत बुरा नहीं है, आपकी बाइंग से क्या आसपास ही खड़ा हुआ है, है लेकिन मैं, बीच में मुनाफ़ अच्छा दिग गया था, ऐसा, बीच, हाँ, इसमें, आसथा, इंडोकाउंट, होम टेक्स्टाइल, क्या करना चाहिए इस स्टॉक में, मेरे बाइंग के आस थंडे पढ़ रहे है, ऐसे में क्या करा जाए, आप खरीद के कुछ नीचे भी आ गया, आट नौर रुपे, प्लस दलाली जोड़नों, दस बार रुपे का मनुकसान चल ला है, जो बिलकुल, गुराफ तुमनाशिश, देखिए, इंडोकाउंट के बाद करें तो नतीजे ठीक आए थे, इनफेक्ट इनके ग्रॉस मार्जन में भी बरोतरी हुई है, क्योंकि कॉटन की प्राइज तूटी थी, और अब चार्च की बात करें, तो चार्च कोशिश कर रहे हैं कि ये थी थोड़ी सी दिखाना चालू कर रहे हैं, बढ़िया कन्फरमेशन आएगी 280 के पर माम आपको कोई दिकत नहीं लग रहे हैं मुझे आपकी होल्डिंग में, आप बिल्कुर बने रहे हैं अपनी पोजिशन में, स्टॉप लॉस चाहें तो आप रख सकते हैं, अराउंड लेवल अफ 2.40, तो 2.40 के स्टॉप लॉस के साथ बने रहे हैं, अगर इसने इस अ पर आप बने रहे हैं अपनी पोजिशन में, जो स्टॉप लॉस मेंजिंग किया गया है उसके साथ, पर कोई दिकत नहीं है, आप स्टॉप लॉस के साथ माम होल्ड करो, होफफुली जो लेवल पहले दिख रहेते हैं उसी की तरफ वापिस बढ़ सकता है, ज्यादा दिकत नजर में आती इस स्टॉक में, बेंगलून से रेनुका पाठिल जी स्क्रींज पे, रेनुका माम हाई, गुड आफ्टनून, रेनुका माम, ऑफिस में बैठे हो गया है, नहीं से गर में ही हो, अरे वाँ, अच्छा, रेनुका माम, कब से शेर वजा से चुड़े हो, लास् तो मेरा फ्रेंट किया है, ममता बोलके, और कुछ टाइम था मेरे पास इजी ले खरने के लिए सोची थी, आच्छा कर रही हूं, लास्ट जनेवरी से थोड़ा गड़बड हो आ है, तो यह यह बाद दिपाली में भी कह रही थी, लास्ट इस जनवरी से मामला थोड़ा से है सबकार, ठीक है, तो जो ममता ने बोले थे, स्टार्टिंग में वही स्टॉक्स हैं कि उसके बाद आपने खुद भी कुछ आड़ करना शुरू कर दिया, नहीं कुछ से कर रही हूं, वह कैसा ट्रेडिंग करते हैं, वह बोली थी, उसके अबाद में मैं फंडामेंटल से करती हूं, थोड़ा-थोड़ा सीट रही हूं आभी, ठीक बाद, रेड़ुका मैं पहला सवाल कौन सा, मेरा TVSAC का IPO अलाटमेंट हुआ था, 197 प्राइज है, 76 है मेरे पास, 197 बाइंग है, 76 है, और यहां पे भी खूब मुनाफ़ा दिखा था, दिखते दिखते सब ठंडा प था, यहां प्राफिट दा हो, जब आई, प्योड़ा था, डेक्टर साब शीर चक्रा नहीं हो गई है, TVS supply chains की बात कर रही है, शायद मैम, रेड़ुका मैं, supply chains ना, supply chains, डेक्टर अब चेंज कर रही हो स्टॉक को, 180 पर चल रहा है, वो तो, खरीद के नीचे आ गया, इशू प्राइस के नीचे आ गया है, जो प्रॉफिट है, उसमें भी थोड़ी सी गिरावट आई है, मेरे सब से, साथ से आठ परसेंट के गिरावट है, जादा ही है, साथ से आठ परसेंट नहीं है, बलकि प्रॉफिट में गिरावट जादा है, और उसी वज़े से देखा जाए, तो यहां पर मार्केट इसको अच्छे यहां पर, वो moves दिखाने नहीं दे रहा है, चार्ट के भी बात करे हैं, कि अभी तो कुछ बहुत बड़ा रिस्पाइट मिदने वाला नहीं है, तो अगर आपको बहुत लंबा ही वेट करना है, और रिस्क ले सकते हैं, तो ही रुके रहिए, नहीं तो थोड़े थोड़े इसमें से एक्जिट करने की कोशिश करिए, थोड़े अभी निकालि लेकिन इसमें से मैं एक्जिट करने की ही सला दूँगा, एक्जिट करने की सला, मुंबई से अरुना मैम स्कीन पे, अरुना जी हाई, गुड अफ्टनून, अरुना मैम, क्या करते हो मुंबई में आप, सर, I am a homemaker और मैने अभी 5-6 मंस पहले इस्टॉक मार्केट में एंट से स्टॉक मार्केट में ही है, उनसे इंस्पिरेशन मिला मुझे, और उन्होंने में मुझे एक फंड मेरे ट्रेडिंग अकाउन में ट्रांसफर किया, और एक टारगेट मुझे दिया, 2030 का, कि एक अच्छी वेल्थ में कनवर्ट करो इसको, और खुद से ही सेल्फ अनलेसिस करती हूँ, मैं फंडमेंटल अनलेसिस करती हूँ, तो टारगेट दिया है 2030 का, 5-6 महीने पहले दिया है, 6-7 साल अभी इन है, यह 6 महीने कैसे गए, लर्निंग कर्व कैसा रहा, सर काफी अच्छा रहा मेरा, मैं आपके मार्केट एक्सपर्स जो है, उनके जो इन्वेस्में की अचकल? Self-study, sir, yes, थोड़ा बहुत मार्केट एक्सपर्ट के जो वीडियो होते है, वो सब अनलेसिस करती हूँ, कंपनीज के सेक्टर वाइस अनलेसिस करती हूँ, तो अरोना मायम, 2030 के अग्रेसिव टागेट जो भी सेट की हैं, आपके हस्बेंड ने उसके लिए कॉन स आपने क्या सोच के लिए था, 2030 के लिए लिए था, इसके लिए मैंने थोड़ा सा इसका कंपनी का फंडमेंटल इनालेसिस किया, तो इसके लिए यह स्टॉक चूस किया है, नहीं ठीक है, बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, बलब यह बैसिकली 2030 वाला ही है, कि रखती ह यह स्टॉक है, यह स्टॉक है, यह स्टॉक है, इन्फरा पर बैट करने के दिलिए, हाला कि यह नंबर अभी आया था, तो बुरे नहीं थे मेरे कहल से, इसके लिए ठीक है, बहुत पिट गया था एक दम से, यह रखने राएक है कि नहीं पोर्टफोलियों में, 2030 भूल जात इस बीच तो बहुत कुछ डाइनमिक्स बदलेंगे, इंडस्ट्री के, सेक्टर के, स्टॉक के, फॉर्दर टाइम बिंग अच्छा लग रहा है के लॉंग टर्म के लिए आज से रिजल्स ठीक था थे, और कंपनी का मेन फोकस आ गया है कि आने वाने दो सालों में वो नेट लगता है कि यहां से जो हमको देखने को मिलेंगे वो तकरीबन 480 तक के रहेंगे, सो 480, 490 के यह मैं शॉर्ट टर्म टागिज दे दियो, इसके आगे के भी लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, पर अभी उन टागिट के लिए आप बिल्कुल पोजिशन को होल्ड करियो लॉंग टर्म के लिए भी उल्ड करें, स्टॉप लॉस पिर भी देना जरूरी है, तो मैं बता देखने को स्टॉप लॉस आप तकरीबन जो रख सकते हैं, इस में वो साड़े 300 का रख सकते हैं, तो 350 के स्टॉप लॉस के साथ 480 से 490 के इनिशल टागिट के लिए होल्ड कर इसको, दिपाली माम अगला सवाल, एक मेरे पास IDFC है, जब प्रॉक्सिमेटी मेरे पास 1155 शेयर्स हैं, एक सो इकिस के भावव पर, IDFC तो खेर, इवेंचुली IDFC First Bank के साथ मर्ज होने जा रहा है, अब तो रेशयो भी सामने आ गया है, तो एक काम करा जाए, आस्था, IDFC के लिए मेरे खाल चाहिए IDFC First Bank का आउट्लुक जानना जादा बेतर हो जाएगा एवेंचुली मेरे लिए, और रेणुका जी का विशयद सवाल एक IDFC First Bank पे आने बाला है, रेणुका मैं आप भी अपना सवाल दाग दो, IDFC First Bank का 88, 86 रुपीज 55 पाइसा है, 156 पे ऐटी सिक्स 55 पे, आस्ता क्या विए IDFC First Bank, IDFC First Bank बहुत बढ़ी हा रेरेट हुआ, वो 95 राउंडबाउड लेवल्स पे कुछ मार्की इंवेस्टर्स चेक-इन करें, वहां से थोड़ा सा ठंडा पढ़ना चुरुआ, फिर वो QIP और सारा मामला ठंडा पड़ता ही चले जा रहा है, क्या लग रहा है IDFC First Bank, लॉंग टर्म के लिए हाद से, जिसके पास IDFC Conversion लेकर IDFC First Bank लेकर आने वाला है, यह अलोड़ी जो होल्ड कर रहा है, आउटलुक ऐसा इस बैंक का, लेकि आउटलुक अच्छा है, इस बार के नतीजे ठीक थे, लेकिन asset quality अभी improvement दिखा रहा है, तो वो एक बढ़िया positive point है, लेकिन देखा जा तो चार्च अभी कह रहे हैं कि थोड़ा सा और यह वीक हो सकता है, पर मुझे लगता है, लेकिन position को continue रखना है, stop loss चाहें तो रख सकते हैं position पे, around the level of 70, बढ़ा है 80 के हिसाब से, ल जादा सेट रहेंगे, उपर में वापस से अगर 30 लोटी तो हमें 90 से लेके 93 तक के targets देखने को मिलेंगे, initial level पे, so बने रहना है इस counter के अदर, जो stop loss दिया गया है, 70 का उसके साथ, IDFC वाले क्या करें, वो भी को stop loss लागे बैठें क्या, जी आशीश, वापस से रिपीट करें, मैं करो, IDFC वाले क्या क्या करें, वो भी को stop loss लागे बैठें क्या, IDFC की बात करें, तो मेरे जब से IDFC Limited को तो कोई दिक्कत लगती नहीं, उसमें तो आप hold ही रखें, महाँ पर क्या stop loss अगर चाहें तो लगा सकते हैं, लेकिन stop loss जो IDFC Limited के लिए अभी मुझे लग रहा है कि लगाना चाहिए, वो 103 का रहेगा, तो IDFC Limited वाले भी चाहें तो stop loss ल लंबी अवदी के लिए अच्छा है भई, IDFC First Bank, तो IDFC वालों के लिए भी कोई इशू नहीं है, IDFC बैंक जो hold कर रहे हैं, रख सकते हैं लंबी अवदी के लिए, उनके भी कोई जादा दिक्कत नहीं है, बचलते है stop loss, जो आस्ते के लिए डीप है, फिर भी लगा के रखें GSK Pharma, यह कौन सा लगा दिया रेक्ट साब, GSK Pharma दिखाईए, 111 quantity 2365, मैं कर दो 2170 के आस पास, ट्रेट कर रहा है, थोड़ा सा खरीद के नीचे, मेरे अच्छे नंबर्स पर रियाड कर रहा है, आज कल में नंबर्स आये थे, नंबर्स थोड़े से सब्डूट से थे, खेर, आस्ता, अरोडा मैम का यह अगला पिक है लंबी अवदी के लिए, कैसा है GSK Pharma, 2024 MNCs के नाम हो सकता है क्या? आज देखे, GSK Pharma के बात करें, तो यह वाला काउंटर अभी इतना अच्छा नहीं है on the basis of number, क्योंकि numbers बहुत अच्छे नहीं थे, और बॉल्यूम ग्रोथ को अगरे थोड़ी बहुत ही है, यह 1% की और बॉटम लाइन में वो रिफ्लेक्ट भी नहीं हुई है, बॉटम लाइन इतनी स्ट्रॉंग नहीं है, यानि कि profit after tax, लेकिन फार्मा सेक्टर अच्छा लगता है, ऐसा होल सेक्टर अच्छा लगता है, नतीजे अच्छे नहीं है, माम यह आपके पेशन्स का टेस्ट लेगा, क्योंकि अभी तो यह थोड़ा वीक ही लग रहा है, लॉंग टम के लिए होल्ड करिये, यह मानते वे कि थोड़ी वीकमेस और गहरा सकती है, क्योंकि मांके जब नतीजे अच्छे नहीं होते, तो थो सकते वे कि नतीजे इतने मार्केट को पसंद लेगा, तो थोड़ी वीकमेस आ सकती है, लेकिन अगर इसने आगे अच्छा अपना परफॉर्मेस दिखा है, तो वापस से तेज होके आपकी कॉस्ट प्राइस, जो की ते हिस्सों के आसपास की, वह हमें लेखने को मिलीगी हो सकता है, लेकिन फिर भी, फंडमेंटली बुरा नहीं है, होल्ड करा जा सकता है, इसको भी, दिलिब बिल्कॉर्ण, ग्लैक्रो स्मित लाइन, होफुली आपके वो लॉंग टर्म टागिट को अचीव करने में मदद करेंगे, दिपाली मैम, रेडुका मैम, अरोडा मैम, था जुड़ने के लिए, और आस था, मैं राक कर रहा था, कुछ ऐसा वालेंटाइन्स दे पिक्नी लेना मुझे आपसे, थाइंक्यू सो मज जुड़ने के लिए, और ब्यूफुली सारी गवरी सॉल्व करने के लिए, क्विक्ली छोड़ा सा ब्रेक, ब्रेक के उस पार जब ल मौग्या स्टील प्रेजान्स मजबूत स्टॉक्स अथ देए मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगा ने कहा था, कि हमारे एक जो फैसिनेशन है न, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय. SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे ख्याल से अभी ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा, और साथ सो पे याट विकम देख नियू 600, ये स्टॉक त्यार है फोर डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से और साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा, मार्किट को, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है, प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था, जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा, और 700 पे that will become the new 600, ये stock त्यार है आप 4 डिज हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से और साल का व्यू मेरा है, कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर, और यहां पर आपका risk reward favor में है, प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत का कि अभी डिए लिए सिधाले का व्यू ? मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे हैं, उनमें बहुत लोगा ने का था हमारे ऐक fascination ना सिरफ large cap के साथ, उससे हमें सर बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू ले ले वो चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है कला के बोलें कि आपने तका तो 4 डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देट साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं और यहाँ पर आपका risk reward favor में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा ब्रेक के बाहर आप सबका स्वागत है मामला बुरा नहीं है सुदर रहा है bank nifty in green इस समय mid caps almost in green पहुंचने की तैयारी में और कहां वो 530 वाला आज दिन का low nifty का 670 के आस पास almost अब 1.500 पॉइंट की recovery के साथ nifty trade करता हुआ ठीक है समीकरन बढ़ी आए और एक और इच्छी चीज़ का छोड़े जा रहा हूँ यह आरे डाक्टर साब समझधान है जा रही और as we speak three is to two का ratio है advances के favor 60% market अब हरे निशान में trade करता हुआ बढ़िया है tough day था, tough शुरुआत थी tough समीकरन थे पर अब eventually बहतर होता हुआ share बजा इस बढ़िया से positive note पर छोड़े जा रहा हूँ इस promise के साथ कि कल फिर 12 बचकर 27 मिनिट पर अपनी इसी platform इसी जगे मुलाकात होगी नमस्कार मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदाज stocks है इस समय SPI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है four digit में जाने के लिए ठीक ना अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो four digit हो जाएगा हुआ नहीं time लगेगा एक से डिर साल का view मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में plus यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहाँ था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है SPI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock त यार है 4 डिजिट में जाने के लिए अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो का 4 डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शानदार stocks हैं SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे ये स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको massively outperform करेगा market को उसे साब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है SBI का trade करने का तरीका कहा रहा है पिछले 3 साल में आप एक बार SBI का 3 साल का चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे that will become the new 600 यह स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक ना अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो कहा तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहाँ था कि हमारे एक जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें नवसकार मैं हूँ दिपाली राना आप दिख रहे है midcap mantra शुरुआत करेंगे इस वक्त की headlines के साथ कमजों शुरुआत के बाद बाजार में शौंदा रिकवरी निफ्टी निशलेस तरो से 130 संग तो बैंक निफ्टी 6500 पॉइंट सुधरा ITC, IC से बैंक, SBA ने दिया सपोर्ट midcap small cap index में भी 1.5-2% का सुधार जेफ्रेइस के बिलिश रिपोर्ट के बाद सरकारी कांपनियों में जुरुदार तेजी पॉने 2% रान इफ्टी सी पेसी इंडेक्स, बीपीसेल, हच्पीसेल, भेल और इंजी 2-5% का उचाल और विंदो फामा के तेलांगना प्लांट को लेकर USFDA के अब्जवेशन के बाद शेर में गिरावर शेर 5% उटार प्रडक्शन के प्रोटोकॉल पालर ना करने और आद ये दूरी लाब रिपोर्ट देने के आरो नतीजों वाले शेरों में आज एक्शन अच्छन अच्छन नतीजों के बाद नाल को 9% से जादों चल कर बना वाइदा का टॉप गिरनर नबी सीसी में भी 5% का उच्छा लेकिन गुचराद गैस का वेटा 19% किरने से शेर 3% नीचे पे टेम में 9% से आदे गिरावर 10 इशले स्तरों पर शेर आर्बी एक एक्शन के बाद करी 55% उड़ा स्टॉक सीन्बी सी आवाज ए खबर पर महौर बीए पी सील में 61.36 लाग स्टॉक्स में बड़ा सौधा 0.28% एक्विटी ने बगले हाश यह 4.5% उपर आप देख रहे हैं मिटकेप मंत्रा और इस अफ़ते की शुरुआत से ही मार्केट का मूड बगड़ा हुआ रहा ही है आज की बात करें तो कमजोर शुरुआत के बाद अब बाजा थोड़ा सा समनने की कोशिश कर रहा है और अब रिकावरी लेकर दिन के उपरी सरुपर मार्केट सा चुकी है और अभी भी लाल दिशान में है लेकिन अगर लोवर लेविल से कंपेर करेंगे तो एक डीसिंट रिकावरी हमने मार्केट में आते हुए देखी है फिलाल निफ्टी 59 पॉइंट नीची है लेकिन 21685 कर रहा है ट्रेट कोशिश कर रहा है 2100 को अप्रोच करने की आज के कारूबार में साथ यह अगर आप बैंक निफ्टी को देखेंगे तो दिन के लोवर लेविल से वहीं निफ्टी बैंक लगबाग 800 पॉइंट रिकावर हुआ इन फाक्ट आगर आप दिन के निशनल सोरी से कंपार करेंगे क्योंकि बैंक निफ्टी आप पॉजिटिव हो चुका है और 1500 को की बढ़ा तब देखने को मुल रही है एक चुदह पॉसन से जादा की मजबूत लेकिन बढ़ने किरने वाले स्टॉक्स की संखे आपके सामने लेकर आते हैं जहां पर आज के कारूबार में जो स्टॉक्स बढ़कर कारोबार कर gwारें वह 1351 हैं गिरने वाले स्टॉक्स की संख्या 800 की हक्तर है तो आप package की जो breath है हो positive दिखाई दे रही है कुइक लेकर एक से देड़ परसंग के मजबूती दिखा रहे हैं बाके सभी मार्केट में थोड़ा दबाव देखने को मिल रहा है एक बार दिखाते हैं अमेरिका के कैसे हो सकता है आज के कारोबार में क्या स्ट्राटेजी अपकी इंडेक्स पर होनी चाहिए प्रभुदास लीलादर के शिल्पराउथ हमासात मौजूद हैं उनसे भी बातचीत करेंगे लेकिन फटावट से पहले लेकर आते हैं बाजार की बड़ी बात है आपके लिए कि फ्लैट कारोबार कर रहा है निशलेसरों से सुधार के बाद सरकारी मिटकेप स्मॉल कैप के अलावा अगर आप देखेंगे तो जो सरकारी स्टॉक से वहां पर रिबाउंड देखने को मिला इसलिए पब्लिक सेक्टर इंडेक्स है वह अल्मोस पॉने 2% उपर आ चुका है PSU Insurance Companies में रिकावरी हमने आते ही है All In Gas Shine कर रहा है आज Energy Stocks चल रहे है और Translations में भी खरदारी का मून बना हुआ है गिरावट अगर कहीं है तो वह है Defensive में IT फार्मा दोरों ही इंडेक्स कमजोर है आज के सेशन में और दोरों ही इंडेक्स में डेट 2% तक की कमजोरी आज़ कर बंद होने था इंडेक्स के अगर हम लोग बात करेंगे तो हमने टाइम एन अगें देखा है कि 21600 से लेकि 21500 के बीच में मल्टीपल टाइम हमने सपोर्ट देखा है जहां पर हमने आज भी यह लगस को रस्पेक्ट देता हुए देखा है और निफ्टी वापस आपस आप देखेंगे तो 2750-800 की तरफ एक मूव ले रहा है तो जब यह 21800 की तरफ आप एक बार बुक कर सकते हैं कि रींज बहुत टाइटली इंटेक्ट है 21500 से लेकि 21800 के बीच वहीं पर बैंक निफ्टी की बात करेंगे तो बैंक निफ्टी जब तक होल कर रहा है दिस 45,000 मुझे लगता है यहां पर अपसाइट बहुत स्ट्रॉंग है यहां पर 46,500 से 47,000 के लेवल सबको आने वाले दिनों में दिखेगा को स्टॉक स्टॉक स्पेसिक ट्रेट आरिंटिफाई किये हैं क्या आपने शिल्पा जी बिल्कुल मेरे पास अभी एक बाय है और एक सेल है जो बाय है वो मुझे पी एल में लग रहा है पिरामल यहां पर बहुत स्टॉंग है इसको प्रभुदा स्लीला धर में भी आज हमने इसको रेकमेंड के हैं सिंग लेवल्स पे मुझे लगता है यहां पर आपको टागेट सौफ टूवर्स 900 से लेके 930 आपको बहुत क्ली देखते हो है मिलेगा आप यहां पर स्टॉप्लस 865 का मेंटिंग कर सकता है मुझे दाउंसाइड लेवल्स टुवर्स 2500 ट्रेट करते हो मिलेगा पीएस्टॉप्स के साथ जो आज के कारूबार में रिबाउंड करते हों दिखाई दे रहे हैं दो दन की भारी गिरावट के बाद उसमें सरकारी शॉरन्स कंपनी और दिखाते हैं जी एश ली चार परसन टॉपर है वैसे जारए शाड़ीयश्यचे की सड़ा इशोरंस टॉपर नूरे आज के इंटल्ट, पर दिखने को मिल रही है और गाइंग उसमें गाब्रियल पांच परसंट उपर टॉट्ब्रस ओपर है इग्राशी मोटर्स में तीन परसंट का उचाल प्रिकॉल भी चार परसंट की तेजी के साथ कर रहा है ट्रेड आज के सेशन में फार्म में गिरावाट ग्लेंग्वाट साथ 5 परसंट लोड़का हुआ है स्पार्क तीन परसंट नीचे है मैक्स हेल्थ कर साथ 3 परसंट नीचे है और बिंदो फार्मा तो नेगटिव निउस प्लोग की वज़ा से मूट बिगड़ा हुआ है साथ 3 परसंट नीचे ये भी है आईटी में गिरावाट L&T Tech Services 5 परसं दे रही है लेकिन अब बात करेंगे अर्निक्स की तीसरी तिमाही में पारस डिफरेंस के नंबर्स आए है सालाना अधार पर कंपनी के मुनाफे में 32 परसंट और एबिटा में 13 परसंट का दबाव दिखा है मार्जन भी 4 परसंट घटकर 19 परसंट आए है हाला कि आय में 5 प अधाले भी मेंटेन किया है कि मार्जन आपके स्ट्रॉंगर साइट पर रहेंगे लेकिन जो यह प्रेशर देखा है उसके पीछे के कारण क्या है और 25 यानि अगले एक साल का एक आउटलूक लेकर चले तो किस ट्राजेक्टरी में मार्जन्स आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं नमस्कार दीपाली जी और यू गुड़ आफ्रिनून जो मार्जन्स में आपको दबाव दिखाए देरा यह मोमेंटरी है पहले बात तो अंगलों को ना कंपनी एक क्वार्टर टू कॉर्टर कंपनी नहीं है उसको एक यरली पाटर्न पर देखना जरूरी है उसकी प्रोज प्रोजेक्स ज्यादा एक्जीक्यूट है यह पर्टिक्लर पॉर्टर में उसके कंपरेजन में डिफेंस इंजिनेरिंग में थोड़े मार्जन्स कम रहते हैं इसलिए आप तो थोड़ी उसका इंपक्ट धर नतर आएगा दूसरा हमारी जो सब्सेडरी है उसमें बहुत सार आरेंडी एक्टिविटीज चल रहे हैं एंड उसके रेविन्यू अभी तक चालो नहीं हुए तो वह एक लॉस के तरपर अपको दिखाई देगा पूरे बैलेंशिट के ओपर जो अगले फिनेंशल यहर में वह भी फिलेजन आउट हो जाएगा लेकिन क्वाटर फोर में य एक चीज़ और समझना चाहेंगे आपके भी existing order book कहां stand करती है Y24 आप कहां close करेंगे with regards to order book और साथ ही drone orders को लेकर क्या outlook रहेगा आपका कितने orders pipeline में हैं क्या expect कर रहे हैं order book काफी strong है it is in excess of 620 करोण के उपर order book है and उससे और ज्यादा encouraging यह बात है कि जो हमारे opportunity size है वो order book के 3 to 3.5 x चल रही which is very very good for the industry हमारे industry में अगर आप Indian manufacturer हो तो आपके लिए orders और opportunities की कभी कम तरता नहीं होगी है आज से 5 से 10 साल तक हम लोग को visibility ऐसी लग रही ड्रोन का अगर एक देखने जाए तो वह पारस का जो एगरी कल्चर ड्रोन में जो पर बहुत जादा फोकस करेंगा आगे चलके और उसके साथ में वहां पर opportunity जो है वह बहुत ही उन्दा आप देखोगे तो इस एक्सेस ऑफ थाउसंद्स और थाउसंद्स ऑफ ड्रोन्स पर कंपनी मैं बोड़ रहा हूं कि जितने आठ दस कंपनिया है अगरिकल्चर ड्रोन में वहां पर हर एक कंपनी को इतना बिजनेस आने की संभाव ना है कि वो शायद वो कंपनिया हैंडल नहीं कर बाएं इतना बिजनेस है ओके आचाए ड्रोन बिजनेस को लेकर आपने पहले भी मैंटेन क्या था कि अभी फिलल आप अगर ओर्डर बुक देखेंगे तो ऑप्टिक्स और अप्रॉनिक सिस्टम्स में 50 परसेंट और इसमें स्पेस का अभी योगदान कम है बिकॉस डियार्डियो आज के तारिक में बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग है और यहार्डियो सबसे ज्यादा और बुक अगले साल में अगर देखना जाऊं तो शायद स्पेस प्रोग्राम सुझाट डॉमिनेटिंग और जायसे स्पेस प्रोग्रामस एक बार उनका मोमेंटम मिल जाता है आपने देखा होगा चंदरायन 3 या फिर आदित करिये साम सब में फारस का कोई ने योगदान है आगे च इसके चलते वो पर्टिकलर प्रोग्राम में आप्टिक्स और अप्ट्रानिक सिस्टम्स जो भी लगेंगे उसमें पारस बहुत एक अहम भूनिताय निभाईगी तो स्पेस प्रोग्राम काफी अप्टेक पे नजर आ रहे हैं मुझे और बहुत स्ट्रॉंग चलता है तो दोन स्टॉक देखेंगे तो इस साल की शुरुवात में याने एक साल पहले साड़े चार सु पोने पांसो के आसपास होता था साड़े आट सो तक गया अभी साथ वीकी सपर ट्रेट करते हुए दिखाई दे रहा है और फ्लैट का रोबार करते हुए आज के सेशन में रुक्रें स्टील प्रेशन्स मजबूत स्टॉक्स अधिए चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेंगा और साथ सो पे लिए बिकम देन दूशन यह स्टॉक तब दिखाने के लिए ठी अलाकि बोलें कि आपने तो फो डिजित हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझ लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका र मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा नहीं का था कि हमारे एक जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़र बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विल बिकम दाने जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो का तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उसे साथ से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका रिस्क रिवर्ड फेवर में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का view मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से म में आपका पैसा सेफ है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा सेफ है आप देख रहे हैं मिटका पंत्रा और अब बाद किसाना दोलिंकी किसान अंदोलनकाज दूसरा दिन है आज एक बाद फिर किसान दिल्ली कूच का प्रयास करेंगे जिसे रोकनी के लिए दिल्ली पूली से अक्शन मोड में नजर आ रही है सिंदू बॉर्डर को चापनी में तब्दिल कर दिया गया है वहीं टिक्री बॉर्डर पर भी सुरक्षा के पुक्त इंतिजाम किये गए हैं बॉर्डर को पूरी तरीके से सील कर दे गया है के विले एक आदमी के आने के लिए जगा बचाई गई है सिंदू बॉर्डर पर इस वक्त हमारे समद्यातर रोहन सिंद रोहन के पास चलते रोहन बताईए क्या हालात है फिलाल सिंदू बॉर्डर के पुलिस के वो देखने को मिलेंगे राइट कंट्रोल वेहिकल्स यहां पे देखने को मिलेगा इसके अलावा रैपिड अक्शन फोर्च है वो यहां पे काफी तयार है जो कैंप्स बनाए गये हैं पुलिस के अलग जगहों पर अगर किसी तरह की कोई घटना है वो होती है तो उसे किस तरीके से रोका जा सके जो में एक्शन है वो आपको शंभू बॉर्डर पर दिखेगा लेकिन यहां पे भी अगर आप देखें तो कोशिश की जा रही है कि किसी तरह की कोई ऐसी घटना नहों पाए हलाकि जो किसानों के मुखे मांगे हैं चाहे वो MSP को लेके हो या फिर अगर जुकर्ज मात्फी को लेके हो उस पर बातचीत चल रही है बातचीत के 30 पह नाम तक लड़ जाती है वो देखना होगा लेकिन फिलहाल के जो यहां पर आप हालात है वो ये है कि एहतियातन जो पुलिस है वो कोशिश कर रही है कि किसी भी तरह की कोई ऐसी घटना ना हो बीच-बीच में आपको ड्रोन से भी निगरानी होते वे नजर आएगी कोशिश की जा रही है कि चाहे दिली से बाहर जाने वाले लोग हो या दिली से अंदर जाने वाले लोग हो उसको लेकर काफी नियंत्रण किया जा और लेकिन इसकी वज़े चे ट्राफिक एडवाइजरी है वह भी जानी कि कि कई जगों पे आपको लंबी कई किलोमीटर लंबी लाइने देखें को मिलेगी ट्राफिक जैम की सिती देखें को मिलेगी और पुलिस तयार है कि अगर किसी तरह की कोई ऐसी घटना होती है करीब पाँच हजार जवान तैनात है अगर इन सभी बॉर्डर्स को मिला दिया ज जा रहे हैं कि शुक्रिया आपका रोहन यह पूरी अपडेट बताने के लिए तो यह सिंग बॉर्डर के हालात फिलहाल पूरी सतर्क पुलीस फोर्स वहां पर दिखाई दे रही है लेकिन आगे पड़ेंगे लेकर आते ख्लान मावन का अपडेट आड़ी पे कैपिल के बि देखेंगे तो लीड कर रहे हैं ब्रिजिश 9% प्लस के रिटर्न के साथ अमेचिट का पूटफोली 2% के रिटर्न दे रहा है रुपक टे का पूटफोली नेगटिव 7.56% के रिटर्न कर रहा है यह रहा अपडेट इसे के साथ मिटकाफ आंतरा में इतना है ब्रिक उस पार मैं रिसेंटली एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्ट करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विल बिकम दा नियो 600 यह स्टॉक त्यार है फोर डिजिट में जाने के अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से दिर साल का विव मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझ लग रहा है कि अभी मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विल बिकम दाने जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो का तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उसे साथ से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका रिस्क रिवर्ड फेवर में प्लस यहाँ पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है सिरफ large cap के साथ उससे हमें सब्सक्राब बाहर निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SPI का trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह stock तो यार है आप 4 डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो 4 डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का view मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को उस हिसाब से मु as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए. broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका कहा रहा है पिछले 3 साल में. आप एक बार SBI का 3 साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में. मेरे खहाल से अब ये स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विल बिकम दे नियू 600 ये स्टॉक त्यार है. नवस्कार स्वागत है आपका Know Your Company में और आज हम बातचीत करेंगे Senko Gold के C और MD सुवांकर Sen से लेगिन सब से पहले इस वक्त की Dynes. कमजोर शुरुवात के बाद बाद बादर में शानदा रिकवरी, निफ्टी निचलेस तरों से 130 तो बैंक निफ्टी 500 पॉइंट से ज्यादा सुद्रा, ITC, ICC, SBI निदिया सारा, Mid-Cab, Small-Cab इंडेक्स में भी डेल से 2% की रिकवरी. जेफरीज की बुलिश रिपोर्ट के बाद सरकारी कमप्टियों में जोरदार तेजी, पहुरे 2% चला निफ्टी, CPSC इंडेक्स, BPCL, HPCL, BHEL और ONGC में 2-5% का उचाल. अरविंदो फार्मा के तिलंगाना प्लांट को लेकर USFDA के आब्जर्वेशन के बाद शेयर में जोरदार गिरावाट, शेयर 5% टूटा, प्रोड़क्शन के प्रोड़कॉल पाले न करने और आधिय धूरी लैब रिपोर्ट देने का रोप. नतीजों वाले शेयर में आधे एक्शन, अच्छे नतीजों के बाद, NEL को 9% से ज़्यादा उचल कर बना वाइदा का टॉप गेनर, NBCC में भी 5% का उच्छा, लेकिन गुजराद गैस का एबिटा 19% गिरने से शेयर 3% नीचे. पेटियम में भी अच्छी खासी गिरावट, 9 इचले स्थरों पर शेयर, आरभी एक एक्शन गवाद करीब 55% टूट चुका है शेयर. अब आज की खबर पर मुहर, BPCL में 61,36,000 शेयर में बड़ा साओधा, 0.28% एक्विटी ने बदले हाथ, शेयर साले 4% उपर. मार्केट चेक लेने के लिए जमाइसाद अरुन कुमार मंत्री हैं, उनसे हम लोग बाचीत करेंगे, मार्केट में क्या इस समय तस्वीर है कि बैंक डिफ्टी ग्रीन में है, और मिट कैप मातर 30-40 पॉइंट ही रेड में बचा है. एडवांस एकलाइन में अभी एडवांस तेजी से बढ़ रहा हैं, लेकिन एक के सामने तीन कह सकते हैं, अब दो के सामने तीन के, अगर दो शेयर गिरने वाले हैं, तो तीन शेयर बढ़ने वाले हैं, तेरा चालिस साथ सो सतासी का रेशियो बैठ रहा है यहाँ पे, और एक मजबूत रिकवरी आप कह सकते हैं, खास तर पे पी-ए-स-ई-उ शेयर में, आप अच्छी-खासी तेजी यहाँ पे देख रहे हैं, अरूर जी, क्या लग रहा है, निफ्टी में जो रिकवरी आई है, क्या यह लॉंग करने का एक मौका दे रही हैं आपको? अगर आप्टर निजाची, अगर निफ्टी की बात है, अगर कपल आउट डेस की बात करें, तो 45,000 जब तक यह बैंक निफ्टी होल्ड कर रहा है, मुझे लगा है, वहाँसे हो एक रिकवरी दिखने को मिल सकती है, तो दोनों इंडाइसे वाय औंडिपस हैं, मुझे लग रिफ्टी ज़ादा आउट परफोरम कर सकते हैं, बैंक निफ्टी ज़ादा आओट परफोरम कर सकता हैं, आज पिसचे शेरस बात, 192-194 तक जा सकता है 175 के स्टॉप्रों साथ इसको भाई कर सकते हैं ओंजिसी अगिन ज्यादा इसमें गिरावट देखने को नहीं मिली इसलिए यह बड़ा स्टॉंग स्टॉक है 261 के स्टॉप्रों साथ ओंजिसी को भाई करके चल सकते हैं 282 का अपर में टागट रहे इसमें बाई करके चल सकते हैं यहां पर कुछ स्टॉक अच्छी तेजी दिखा रहे हैं लेकिन कुछ में अभी दबाव है आज आईटी शेर्स प्रेशर में युएस की वज़े से हो सकता है को फोर्ज 6474 को फोर्ज साड़े तीन परसंट नीचे क्या प्रेट जाएगा शाम तक यह अभी स्टॉक्चर तो डिफरेंटी पॉजिटिव है अभी मीडियम टम स्टॉक्चर नेगिटिव नहीं है पर डिफरेंटी आज एक बड़ा कट देखने को मिल रहा है मुझे लग रहा है एक से दो और प्रेशर जरूर रह सकता है इस टॉक में और निचे में 6300 के आसपास एक बड़ा अगला सपोर्ट नजर आ रहा है तो अगर आईटी स्टॉक्स में बाई करना है तो प्रेंट लाइन ज्यादा बैटा रहा है मुझे लग रहा है ओर अगर हुझे टी को भी करना चाहिए आट प्सक्रमा में को रिपोर्ट को इसके मम बै। कवैसे बाई प्रेंग अभी भी भी साहड़े 3% नीचे है नौसेड़ रहें है क्या लेवलव स्यंहें जहां पर कोई ट्रीड बन सकता है तो बीकनेस डिफरेटली है, यह जाता है नजर आ रहा है, तो मुझे लग रहा है, सेल ओन राइस की स्ट्राटीजी रखें, ओर रॉल्यूम्स काफी है अगर आज चार दिन की भी बात करें, ट्रेंड के साथ वॉल्यूम्स भी नजर आ रहा है, तो एक हजार वीस, एक हजार इसके असपस एक रेजिस्टेंस है, तो वहां पर आता है, तो शॉट करके चल सकते हैं, और राल बाई की सला तो नहीं है, नीचे में जो टार्गेश नजर आ रहे है, नौसो पचास, नौसो साथ, मुझे लग रहे साड़े नौसो तक एक बार स्टॉक जाना चाहिए, ओके हाई टिकेट साइस का स्टॉक है, लेकिन रिजल्ट के बाद री रेटिंग जिसी सिचुएशन दिख रही है, क्या लग रहा है, इसमें अभी भी तेजी बाकी है क्या, इसमें 28,000 तक मुझे लग रहा है, जो कि हाईस से अगर बढ़ बढ़ा चार्ट देखते हैं, तो 28,000 28,000 तक मुझे लग रहा है, इस टॉक जाता हूँ अभी नज़र आ रहा है, यह एक स्टॉक है जो निफ्टी में जिसमें बड़ा ओट पर्फरमिस नज़र आ रहा है और अपने आल टाइम हाइस के पास है, तो मुझे लग रहा है 28,000 तक इस टॉक जाना चाहिए, जिनके प बातचीत करने के लिए है, अब आज बातचीत करेंगे हम लोग सेंको गोल्ड के बारे में, कंपनी ने अपनी तीसी तमाए के नतीजे पेस के आमदनी करीब 22-23 परसंट उच्छाल देखने हो के मिला है, और मुनाफ़ा भी 7 परसंट से ज्यादा बढ़ा है, कंपनी का सेंस्टोर सेल्स, ग्रोथ कैसी है, मार्जिन किस तरह के इस पर बातचीत करेंगे हमाय साथ कंपनी के, MDN CEO सुवांकर सेंज जी है, सुवांकर जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका CNBC आवाज पर, थैंक यू, थैंक यू सर, नंबर तो अच्छे आपने पेश किये, सर ब सारे वेडिंग्स पॉर्टर्थी में थे, हम लोग बोल रहे थे कि around 35 lakhs wedding for the whole water, so उसे साथ से दिमाद अच्छा था, फिर डिसेंबर के एंड से थोरा demand फिका पर गया था, because weddings खतम हो गये थे, घोल का price भी बहुत जंप ले लिया था, अभी January में जब wedding season, first week के बाद, चालू होना चालू हो गया, तो we have seen that the demand coming back, उसके साथ साथ आज जैसे 14 February है, Valentine's Day, तो उस एक occasion रहता है, हर एक brands, हर एक jewelry companies, offers run करते हैं, क्योंकि gifting is a very big segment, diamond jewelry का, अगर आप देखे, यह जो हम लोग का growth आया है, we have grown by almost 26%, 9 months, year on year, अगर देखा जाए, which is a substantial growth, और उसका लिए जो बहुत सारी levers है, जो hall marking mandatory किया गया है, where I think organized segment देख रहा है, कि against the unorganized segment, एक response आ रहा है, customers का interest आ रहा है, और उनका पुराने जो old gold है, वो भी आके exchange कर रहा है, so वो जैसे एक lever of growth है, second lever of growth हम लोग जो grow कर रहे हैं, हम लोग का जो stores है, वो या तो company on company operated है, या franchise है, now इस साल में हम लोग 19 stores open किया, उसमें से चार franchise ही रहा, 15 company on company operated रहा, उसमें से बहुत सारे stores है, जो टायर 2, 3, 4 cities में है, तो यह जो अपना भारत का जो growth हो रहा है, वो growth के साथ भी, हम लोग as a jewelry industry grow कर रहे है, यह है second reason, और यह जो growth रहा है, यह 9% growth आपका volume terms गोल में रहा है, और about 27% growth आपका diamond jewelry में रहा है, तो diamond jewelry का growth का कारण क्या है, कि gold का price बढ़ने के लिए diamond jewelry होलमा आता है, और वो 14 karat और 18 karat purity में आता है, लोगों के लिए वो खरीदना थोड़ा easy हो जाता है, purchasing करना, उसका affordable budget में आ जाता है, तो उस हिसाब से people are buying diamond jewelry, तो total studied ratio में, अपना 11.8% diamond jewelry है, और आप जैसे बोल रहे थे कि maximum gold jewelry होता है, but still there is a higher growth in diamond jewelry, so यह सारा चीज मिलके, we are seeing the growth, अपना in terms of back में, we have grown by about 10 to 12% and उस हिसाब से यह quarter में, we are estimating कि 26% growth हो गया, सारा 9 months तक, तो overall year में, we should be above 20% in terms of growth, diamond आपने कहते हैं, 23% की growth बता ही ना आपने ज़र, 27% 27% volume term, but first half में, तो इससे भी ज़्यादा थी, first half इसी, मगर क्या होता है कि quarter 3 में last year भी अच्छा खासा growth हुआ, इसलिए overall percentage terms है, आपको दिखेगा कि 27% growth है, but last year first half में उस हिसाब से कम growth था, so 27% in terms of volume, and 40% in terms of value, तो value में देखेंगे तो आपको और 10-12% ज़्यादा दिखेगा, ओके, अज़र गोल महगा होने से कम लोग खरीते हैं, क्या, यह consumer behavior है, कि suddenly अगर गोल का price jump हो जाता है, तो consumers wait करते हैं, कि is this the, मतलब यह price क्या गिर जाएगा, यह क्या short term के लिए बढ़ा, और फिर नीचे आ जाएगा, यह price में रह जाएगा, फिर कुछ दिन जब यह price में रह जाता है, तो consumers फिर आके खरीदना चालू कर देता है, कि चलो अगर price और future में बढ़ जाए, let us buy, तो यह consumer का behavior रहता है. जनरली तो हमको लोग बताते हैं, Jewelers लोग कि जब gold भेंगा हो, तो और विक्री बढ़ जाती है, लोग डर जाते हैं, अभी खरीद तो नहीं और भेंगा हो जाएगा, और जब गिरता है, लोग इंजार करता है, भी पता नहीं कहां तक गिरेगा, यह trend बदल गया, क्या? यह trend, पैनिक में बाइंग होता है, इमीडेटल नहीं आता है, वो पैनिक में बाइंग आता है, जब gold 7-10 दिन यह प्राइस में रूप जाता है, वोग जयों कि लोग का जैसे fall जब होता है, तो इमीडेटली पल 7-10 दिन रूप जाएगा, क्यों नीचे तक लोग सब महीने में कितना गोल्ड आपने बेचा वॉल्यूम में अगर देखा जाए तो इन टरम्स ऑफ टनेज हम लोग का लास्ट यर सारा साल में अरांड 6,000 kg का गोल्ड हम लोग बेचे हैं और इस साल हम लोग अलमोस्ट का यह जो ग्रोथ रहा इसमें से 17 परसेंट वैल्यू में और जीज का गोल्ड हम लोग बेचे हैं तो मतलब यह कि इस बार क्यू फोर में और ज्यादा बेचेंगा पिछले साल को बीट करेंगे 6,000 से ज्यादा पिछले साल को तो पूरे बहुत बीट करना ही है इसलिए वी आर एक्सपेक्टिंग आ ओवराल ग्रोथ और यर अन यर अर 23 पर इसा माना जाता है कि रिटेल का जो बिजनेस है वो स्टोर डिपेंडेंट हो जितने ज्यादा स्टोर आप खोलेंगे उतने ज्यादा होंगे और खासतर पर जूल्री में बहुत दूर लेने नहीं जाता है विसिनिटी में ही चाहता है चुकि वैल्यूबल चीज है अबूने में भी एक स्टोर फोले हाइँ नमबर ऑफ टोर नें में साउथ और वेस्केंज लोग अपना ओल एक्स्चेंज करके खूरीब रहे है तो उसे साब से we have been able to see a good growth in sales stores. परश्चिम में और दक्षिन में गोल्ड के प्रती प्यार लोगों का बहुत ज़्यादा होता है. और आप उधर कह रहें कि हम कम रखेंगे, हम एस्ट में ज़्यादा करेंगे, ऐसा क्यों? क्योंकि अपना असी साल का जो हेरिटेज है, लेगसी है, वो तो एस्ट से ही है. तो क्या होता है ना, गोल में ट्रस्ट एक बहुत इंपोर्टेंट प्ले करता है. बिकॉस वी हाव बीन देर फोर सो मेनी यर्स इंप वहां लोग का स्ट्रेंथ है, विश्वास है, तो लोगों को वहां पे खरीदने में कमफर्ट जादा है. पस्चीम और साउथ में तो देरा लोकल प्लेर्स जो बहुत दिन से वहां पे है. So, उन लोग के लिए, you know, it is already a strong market. For us, हम लोग को वह ट्रस्ट ओर पीरिद आफ ताइम बिल्ट करना परेगा. And then we will start, you know, focusing and performing in the same way. आज तो काफी विक्री हो रही होगी, सर्व वलेंटाइन डे में लोग गिफ्ट करेंगा. आप बता ना, बहुत गिफ्ट करना है आज कल लोग, टाइमंड होगे रहा है. आज ये तो लास्त साथ-दस दिन में वीक्री ने भी, अब लोग बोले की, not only young generation, but even middle-aged people, कुछ life में excitement, प्यार लाने के लिए, couples आ रहे हैं, कुछ diamond jewelry खरीद रहे है, gold jewelry खरीद रहे है, और आज के दिन तो gold का price भी कल से आज थोड़ा मतलब नीचे आ गया, there has been a correction in terms of gold pricing, तो वो भी हम लोग के लिए एक benefit रहेगा, so people will be able to buy something. अजय आजय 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 एक चीज़ बताईए, जो आपका जादा तर बिक्रा उसमें, जूल्री पार्ट जादा होगा मेरे ख्याल में, मेकिंचर्ज रहा बहुँच जादा होगा, या फिर लोग investment के लिया से brick खरीद ले या बार खरीद ले, वो किया अभी भी जूल्री पे जादा होगा इन्वेस्मेंट के तोर पे जो बार्ट एंड कोईन होते हैं, उसका शेर दो-तीन परसेंट ही होता है, और वो यूजवली आपका कोई festive season में अक्षरतित्य आ हुआ या धंतिरस्वा उस तेम पे लोग कुछ खरीदें, बट जादा तर आपका जूल्री होता है, अचा अभी शादियों season आपने खतम होगा अभी तो दुबारा शुरू होने वाला होगा? अभी दुबारा शुरू अरडी हो चुका है और आपका middle of March तक ये शादिका season रहेगा, कितनी शादियों होने वाली इस समय इस बार इस समय तो देखिए वो 35 lakhs का figure जो एक association ने डेक्लेर किये थे तो वो उसमें जादा तर आपका quarter 3 मतलब November, December में था तो उसी का एक continuation चाहरा है बट quarter 4 में comparatively lesser number of शादिज रहेंगे आजा इस बार तुफेतों भी यहां से लेके June, July तक, August तक, ठंड़ जाए अगसी, September मतलब अभी next financial year में वही मैं बोल रहा था कि next financial year में पहले six months में उतना शादी नहीं है, फिर वो November से शादी चालू होगा, तो इसके पहले में भी एक धंतरस है, उसके पहले आपका अक्ष पहले में रिटेल को चलाना पर जाए है, उसके जब हम लोग एक्सपैंड कर रहे हैं, और स्पेशली डिसेंबर में गोल का प्राइस जब जांप ले लिया, तो हम लोग को offers, discount इस हिसाब से थोरा customer को attract करने के लिए देना पर रहा है, और उसके साथ-साथ यह जो 19 स्टोर्स फुल नए खुले, तो कुछ हो investment है, in terms of manpower, marketing, यह सारा चीज़ भी हम लोग कर रहे हैं, क्यूंकि we believe that India का next 10-15 साल is a growth trajectory, तो as a organized brand, अपने को profit भी देखना परेगा और investment भी करना परेगा for the future, तो इस हिसाब से we are trying to keep a balance. इस quarter में, current quarter में और कितने store खोल रहे हैं आप? यह current quarter अभी तो already almost 45 days हो गया है, और 45 days बाकी है, तो हम लोग को 2-3 stores pipeline में हैं, पोशिश रहेगा कि यह quarter में खोले या तो next financial year में उसको कर ले, और next financial year में फिर तो का अच्छा से 20 stores open का planning है. अगले साल कितने कम क्यों, एक दो, ऐसा क्यों और अगले साल कितने खोलेंगे? जब आपका year end होता है, तो बहुत सारी stores तो pipeline में रहता है, हम लोग उसका planning करते हैं, फिर हम लोग को मालूम है कि 10th of May अक्षय तित्या है, तो ऐसा time पे खोले, ताकि अच्छा सुवंकर सर यह बताई, चलिए 5 साल का view लेता है, चुकि यह gold ओलो रोज खरीते ज़रोगे, ल जब आपका year end होता है, तो अबर एफ़र्ट यही रहेगा कि नम्मर ऑफ स्टोर्स 20-25 साल में खोलते जाए, बेस्ट अन दे सिच्वेशन और अपना जो ग्रोथ है, वो भी 18-20 परसेंट ग्रोथ year-on-year होता जाए, यह हम लोग का target है, इच्छा है, उस planning से ही हम लोग को आगे बढ़ना है, आज के दिन हम लोग already 158 stores है, so in the coming 5 years, we should be close to 250 stores, और उस हिसाब से 18-20% from a turnover, इस साल हम लोग जो supposed 5000 करोर क्रोथ करेंगे, उसमें ग्रोथ करते जाएंगे तो 5 साल में एक target में पहुंचाएंगे, इस इस आउर थिंकिंग, हर साल 20-25 इस पिछले क्वाटर मे आपने 19 खोले, और साल वर में 20-25? पिछले क्वाटर में नहीं खोले सर, पूरा पूरे नौ महीने में? 9 मूंस, 9 मूंस, इसलिए आप करेंगे इस क्वाटर में 3-4 और खोलेंगे तो 25 हो जाएंगे? येस, close to 25 हो जाएंगे. ओके सुबर सर, बहुत बहुत शुक्रिया जु होने के लिए है. तो सेंको गोल्डिस की रिसेंट लिस्टिंग है, बहुत तुरानी नहीं है, साल दू साल पर लिस्टिंग है, और स्टॉक त अच्छा प्रदरशन भी किया है, और नतीजे भी बेटर देखने को बिले, 4% आज भी उपर है, 877 रुपए 90 पेसे मोंग्या स्टील प्रेजांस मजबूत स्टॉक्स अच्छ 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 ते लिए रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने का था कि हमारी जो फैसिनेशन है, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमे इस बेका तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे कहाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा, और साथ सो पे डाट विकम दा नियू सिक्स हंड़, ये स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में ज बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका रिस्क रिवर्ड फेवर में, प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है, as a deposit, ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है. मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना, सिरफ लाज कैप के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक से इस समय. टाइम लगेगा, एक से डिर साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में है, प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा, और 700 पे that will become the new 600, ये stock थे यार है फोर डिज हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से डिर साल का view मेरा है, कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस हिसाब से मुझे रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर, और यहाँ पर आपका risk reward favor में, प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है at the end of the day, जैसे और महिंदर महिंदर ने काफी अच्छे नतीजे पेश के बादार कि जो expectations थी उससे better, मुनाफ़ा 5,000 करोल के असपसा आया, 2454 करोल आया, 2353 करोल का अनुमान लगाया गया था, उससे better number है, और जो absolute में आप देखिए तो 1500 से बढ़के 2454 करोल हो गया, तो profit काफी बढ़ गया revenues में आप देखिए 2653 से बढ़कर 25,622 करोल का आया है, यहां पर भी काफी बढ़िया और margin भी इंप्रूब वा, 12.6% का expectation था, 14% का EBITDA बढ़ जी राया है, तो numbers और आल काफी बहता दिख रहे हैं यहां पर, और ऐसा लग रहा है कि sales और जो figures आ रहे थे, वो हो गया, और detail मे करेंगे, तो हम लोग देखेंगे इसमें, लेकिन प्राइब फस्ता ही लग रहे हैं कि number काफी बढ़िया है, अब चलते मार्केट के चेक लेते हैं विरेन जी से, विरेन जी जुड़ गया है, विरेन जी, आज तो recovery का महौल दिख रहा है, बिलकुल निरा जी देखें, 24.800 on Nifty Bank, 24.844 Nifty Bank का intraday low है, और exactly 21.518, जब तक इसके उपर रहे हैं, हमें buy on dip करना है, इस रेंज के, जो put writers थे निरा जी, जो उनके stairs थे, जो PCR float कर रही थी, चाहिए वो 2500 हो, चाहिए वो 24.800 पर हो, चाहिए वो 45.000 पर, वो indicate कि यही कर रही थी, कि यहां का dip buy करना चाहिए वैसे निरा जी मैंने अभी अभी अपना दोबजे का note लिखा है, उसमें मैंने यही कहा है, कि अगर वो trade आपने ले लिया, 100 point Nifty पे मिल गए, 700 point और bank Nifty पे करीब 700 point मिल गए, तो as of now, मैं अपने उस trade को लेके निकलना चाहूँगा, और कोई भी trade ऊपर निरखना Nifty में 21,680 से लेके 740 के बीच में 2 averages float कर रहे हैं 10 और 20, तो मैं उसका रिस्क नहीं लूँगा, अच्छा profit मिल गया है, अब फ़रा stock से focus करेंगे, कल नई पारी खेलेंगे निरेजी, कल नई पारी खेलेंगे, stock पे focus करेंगे और Nifty इसमें 50-60 point ही, पच्चा है, मेरा bet यह कि आज ये ग्रीन में बंद होगा, देखते हैं साड़े तीन बजे क्या होता है, एक छोटा सा ब्रेक ले दे, और ब्रेक के बाद आप अनुज और विरेन के साथ देखिए कमाई का अड़ा मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे कहाल से अब यह स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे, that will become the new 600, यह स्टॉक यार है आप 4 डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तो का तो 4 डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से डिर साल का व्यू मेरा है, कि उसमें यह आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस कि SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब यह stock 700 cross करेगा और 700 पे that will become the new 600, यह stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए, ठीक ना, अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तका तक फोर डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से दिर साल का view मेरा है, कि उसमें यह आपको massively outperform करेगा market को, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में, प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था, जहाँ पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों नहीं का था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का trade करने का तरीका क्या रहा है, पिछले 3 साल में, आप एक बार SBI का 3 साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे कहाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600, ये stock थे यार है फोर डिजिट में ज कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे है आपर और यहां पर आपका risk reward favor में, प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका प प्रफॉर्म करें से सब्सक्राइब जाए रहे हैं पिन रिखने की अभी लिख लिख लेशाए अभी लिख लिख लेशाए कि हमारे जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू लेए, वो चार्ट अगर देख लेए, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ यह है कमाई काड़ा, CNPC आवाज मुथिराल वोस्वास स्टूडियो से लाइब CNPC आवाज मुथिराल वोस्वास स्टूडियो में आपका स्वागत है, आप देख रहे हैं कमाई काड़ा, भारती मार्केट्स में आज काफी रेजिलियन्स का दिन, निफ्टी करीब करीब 90 पॉइंट नीचे लेकिन डेलो से अभी शांदार रिकावरी, शुरुवात करते हैं हेडलाइन्स के साथ कमजो शुरुवात के बाद बाजार में अच्छी रिकावरी, निफ्टी निचल स्टरों से 130 पॉइंट, बैंक निफ्टी 700 पॉइंट से ज़्यादा सुधरा, और ओन जीसी में करीब 2 से 5 पॉइंट तक की तीजी, तीसरी तिमाई में अनुमान सच्छरे, एम एंडेम की नतीजे, मुनाफ़ा 61 पॉइंट बढ़कर 2450 करोड रुपे, रेविन्यू में 17 पॉइंट की बढ़ात, हाला की माजिन पर दिखाद अबाव, बजार को अब क्र 29 परसंट की जोरदा गिरावार प्रोशन प्रोटोकॉल का परन ना करने और आधी अधूरी लैब रिपोर्ट देने का आरोब नतीजों वाले शेरों में अच्छा एक्शन, अच्छे नंबर्स के बाद, नाल को 9 परसंट से ज्यादा उचल कर बना वायदा का टॉप गेनर, एन्बी सी सी में भी 5 परसंट का उचाल, लेकिन गुजरात गैस का एबिड़्डा 19 परसंट गिरने से चेर, 3 परसंट नीच और पे टीएम में आज भी 9 परसंट की गिरावाद ने निचलेस तरों पर पहुंचा शेर, आल भी एक एक्शन के बाद से लेकिन अब तक करी 5 परसंट टूटा शेर ओके चलिए बात करेंगे फिर मार्केट की, अच्छी रिकावरी मार्केट में, शांदार रिकावरी ये कहना होगा अपको, हलाकि अभी भी रेड में हैं हम, लेकिन जिस तरीके के आज सुबह सुबह ग्लोबल संकेत है, उसको देखते हुए, मार्केट ने एक क्लिर कट एक रिजिलियंस दिखाई आज, जो की काबिल तारीफ है, बिदाउट डाउट, आज शांदार रिकावरी लोवर लेवल से, और निफ्टी और बैंक निफ्टी दोनों ने अपने कुछ कुछ लेवल को डिफेंड के आज, और मिटकेप में भी शांदार रिकावरी देखने को म क्यों कि जहां हम खुले, वहीं almost हमने low बनाया, और वहां से बैंक निफ्टी में करीब 600-700 पॉइंट की, निफ्टी में भी 1500 पॉइंट की रिकावरी, तो उस हिसाब से मामला आज खराब नहीं है, और मिटकेप में तो बहुत ही शांदा रिकावरी, एडवांस डिकलाइन स के फेवर में, बिरू, गुड़ आफ्टनौन, अनुज, वाकिए गराब देखें, एक बहुत ही उत्सा जना के फुल बैक, जिसे लोगर लिवर से कहते हैं, निफ्टी बैंक में, निफ्टी में भी, अनुज, हमें ग्लोबल सेटप काफी खराब मिला था, और कल की हमारी र सेटप, जो सुबह डिसकस भी हमने किया था, वो उसकी तरह रियक्ट किया, एज ट्रेटर इस प्रॉफिट को ले लेना चाहिए, या फिर खड़े रहे हैं ले इस प्रॉफिट को लेकि अगर आपने पुल बैक ट्रेट खिरा है, मैं ये प्रशन इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि अभी भी निफ्टी आईटी साथ स्वंक नीचे है, तो व्यूँ क्या है इस वक्त, इंडिसीज पर, बिलकुल, विरू देखे, बेसिकली निफ्टी ने आज क्रूशल लेवल को डिफेंड के, आज सुबह जो हमारी बातचीत हुई थी, वो ये हुई थी, कि जहां खुलेंगे वो शौटिंग का जोन नहीं है, 21-439 से लेके 21-543 का जो जोन था, वो शौटिंग का जोन नहीं था, और अगर मार्केट में स्टेबिलिटी दिखे आपको, तो डे लो के हिसाब से लॉंग भी करिए, ये मेरा एक व्यू था सुबह, और मैं अभी भी उस पर इ रिकावर कर रहा है, और आज हो सकता है कि यूएस मार्केट भी शाम को रिकावर कर जाए, ठीक है जो कल बड़ी गिरावा तो ये यूएस मार्केट में, क्योंकि यूएस मार्केट में एक एक्स्क्यूस चाहिए था गिरने का, वो यूएस मार्केट को मिला, यूएस मार्क एक 21-530 का stop loss लगाईए और Nifty में long बने रही है वैसे तो 21-500 भी कर सकते हैं आप फ्रोड़ा सा अगर और ज्यादा conservative होना चाहते हैं आप तो लेकिन बने रही है long में और मेरे ख्याद से 21-700-750 के zone तो आपको दिखेंगे उसके बाद अगर उनको cross किया आपने और वापस 10-20 डेमा को reclaim किया तो बड़ा move देखने को मिलेगा आपको बैंक निफ्टी पर मैं जो expect कर रहा था उससे कहीं better एक move आया बैंक निफ्टी पर सुबह मेरा एक view था कि market ने अगर कुछ levels तोड़े तो बहुत negative view मिलेगा आपको अगरा ने तोड़ा हमने तोड़ा नहीं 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 तोड़ा और 4400 से हमझा बाउच कर गए एक बार फिर आपने 200-day simple moving average को बचा लिया तो निफ्टी बैंक का texture लेकिन बहुत वीक है तो आपको अगर trade लेनी भी है ना मैं अभी भी वह कहूँगा कि निफ्टी better place to compare to bank nifty. Bank nifty में कहाना shot covering ज्यादा pronounced होती है क्योंकि ज्यादा लोग shot bank nifty में करते हैं इसके लिए. इसके लिए आज का bank nifty का intraday में ज्यादा अच्छा लग रहा है. लेकिन अगर आपको इस recovery को play करना है और मुझे लग रहा है कि कल आज जिस तरीके से nifty IT किरा है मुझे लग रहा है कल nifty IT में recovery आएगी. आनी चाहिए. ये मेरा view एक पर nifty IT देख लेता है और nifty IT पर देखिए exactly 10 डेमा पर है इस समय. नॉर्मल इसको breach नहीं करता है. तो मेरे हिसाब से सेट अप आपके लिए ठीक ठाक है मार्केट आकरी के आदे घंटे में जो मरजी करे लेकिन मुझे लग रहा है कि कल शायद एक अच्छा दिन हो सकता है बुर्स के लिए. ओकी तो एक balance approach जो आपको बताई है यहाँ पे indices पे रखिए और इस बीच एक चीज जो आपके फिवर में जा रही है और वो यह है कि Reliance ने अभी अभी बातचीत करते करते अपनी करियर का एक नया हाई क्रियेट किया लेके स्क्रीन पर आईएगा इंटरे चार्ट एक बार और जो अभी एक हाई लगा यह कल के स्विंग हाई को पहले लिए अलाइन करता हुआ तो Reliance अपनी All Time High टेजिक्टरी में एक इंडेक्स का हेवी वेट अटलिस्ट निफ्टी को पुश प्रवाइड करता हुआ अब आपके स्कीन पे मैं कुछ टॉक्स लेक्र आऊँगा पहले मैं रख देता हूँ Reliance ही क्योंकि Reliance एक बड़े अच्छे फ्लैग ब्रिक आउट देखिए मैं कोई प्राइस पर टिपड़नी करना जरूरी है स्ट्रॉंग लॉंग बिल्डप है Reliance में आप्शन स्टेट्स यह फिवर कर रहे हैं कि टेंडियमा के आसपास पुट्राइटर्स प्लेस्ट हैं और आपके स्कीन पर आप देखिए लगभग 96,250 शेयर इसके ओपर इंटर्स में जुड़े हैं फिर आईए आप एक बार SBI दो हेवीवेट्स जो अपनी जो कंट्रिबूशन है उसे बख़ू भी अगर आप देखिए भाते वे SBI at 739 is at all time high सुबह भी हमने स्पॉट किया था इसको बहुत जल्दी स्पॉट कर लिया था और उसी वक्त स्पॉट कर लिया था जब इसने कल की बॉडी में इंटर करना शुरू कर दिया था I think somewhere around I think 717 के आसपास और अब डे हाई पे all time high SBI स्टॉंग बिल अप करीब 18,000 शेयर यहां पे 5.5% का बिल अप है इंपक्ट PSU बैंकिंग बासकेट में ही अगर आप B.O.B. को देखें बैंक और बड़ोदा यह भी अच्छा मूव देता हुआ डे हाई की डिडिक्टरी में आके खड़ा हुआ है और करीब करीब 263 पे और यह भी अब इस टाइम अपनी all time high case zone को स्ट्राइक करने की कोशिश करता हुआ 18,000,000 शेयर का बिल अप है और एक मैं यहाँ बैंकों से और निकल के थोड़ा सा रिलान से निकल के एक स्टॉक जो स्टाइक करना चाहूँगा देट्स एस्ट्रल लेके आईएगा 1939 डे हाई की डिडिक्टरी में और लगभग अगस्त 2023 से एक स्लोपिंग डाउनवर्ड चनल यह मैंटीन कर रहा था आज उसके हाईस को टेस्ट करता हुआ नज़र रखेगा इन चार स्टॉक पे खैर अनुच इन्डिसीस पर बात हुई निक्री बैंक पर कुछ क्रिडिकल स्टॉक से बात हुई आज का क्रिक्रम में क्या रहेगा बिल्कुल आपको रहते हैं आज हमारे साथ कौन जुडने वाला है उसके पहले एक बड़ ट्रेंडिंग स्टॉक देख लेते हैं वीरू उसके बाद आजाएंगे हमारे पैनल पर सबसे पहले लेकर आईए आप आज के ट्रेंडिंग स्टॉक उसमें सबसे पहले तेजी के ट्रेंडिंग शेर्स बीपीसील टॉप गेनर फिर SBI शांदार मोमेंटम SBI में ONGC और कॉल इंडिया SBI में रिखाल से आज का स्टॉक अफ दे डे विदाउट उसके लावा नालको, HPCL, Z Entertainment और BH, ये लिए कुछ और स्टॉक रहे जहां पर अच्छा मोमेंटम था जो स्टॉक नीचे उनमें Tech Mahindra, Infosys, Sipla और LTI Maintry Index में से और आउटसर दे इंडेक्स Glenmark Pharma, LTTS, InfoEdge और MPSS अब बताते हैं हमारे साथ पैनल जो जुडने वाला है Fundamental राय देने के लिए हमारे साथ GeoJet Financial Services के गोरांक शा होंगे Technical Calls के जरीए आपकी कमाई कराने के लिए हमारे साथ होंगे विकास सालूंके, राजेश सत्पुते मानस जैसवाल, काबसर, प्रिशान्त सावन्द और चंदन तापडिया उसके अलावा दो बचकर 20 मिनट पर यतिन बताएंगे PSU's पर जेफ्रीज क्यों है बुलिश दो बचकर 50 मिनट पर Market Big Vices में हमारे साथ होंगे Ambit Asset Management के CEO सुशान्त भंसाली तीन बजे यतिन के साथ dealing room चेक तीन बच कर 10 मिनट पर BTSD और STBT trades तो है लाइन अप आपके लिए चलिए आप एक बार रुख करते हैं हमारे गेस का क्योंकि Market एक बार फिर दुबारा कोशिश कर रहा है Bank Nifty में Green में आने की 45,505 अच्छा मोमेंटम इस समय और खास्तोर से SPI पर SBI लेकर आई जरा Intraday में Intraday chart SBI का मेरे खाल से 2-3 दिन की correction के बार यहां पर फिर एक leadership मूव आज इस समय करीब-करीब 7.40 पर Good morning, good afternoon Gaba sir, बताईए इस समय की आपकी trade Well, good afternoon to you इस समय जो पसंद आरहा है मुझे हो है Gas Authority of India, Gale ट्रेड कर रहा है 174.50 के आसपास Gale मेरे काल से एक अपको मिलना चाहिए स्टॉप टागाना चाहिए 172.50 स्विफ दो रुपे का On the upside, जो टागेट है 180 के आज कल में आजान चाहिए Gale Gas Authority of India Bye Gale पे बाए आज लग रहा है कि थोड़े PSU से वावस फ्लेवर में आरहे है मानस Good afternoon आपकी ट्रेड Good afternoon आपकी ट्रेड Good afternoon आपकी ट्रेड तो देखी State Bank of India के मोग को बिल्कुल इग्नोर नहीं किया जा सकता आज एक प्रेश ब्रेकाउट देखने को मिला है तो State Bank of India में करें लिवस पर खरीदारी करने की रहे रहेगी आपके जो stop losses है वो 724 के नीचे लगा के आप रखिए 724 के stop loss से खरीदारी करनी है 780 रुपे तक के target State Bank of India में देखने को मिल सकते है option में आप अगर trade लेना चाहें तो add the money call option 740 वाला 19 रुपे पर trade हो रहा है वहाँ पर 12 रुपे के stop loss से खरीदारी करिए और 34 रुपे के target set करिए Okay, SBI 740 पे at all time high मानाज की यहाँ पर preferred choice है प्रकाशर का treat हो गया यहाँ पर प्रशांत गुद आफ्टेनून आपका treat के रहाएगा इस बात का? जी बीरुजी, अरुजी, गुद आफ्टेन, गुद आफ्टेन तो पैनल तो यहाँ पे मुझे एक जो बहुत अच्छे ट्वे पाई है वो आई ओसी में आई है ओके आई ओसी प्लस है, 185 पे शांदर मुवी यहाँ पे OMC's में, PSU's में राजेश अच्छा चला आज इसने कल का high निकाला है 136 पे यह trade हो रहा है तो buy करे इसका stop loss होगा 133 का और swing trading का next target होगा 142 वो निकल जाये तो 145 तो City Union Bank is about it ओके City Union Bank is about it चलिए अब विकास सालुंके को भी जोड़ लेते हैं विकास जी गुड़ अप्रनोन, क्या ट्रेड ले रहा है गुड़ अप्रनोन जी देखो जी साब से PSU में हमने देखा था कि दो दिन के लिए थोड़ा सा नेची के तरह आते होगे देखने मिल रहा है बट मुझे लगता है वापस यहां पर एक अच्छा मूँ देखने मिल रहा है उत्वार में मुझे लगता है वापस जो रेंज देखने मिलेगी और 482, 80 के असपास की यहां पर एक अपसाइड मूँ यहां पर पोल इडिया में आते होगे देखने मिलेगी आज भी हमने देखा है कि फॉस्ट आप एक अच्छे से यहां पर अपनो देखने मिल रहा है तो 452 के स्टॉकलस को लगा के एक से दो दिन में एक अच्छा मूँ यहां पर इस काउंटर में देखने मिलेगी बाइदावे, वो SBI बात करते-करते एक तम से एक और सरज आई 749 पर बात हो रही थी उसके और आप देखे, 743.55 पर आगया वो अच्छा मोमेंटम है यहां पर SBI में बीरू एक चीज़ नोटिस किया आपने, हमने अब तक 5 टेक्निकल कॉल्स ली उसमें से 4 PSU's पर हैं Gale, SBI, IOC और कोल इंडिया मतलब मार्केट में कैसे situation बहुत जल्दी पलट जाती है ना एकदम से दिके, मतलब दो दिन की correction के बाद एक एकदम से, मतलब एक feeling आ रही थी आज सबे कि नहीं, कुछ PSU's में शायद एक वापस reversal आ रहा है तो PSU's में clearly वापस एक buying momentum intact है और SBI इसको lead कर रहा है, कोल इंडिया उसको lead कर रहा है तो clearly, जो अच्छी quality के PSU's जहां results का थोड़ा साथ है, वो आभी भी outperform कर रहे हैं, ये अच्छी चीज़े मार्के के लिए, चली गुरांग को भी जोड़ ले दें गुरांग जी, good afternoon, आपकी पसंदीजा पिक पशकार अनुज भाई, आप सभी को शुब्दिन हमारा तरफ से auto ancillary tyre manufacturing company, Apollo hospital आपकी ज़ेग, Apollo tires अनुज भाई, पसंद आता है काफी लंबे समय से पसंद आ रहा था और जिस प्रकार से नतीजे आ रहे हैं और जो नए launches पुरी श्रेणी में चाहे वो दो पईया हो, तीन पईया हो, चो पईया हो या फिर commercial vehicle हो light, medium या heavy सभी में अगर आप देखे तो काफी सारे launches इस साल में तो हम देखेंगे ही, लेकिन आलने बारे वर्शों में भी देखेंगे तो पांचों के पार निकला है है, मुझे लग रहा है कि सरवच्चम स्तर पर जाने के लिए से जादा समय नहीं लगिए और अगर समय की पावंदी नहीं है तो लंबी अवधी के लिए भी आप अपना निवेश बना करके लग सकते हैं अपोलो टायस पसमय वाखी गौरांग जी के आगे लिखते लिखते जब मैं अपोलो लिख चुका था और जैसे ही होस्पिटल लिखा बुला मैं भी घवर आगे है अपोलो टायस याद रखेगा 535 पर यह बाय है गौरांग जी का आते हैं कुछ और ट्रेट्स पर थोड़ी स्पाटिंग कर लेते हैं जहां पर अच्छा मूव है मीनवाइल निफ्टी एक बाफिसे डेहाइस को स्ट्राइक करता वा उस ट्रेजेक्टरी बियाने की कोशिश करता वा 694 और थैंक्स तो आई थिंक निफ्टी मतलब जो SBI है वो भी रिलाइंस वो भी और एक बार आप TCS को रखेगा मेरे स्कीन पर जरो TCS है इंक्लूड कर लेते हैं आपकी राय इस वक्त तर रिलाइंस पर क्या होगी प्रशांत जिस प्रकास प्लेस्मेंट है रिलाइंस की एक अल टाम हाई बस एक वो जो 3,000 का कॉल राइटर है और जो इस 50 उर्पे के दारे में कॉल राइटर से में उनकी कन्विक्शन को देख रहा था वो थोड़ा सा हिला हुआ है आपका भी रिलाइंस पर क्या है स्वक्त विरू जी एक आइडियल सेनारिय होगा अगर कल ये किसी सुरत में 3,000 के उपर गैप अप हो अगर 3,000 के उपर सस्टेन करें या एक जैसा सिनारियो में ने कहा कि गाप अगर उपर होता है तो शायद बहुत बड़ी मुआकिम 3,000-4,000-5,000 के लेवल भी जल्दी देख साथ ओके रिलाइंस पर आपका भी है याद रखेगा प्लीज उसमें एक निजी राय जरूर सम्मेलित रखें अच्छा मैं निफ्टी आई-टी को ही देख रहा था निफ्टी आई-टी के रिकवरी अब काफी क्रिटिकल हो चुकी है और आई थिंक लास्ट कुछ समय में निफ्टी आई-टी के चार्ट ने एक बात तो रिफ्लेक्ट की है का डिप तुवच्टी देख ट्वंटी देख अविज अल्वेज गिफ्स प्रॉफिट हमें इशाइक प्रॉफिट देता है अगर एक ट्रेट लेना होगा आई लॉंग साइट पे तो भी मैं वीट करूंगा आई थिंक पॉर्टी वन ट्विटी सिक्स का लेवल ब्रीच हो जाने दीजिए टी से में उसके बाद ही आपर एग्रेसिव होगी खरीदारी करनी है क्योंकि जितना सही यह है कि लोर लेवल पे बाइंड इंटरेस्ट होता सही यह भी है कि पास जिनों से लगतार 41-50, 41-60 की रेंज में स्टॉक रेसेंस बेस कर रहा था तो छोटा-बोटा बुल बैक पॉसिबल है बट एग्रेसिव होके 41-26 के उपर ही खरीजारी करनी चाहिए यह है और देखिए निफ्टी आईटी और निफ्टी बैंक का चलना इस पक्ति निफ्टी को पूरी मदद करता हुआ 23 पॉंट निफ्टी में जुड़ गया है अनुज निफ्टी आईटी एक बाफिस इसने प्रूव किया अभी as of now कि 10 डेमा तक कोई डिप को यह reward कर रहा है और जैसे कि आप शुरू में कहा रहे थे कि might be I think US market को एक दिन का reaction देनी के ज़रूत थी क्या यह डिप buy करने लाग था और अभी भी I think यह price पर dip पड़ी बिल्कुल विरू आज सुबह हमने यह चीज डिसकस की थी कि एक बार के लिए 10 डेमा के नीचे आया है लेकिन नॉर्मली इस zone में buy करने पर आपका हर बार पैसा बना है निफ्टी IT में मैं एक चीज़ कहूंगा जो निफ्टी IT में मजबूत stocks रहे ना उन पर नज़र रखी for example विपरो अगेन आप यह recommendation नहीं है लेकिन विपरो का चार्ट देखिए आप किस तरीके से शानदा recovery आ रही है और मेरे खाल सब green में आने की तियारी कर रहा है विपरो अधिंग हमारी market ना बहुत smart है विरू हमारी market बहुत smart है यह पहले से ही अंदादा लगा लेती है कि क्या होने वाला आज मेरे कहाल से काफी मैं कुछ एक दो fund manager से बात कर रहा था उनका यह माना था कि US market में जो महंगाई के आंकडे वाले दिन जो reaction आता है वो नी जर्क होता है उसके बाद अगले दिन का जो उनका reaction होता है वो ज्यादा मिच्वर होता है ठीके तो कल एक नी जर्क रियक्शन आया दिखिए आप वैसे S&P, DAO वगरा सब all time high पर ही चल रहे थे एक market को excuse मिला correction का, market ने वो correction दिखाया और आब market आज अगर US market चलेंगे मेरे खियाद से तो कल market इसलिए शायद इसको preempt करने की कोशिश कर रहा है कि आज क्या IT गिर गया, कल वो चलेगा इसके लिए 100% इसके लिए market यहाँ पर इस समय उन stocks में bet कर रहा है जो relatively strong है IT में और आज bank nifty में covering आगी मुझे लग रहा है कल का दिन जो है वो बिलॉंग करेगा nifty IT और उनके stocks को clearly in fact एक काम करते हैं इस पर एक view भी ले लेते हैं कि यहाँ पर कोई stock अगर पसंद आ रहा हो तो गाबसर आपको कोई IT stock पसंद आ रहा है well IT stock में मुझे I think possibly TCS पसंद आ रहा है lower level से यहां से कपू मिल सकता है setup की सबसे जो बाहर बना हुआ है मेरी जास से वो ठीक है 4099 के आशका straight कर रहा है आज का low है 4050 अगर वो stop लागा चले तो possible है कि अपू 4150 फिर 4200 यह दो zone है वहां ते क्या सकता है बाइ मोड पर है और TCS पॉस मोड पर है वीक नहीं पॉस मोड पॉस मोड तो पॉस तो रिज्यूमोना चीक uptrend TCS ओके पॉस रिज्यूमोना चीए मेन्वाइल एक stock लेकर आई है बहुत बहुत खराब हैं लेकिन क्या stock गरेगा या नहीं गरेगा और लोड लेवल से देखे क्या शांदा recovery इसमें stock में और अब यह stock green में आगया करीब करीब 4% उपर गुरांग जी मार्केट कब तक इसको leap of faith में बाई करेगा क्योंकि numbers नहीं आते हैं लेकिन stock शांदा चल रहा है हमारे प्रेमित्र विरेंदर जी का भी पसंदीदा stock है मेरे कहल से BHEL और यह stock पर बहुत बड़ा परीवरतन हुआ है एक समय था आपको याद होगा मेरे क्याल से हम जब क्याप्टिकूट इंजिनेरिंग में तुलना करते थे तो BHEL एक तरह होता था दूसरी तरह लेंटी होता था लेकिन कुछ कारणों को लेकर के कमजोर नतीजे और एक्जेकुशन बुक कम गती पर एक्जेकुट होने के कारण यह पिछड गया था BHEL और L&D ने अपना इत्यास अपने आप बनाया है और यह पिछले कुछ तिमाईव में मेरे क्याल से जो रुजान बदला है नतीजो को लिए करके वो है तीवर गती और एक्जेकुश इन्होंने एक्जिट किया है हमारी खरीदारी की रहा है पुन्यादी तरक्यादार पर BHEL और एक स्टॉक में आपर बात करना चाहूंगा वह है BEL यह दोनों ही काफी पसंद आते हैं हमें BHEL पर हमें लग रहा है 265-280 तक के लक्षांग बन सकते हैं और BEL पर करीबन धाइसों से लेकर के 265 तक लक्षांग बन सकते हैं जी हम BHEL और BEL आपका अगर देखें प्रिफर्ट स्टॉक है और गॉरांग जी फेवरेट तो नहीं कहूंगा क्योंकि मैं इस जगे जहां बैठा हूं जाके मैं कोई भी स्टॉक पर फेवरेट लेवल कमेंट नहीं दे सकता है बट मुकदर ही ऐसा है कि हम कोई देफेंस स्पेस में जैसे ही गॉरांग जी ने बोला ना BEL के बारे में HL के चार्ट देखेंगा था मैं 2934 यह भी लोगर लिवल से पुल बैक लेता हूँ जारा मानस से सके चार्ट पर बात करते है मानस यह सारी सारी सेलिंग जो है वो एब्सॉर्ब करता है हमेशा हंड़ जनुवरी 2022 में चार्ट को ट्रेक कर रहा हूँ बट इस बार बाइंग इमर्ज हो रही है 50 देमा के असपास और वहां से पुल बैक भी दे रहा है आपकी रीडिंग के कर यह सब्सक्राइब है तो सही आपने का कि 50 दे मुएंग आरज पर सपोर्ट लेके महां पर बाइंग दिख रहा है लेकिन अभी 22 दे मुएंग आरज के नीचे ट्रेड कर रहा है तो मैं थोड़ा सा वेट करूंगा 2960 के ओपर आप यहां पर खरीजानी करने के ट्रेड ले सकते हैं फिर आप टार्गेट बड़े सट करिए 3,75 के लिए लेकिन अगर आपके पास लॉंग पोजि और डे लो से अब निफटी में एग्जाक्ली 200 पॉइंट के रेकावरी यह. दोसो पॉइंट के रेकावरी ब यह इसकुषै के लिए बहुत अच्छा सिगनल मार्केट के लिए कि लोज फस्ट actionable मार्केट के लिए यह बहुत अच्छा शाуса है नाहीं मार्केट के लिए जब तो यह एक शांदार है, मैंक थोड़ा और मोमेंटम मिल जाए, बैंक निफ्टी के तरफ से, और निफ्टी इटी के तरफ से, तो शायद हम और अच्छी क्रोस भी देख लेए हैं, और आप देखे एक पर हिंदुस्तान कॉपर को, और आज पी एक अच्छा बांस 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 हिंदुस्तान कॉपर अब देखिए, आरिसी देखिए, अब पी एफसी देखिए, मानस हिंदुस्तान कॉपर, एक बार जड़ा इसका चार्ट देखिए, देखिए, हिंदुस्तान कॉपर में आज डोर लेवल पर बाइंग इंटर्स देखने को मिला था, अब आपको इंद पोजिशन है तो आप खोल करिए 249 के साथ हिंदुस्तान कॉपर और इस बिच जड़ा एक बार आप पीटियम लेके आईएगा पीटियम स्कीन पे आएगा और जड़ा पीटियम की टिजेक्ट्री देखिए I think it's now 10% दाउन फ्रीज 340 यस 342 पे 10% के डाउन फ्रीज पे लगा वाई यस आपके स्कीन पे तीन सुबह आले सार अनुज मैं सुबही बात की कर रहे थे मेरे क्याल से सुमवार की सुबही बात की थी हमने और शुक कवा को भी बात की थी क्लूजिंग में बिल्कुल विरू यही बात हीते देखिए कि RBI ही है कोई मतलब यह नहीं है कि जैसे कल वो न्यूज आई थे ना कि किसी ने पूछ भी लिया कि आप समिक्षा करोगे क्या अब RBI है ऐसा नहीं है RBI ने एक दिन बस सुबह उठा और कहा कि RBI गवर्णर ने कि नहीं मुझे पे टीम से थोड़ी सी दुश है यह वो है RBI आई आप पास का कोई भी इंस्टेंस उठाकर देख लीजिए चाहे वो यस बैंक वाला मामला रहा हो एक बार एवन RBI बैंक वाला मामला रहा हो जब तक पूरा क्लीन अप नहीं हो जाता ना तब तक यह स्टॉक्स रुखते नहीं है और बिल्कुल एग्जा यहां पर मतलब यह लाइफ टाइम लो है यह पे टीम का और जिस तरीके से स्टॉक गिरा वो बहुत इंट्रेस्टिंग है मैं हमेशा लोगों को एक चीज़ बोलता हूं कि एक व्यू होना आपका और एक पोर्टफोलियो में स्टॉक हो ठीक है आपने एक व्यू लिया मान लीजे कि नहीं पर बॉटम बन गया यह व्यू लिया गया था मान लीजे पांच सो पर उसके बाद उसमें रैली भी आई लेकिन अगर कोई फंडामेंटल चेंज आ जाए जैसे अर्भी आई का इतना बड़ा एक्शन आ गया उसके बाद बूटली उसके बाद डॉसके बहुत ज़्यादा वीकनेस आ रही है और इस पक्ते आल टाम लो पे और एक स्विंग लो था इसका 28 नॉंबर 2022 का वो था करीब के 438 उसके बाद बाद निफ्टी में सूपर स्विंग इस नाव 21755 डे हाई पर और हम दस अंग पॉस्टिव में हैं बैंक निफ्टी अब जा उनको स्ट्राइक कर रहा है अमोमन पहले 46,050 प्लेस था अब वो करीब 43,840 पर आच चुका है तो वहां पर इसको स्ट्राइक करता हुआ एक बार रिलाइंस फिर लेक आई और आप देखे कि एक दिगज का उठना और चलना कैसे आई इंडिक्स की ट्रिक्ट्री को चेंज कर देता है तो नाइन सिक जिरो रिलाइंस एट आल टाइम हाई और के और क्या SBI एट आल टाइम हाई दो दिगगा जगर आपके फुल ट्रेज स्विंग प्रोवाइड करते हुए मैं इक दू स्ट्राइक और मां कर देता हूँ जहां पे अच्छा मुआ रहा है टाटा क्योंकि बात करते करते स्ट्राइम को क्रॉस किया है क्या यह पिक पॉइंट अच्छा है रिएंट्री का टाटा पावर में जी विरुजी बिल्कुल एक जो डेली चार्ट पे गाप है करीबन तीन सो नबबे इसको यह टेस्ट कर सकता है तो हम तीन सो नबबे के टारगेट के लिए बाइ कर सकते हैं अज का लो ही आपका स्टॉप लास होगा जो की करीबने तीन सो साथ के जस्ट दो पॉंट निजे तो चौदा पॉंट का रिवार्ड है अल्मूस्ट बने स्ट्रेड है तो बिल्कुल लिया जा सकता है टागेट 390 स्ट्रेट रखिए मेनवाइल एक बार SBI रिविजिट करते हैं क्योंकि हमने शो की शुरुवात में इसकी बात की थी एक बार मानस की वो ट्रेड लेकर आई है क्योंकि क्लोजिंग की शुरुवात में वो ट्रेड पिक किया गया था 739 था उस समय स्टॉक का भाव अब ऑविसली मानस की टारग 24 कर लेना चाहिए पोजिशन वही टारगे वही रहेंगे 770 के ऑप्शन में जो मिनिकाल से 19 रुपए के आसपास वो रिकमेंडेशन था 740 का कॉल ऑप्शन वो 24 के आसपास 23 के चल रहा है तो वहां पर भी स्टॉप्लाउस करके 15 रुपीस के नीचे कर लीजे और एक और मोमेंटम शांदार इससमें आपको दिखाई देगा अच्छी रिकावरी लुवर लेवल से इन सभी स्टॉक में चलिए पीस यूज में आज शांदार मोमेंटम है और जेफरीज काफी बूलिश है पीस यूज पर तीन दिन पर रिपोर्ट आई थी कोटक की आज शायद के मताबिक अभी भी सरकारी कंपनियों के वैलिविशन काफी सस्ते है यतिन लेकर आया है उस रिपोर्ट को यतिन गुड आफ्टर्णोन यह क्या मैच चल दा दोनों के बीच में यह बुल वरसिस बेर चल रहा है जेफरीज के बीच में और कोटक के बीच में कोटक को लगत पांच-छे साल का साइकल था जहां केपेक्स बढ़ रहा था ग्रोध बढ़ रही थी उसी प्रकार से अगले तीन चार पांच सालों में इंडिया में बहुत अच्छी ग्रोध रहने वाली है बहुत अच्छा केपेक्स रहने वाला है तो compare इस period को अगर करे तो अभी भी करें यह जो PSU stocks हैं यहां अभी भी further room for upside बना हुआ है इनकी top picks में SBI, Coal India और NTPC जैसे shares शामिल हैं जहां तक ही PSU का सवाल है obviously इनको लगता है कि जिससाब से government और deepum governance में improvement ला रही है overall PSU के आगे जाके यह एक बड़ा re-rating का factor बन सकता है सबसे पहले PSU banks की बात करते हैं जहां उनको लगता है SBI सबसे बहतरीन pick है यहां से 40-50% तक की upside भी देखने को मिल सकती है और अगर हम historic price to book valuation की बात करें जो 2006 और 2012 के period में थी इसके मुकाबले अभी भी आपको PSU share 25-30% सस्ते मिल रहे है तो कहीने के अभी भी एक headroom बना हुआ है इसी तरीके से oil marketing companies बहुती stable petrol diesel का pricing regime है आगे जाके बहुत बड़े केpex की announcement OMCs ने किये तो IOC, BPCL, HPCL इन counters में भी अच्छी खासी तेजी बन सकती है असा जफरीज का मानना है Obviously दो stocks जो इनके topic list में है वहाँ NTPC भी है जा इनको लगता है कि EPS growth power grid के मुकाबले बहतरीन रहेगी तो अगर आपको power PSU खेलना है तो NTPC खरीदारी कर सकते है और coal India में इनको लगता है कि अभी भी इतने बड़े रनानब के बाद share असस्ते valuation पे है 6% की dividend deal और केवल 8KP multiple pay stock मिल रहा है तो यहाँ भी देजी करके चले तो overall जेफरीज को लगता है कि जो PSU pack है यहाँ अभी भी valuation अच्छे है मुकाबले एक particular period के जहाँ अच्छा खासा आपको overall GDP growth देखने को मिलता है ओके बहुत बहुत शुक्रिया यतिन तो clearly एक इस समय PSU माज अच्छा मोब है खासो से oil marketing companies में काफी तेजी देख रही है हमारे साथ शेरखान के रिसाच अनर्जिस अभी जीद बोरा जुड़े है अभी जी गुड आफ्टर नोन ना कोई खास वज़े है जो आज इतनी बड़ी देखने को मिली हमें मार्केटिंग कंपनी में कि अभी तो आने वाले क्यूफोर के नतीजे भी हमको स्ट्रॉंग लग रहे हैं तो इसके लिए स्टॉक में पोस्ट रिजॉल्स मॉमेंटम बनावा है अब आप देखे तो जी एरम भी रिकावर किये हैं अब आप दोलर के असपास पास प्रव पेट्रोल डीजल पर भी जो मार्केटिंग मार्टिंग एंपरू है का कॉर्टर बिसस्ट पर तो अमको ऐसा लगता है कि ओल मार्केटिंग कंपनी इस तीनों अपना स्ट्रॉंग गांटिंग को मेंटम कंटिनू करेंगे स्ट्रॉंग गांटिंग करेंगे तो इंपर्टिकुलर यह रीजन है कि हमारे सबसे की ओल मार्केटिंग कंपनी अच्छा गरते जा रहे हैं अब देखेंगे विदिन ओल मार्केटिंग कंपनी भी बिपीचल का जो प्रीम है विद एच्पीचल और योच्छ वो थोड़ा नेरोड दाउन किया था तो रहे हमको बीपीचल में ब्लेकर अनुमान लगते हैं बीपीचल जादा अनुमान लगते हैं क्या रिटण एक्सपेक्टिशन अपका बीपीचल में इन लेवल से 622 परिस्वें हमारा बाई रेटिंग है और हमारा टागेट प्रीज अभी अंडर व्यू है बर स्टिल हम एक्सपेक्ट करते हैं कि यह से स्टिल 15% का यह पर रेटरंस बिल सकता है अगर प्रीमियम है वो वापस से इंक्रीज करना चालो हो जाएगा उस पर आपने अभी जिए एक बात और करी हैं हाँ पर क्यू फोर जियारमस भी स्ट्रोंग रहेंगे आप दो केसिस क्या लेके चल रहे हैं इसमें एक तो यह कि कोई प्राइस कटना हो या फिर सस्ते क्रूड का इंपोर्ट या फिर इस प्रूड के प्राइस पे भी आप इस बात की कलपना कर रहे हैं कि क्यू फोर मार्जिन्स जे एरमस बहुत स्ट्रोंग रहेंगे अब देखेंगे तो मिड़ल इस्ट्रीज के क्रेक्स इंपूड किये हैं कॉटर और कॉटर बिसस्ट्री नास्ट कॉटर में सिंगापूर जे एरम साड़े पांस दॉलर था इस कॉटर में अल्मोस्ट दॉट डाई डॉलर का इंप्रूब्मेंट हुआ है उसमें प्लस सब्सक्राइब तो अगर साथा डॉलर का जी एरम है तो अगिन ये 10-12 डॉलर के बीस का जी एरम सस्टेंग कर सकते हैं अच्छा है मैं थोड़ा सा अगर इस बास्केट से बाहर निक्लू है मैं सीज की अगर मैं एंटायर ऑलिंगे स्पेस पर आपका एक व्यू दाना चाहूंगा विजीत ये बहुत ही बड़ा एक प्राइस परफॉर्मर रहा है ये इंडिक्स और कहां कहां पे आपको एक अच अच्छा लगता है और अच्छा लगता है अब देखेंगे तो ग्यास टंस्पेशन वोल्यूम स्वाप बहुत तेजी से इंप्रूब हो रहा है अगर रीसिंट कॉल देखे अपन क्यू थी जल के बार तो मैंजमेंट ने परी एफिम किया कि गैस्ट मार्केटिंग बिसने इंपर दूर्स तो जो अनिंग से वो काफी स्वाइब अवरी तो अच्छा ग्रोध थे गर फ्रूद दूर्ण बढाए बिसने अग्या नहीं टूर्ण नहीं तो पहर किप्रूक्शन एउर लोगता है बिसने और प्रूद्धिशन तो ग्यां ग्या ग्या स्वाइब एग ल में रिकावरी आता है विट्स पॉर्ट एंगी प्राइस गूइंग डाउन सो इनका कॉर बिजिनस गैस टांस्पिशन इन स्ट्रॉंग फूटिंग सो यह दो स्टॉक है जो ऑलन गैसे उसमा अच्छा रिटन दे सकते हैं विकॉज यह डिरेक्ट प्ली है गैस वॉलुम्स में ओके शुक्रिया अभिजित इस पूरी बातचीत के लिए अपना विव सभी स्टॉक्स पर एक्सपर करने के लिए और इन सभी स्टॉक्स पर प्रिट्रियां रखने के लिए सेक्टर पर रखने के लिए मिन्वाइल निफ्टी अब 21.800 की देहली इसको दस्तक देता वानोच OMC's शांदार मूब अब जो बात अभी अभी जीद कह रहे थे उस पर आपका मत और वाकही है अभी ये एक इसमें कोई दिक्कत की बाइए बिल्कुल मैं उस पर आऊंगा वीरो लेकिन उससे पहले निफ्टी बारे के निफ्टी देखिया आप और मैं चीज बोल रहा हूं अगर आप मार्केट में थोड़ा सा एक ये स्क्रीन को देखकर ट्रेड लेना सीखे ना अगर तो बहुत पैसा बना सकते हैं इसके लिए आज सुबह मैंना कोई ये निभूला था स्पेसिपिक ये निभूला था कि लेवल बेस ट्रेडिंग करिये अगर स्क्रीन पर दिख पहले शॉट कवरिंग आ जाए एक बार के लिए लेकिन कन्विक्शन निफ्टी पर मेरा बहुत स्ट्रॉंग बन रहा है और मुझे लग रहा है ये मार्केट कुछ प्रियम्ट करने की कोशिश कर दिए ये मार्केट प्रियम्ट करने की कोशिश कर दिए आज रात की यूए तो भी मेरे खहल से एक market का भी विव बन गया है कि जो US bond yield है और जो US का inflation वाला मामला है न वो beyond point हमको ने impact करेगा, ठीक है, हाँ बस एक चीज है, crude का एक factor है, crude का एक risk जरूर रहेगा, crude अभी भी 83 डोलर के असपास ठीका हुआ है, लेकिन आज जिस तरीके से nifty ने, जिस सलीके से nifty ने exactly कल के low को defend करके bounce back दिया, वो एक बहुत clear verdict है, हम सुबह कर रहे थे, पहला सोदा जिब discuss कर रहे थे, तब हमने एक view लिया था screen पर कि अब डेलो के हसाब से आप एक long रही है nifty में, और मेरे खहल से आप वो देखिए, क्या शांदार momentum है, कल की 21.800 की call देख रहा था, मतलब उस call का premium, 2800 की call का premium, अभी अभी 30 रुपे से बढ़कर 100 रुपे हुआ है, मतलब इस तरीके का momentum आया है screen पर, और इस screen पर आया है, ऐसा नहीं है कि कोई मतलब आपने miss कर दिया, इतना सब कुछ होने के बाद अगर आपने view लिया है, उसके बाद आया है, ठीक है ना, मै है है, है रान नहीं होंगा, अगर कल न, एक तो खेर, close अभी लास का एक घंटा भाकी है, अगर कल आपको एक बार के लिए Nifty 2100, 950 भी test कर ले, एक बार के लिए, पॉसिबल ही है, इस तरीके से market momentum बन रहा है ना, अब, market ना एक चीज़ थावित कर दी, कि अब वो एक जो ल लॉंग रही है, और अब तभी निकल लिए, जब 2100, 930 तूटे, तभी निकल लिए, वर्ना पॉदिशनली लॉंग रही है, अभी हो क्या रहा है, पिछले दो सेशन्स की जो हाइस trajectory है, और कल का और पढसो का जो हाइस cluster है, टैक्टर सब गरे 2100 की call लेक आएंगे स्कीन पे conviction दिया था, वो कल भी बड़ा call आइटर था, पड़सो भी, और अब हम एक्जेक्ली उसके zone को strike करते वे, 2100 का eye standing OI है, 66.87, ओके, ठीक है, देखते हैं, और याद रखेगा, गेनर्स की साइड में, इबाफे लिगाईएगा, SBI और Reliance at all time high, तो ये उस call आइटर के ऊपर NBC आवाज के, बड़ी खूसूरती से पिक किया था, मैं एक हाल से, सचीन का trade था, ये, XS Bank, it's 1084, और सबसे बहतरीन sloping downward trajectory से बहार निकलता हुआ, राजे सत्पुदे जी, आपका व्यू इस पक्त था, XS Bank पे, विरें जी देखें, मिरे इसाब से, क्लियर ब्रेकाउट तो जिन्होंने position लिये, उनके लिए तो definitely hold होगा, अगर नई position लेनी है, तो आपका stop loss होगा, 1080 के नीच है, so 1075, ये stop loss रखे, मुझे लगता है, 1000 को challenge करके, 1120, कि इसका target, इलाल तो projection में दीख रहा है, तो it's still a buy. Okay, meanwhile, एक news ये जो है, आज विदानता के जो copper smelter plant है, उसकी एक सुनवाई चिद रही है, और सुप्रीम कोट ने विदानता को बहुत बड़ी उम्मीद दे दिया है, तो मेरे खर से ये शायद विदानता ने खुद नहीं expect किया होगा, सुप्रीम कोट में जो जज कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि बड़ी नैशनल इंटर्स को एक इग्नोर नहीं किया जा सकता, और एक प्रपोसल दिया उन्होंने स्पेशल कमिटी को ये स्टडी करने के लिए कि क्या विदानता वहाँ पर operations रिजूम कर सकता है, ये बड़ी positive है एक विदानता के लिए, क्योंकि अग कोपर प्लांट से लीकेज को कनफर्म कर सके ध्यान देखिए, ये बहाँ पर जो टूटी कोरिन में एक कॉपर प्लांट है, और considering इस समय कॉपर का काफी शांदार मोमेंटम चली रहा है, तो इसके लिए इसके री स्टार्ट पर पैनल एक विचार करेगा, ये काफी इंट्र अनुश भाई, बुण्यान दितर के आदार पर प्रॉफिट बुकिंग या फिर विक्वाली की राय है, ये खबर अभी ये भी आई है, तो इस पर मेरी नदर तो नहीं पड़िये, तो ज्यादा गया नहीं है, इसके बारे मेरे पास, लेकिन हमने मुनापब उसलिए फिर व पाली की राय है, जैं, लेकिन इस बीच बैंक निफ्टी को लेकिया, इस फोर, फाइब, नाइन, सेवन, टू, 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 अब ये घड़ी बहुत दिनों बात आ रही है, यानि पोस्ट बजट, सेकेंड फैब को एक एक अटेम्ट लिया था इसने, तो क्रॉस एंट इस बैंक का कॉमिनेशन फुल थरस्ट जनरेट करता वा, इसे से बैंक का कॉमिनेशन फुल थरस्ट जनरेट कर रहा है, मेन्वाल निफ्टी मेटल इंडेक्स ये भी देहाई पर आके ट्रेट करता वा, मेटल में कोई ट्रेट स्पोर्ट किया है, क्या आपने मानस इस वक्त तो देखे विदानता की बात हुरी दि विदानता बुगल नजर में है अगर इसके अलावा अगर कोई मेटल शेतर के स्टॉप पे द्यान है तो वो सेल पे है क्योंकि सेल ने 50-day moving average पे सपोर्ट लिया है केवल इंदिजार करना है 20-day moving average के उपर के लिवल्स का 125 रुपए के उपर खरीदारी करके चलनी है 119 के स्टॉप लॉस से कम से कम 135-137 टार्गेट के लिए ओके बैंक निफ्टी अब 46,000 पर और बहुत ही इंट्रेसिंग इतनी मैसिव शॉट कवरिंग यहाँ पर इस समय बैंक निफ्टी में और यह कुछ इंडेक्स कुछ करने के मूड में आज इस तरीके से अब यह चलना शुरू हुआ है मेरे कहल से सब शॉट्स को धो दिया होगा इसने और निफ्टी भी 21-800 पर 21-800 पर अब इस समय निफ्टी चलिए इसको रिविजिट करेंगे लेकिन चांदर मोमेंटम मार्केट में चार का चौक का सीक्वेंस बताते हैं आपको सस्ता उप्शन मानस आपके पास आ रहे हैं फिर रेडी रखेगा एक उप्शन ट्रेड राजेश चत्पोते से आज लेंगे हम FNO सूपरस्टार चार्ट का चमतकार के लिए प्रिशान सावन जी और मिटकाप फंडा के लिए हम गोरांग से बात करेंगे मानस फिर शुरुबात करते हैं आपके साथ बताईए चार्ट का स्वरी आपका सस्ता उप्शन के लिए ओयल मार्केटिंग कंपनीज पध्यान है एस्पीचल बीपीचल दोनों ने रिवर्सल दिखाया है और जिस तरह 14 रुपए के स्टॉप लॉक्शन में खरीदारी करेंगे और 35 रुपए के टार्गेट से करेंगे और इफ आम नॉट रॉंग कल का हाई करेंगे और यह चल रहा है 1031 पे तो यहां पर रैली मिलनी चाहिए कहां तक जाएगी मेरे हिसाब से 1045 एक हजार पचास यह आईसे एसे एसे बैंक का टागेट होगा तो बाई करें एक हजार अटाइस का जो ब्रेकाउट हमने आइडेंटिफे किया है उसके हिसाब से देखे तो इसका स्टॉप लॉस होगा 1024 का स्टॉप लॉस और लॉंग करें आईसे एसे एसे बैंक इसे बैंक लॉंग प्रशांथ जी के बाश चलते हैं चार्ट के चमत कार पिक करेंगे लिए प्रशांथ जी क्या पर कर रहे हैं तो विरुजी यहां पर में क्या स्टॉप लाए सिव इंडिया यहां पर अगर हम देखे एक बहुत एहम चीज जो कल तीन दिनों तक जो बिक कर रहा है स्टॉप लो सकेंगे 1115 और यहां से टागेट रखेंगे स्विंगार जो बना हुआ है यारा सो पच्टर वन वन सेवन पाइंड हो की अब मिट के फंड़ के पास गोरांग जी आपका मिट के फंड़ के रहेगा अज विरंदर होस्पिटालिटी सेक्टर में इंड के आसपास इसकी शिफारश की थी निरंतर अच्छे नतीजों के आधार पर हमने उपर के तरफ के लक्ष किये हैं फिलाल जो नतीज हमने देखें उसके आधार पर करीबं 600 तक के लक्ष हमने नजारित किये और मेरे ख्याल से इन्होंने नए होटल्स कोलने की बात करी आने दो तीन वर्शों में और इस साल भी शायत कोई नहीं प्रॉपर्टी यह लग उपन कर रहे हैं तो हमें लग रहा है कि ज्यादा मैनत नहीं करने पड़ेगी 600 तक पॉस्टने के लिए इसको तो इंडियन होटल्स पसंदा आता है इन हुच पसंदा रहा है डी हाई पर और अनुझ लुके बैंक निफ्टी आज बैंक निफ्टी ने च्हालीस हजार की कॉल आइटर को जो की दो हफते से बहुत कमफर्टिबली बैठा था आज निफ्टारा हो गया है मैं एक चीज़ कहूंगा वीरू मैं एक चीज़ कहूं टीक है न और अगर स्पेशलि अगर आपका सुबह व्यू यह था कि मार्किट खराब ठीक है न क्योंकि एक ट्रेडर का धरम यह होता है कि स्क्रीन अगर कुछ कहे तो अपना व्यू चेंज करके और उस ट्रेयड को लपक लेना ठीक है कि आज सुबह जो मर्जी वी हो और य क्लाइन आ सकती है। बिल्कुल वह सुवह का व्यू था और जब लेकिन जैसे ही वह खुला वहीं क्लियर हो गया था कि नहीं शुरुआत उत्ती खराब नहीं हुई। सीधा हम 200-day moving average से कुशन लेके खुले थे। वहीं पर एक क्लियर हो गया था कि नहीं मार्के आज शाहिद मूड में नहीं है। और हो सकता है कि मार्के आपको आज एक positively surprise करके भी दिखा दे। और जो हमने closing के शुरूरे में बात की थी थी ना आपने अगर वहां भी 21-800 की call ली होती न तो बहुत पैसा बना होता। वहां भी अगर आपने आज के bank nifty options ली होता तो बहुत पैसा बना और यही चीज होती है। इसे बोलते हैं हम trap trading यह क्या हुए है? आज क्या हुआ है? आज यह basically shot trap हुए है. आज सुबह सुबह सबने shot किया होगा. सुबह सुबह उटके सबने bank shot करे होंगे, PSU shot करे होंगे, bank nifty shot करा होगा. ठीक है ना? यह क्या है? यह basically जो आप देख रहे है यह उस उन वो जो shots है, उनकी covering है basically. यह समय वो हो रहा है मार्केट में. बिल्कुल shot covering है और I think यह सुबह भी हमारी अनुजर मेरी बात हुए थी कि exactly अगर हम 44-800 की rejectory को hold कर रहे हैं, एक वो reversal point है. और अब यह बजार पूरी shot covering में हो आपको कहा रहा था ना? वो 21-800 का call writer पि आज वो दोनों call writers 21-800, 46-1000 के trap होए हैं. बट यह forces जो है, वो है PSU's, यह forces जो है, वो है Reliance और यह forces जो है, वो है आपका SBI. थोड़ा से एक perspective से और बात कर लेते हैं कि प्रशान्त, अभी कुछ दे पहले जो अनुजर में बात कर रहे थे कि देखे, Reliance तो चली रहा है. SBI चल bank चल रहा है, ICC bank चल रहा है, ICC bank थो हमने सुभे भी spot किया था. क्या इस reversal में आप IT में पार्टिसिपेट करेंगे क्या? एक cross question पूछ रहा हूँ है. तो विरु जी, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि जो BIDCAP IT है, यहाँ पे मुझे ज़्यादा बैतर स्कूब, आज़ी हो र वो 814, मेरी recommendation होगी कि 810 stop loss रखें, मैं यहाँ पे expect कर रहा हूँ कि कम से कभ यह 870 तक जाएगा, तो यहाँ एक opportunity मुझे अच्छी दिगर है, और अगर हम frontliners को देखें, तो यहाँ मुझे लग रहा है कि overall TCS काफी positive लग रहा है, यहाँ पे भी निचले रेवल्स पे buying आई ह 4,100, almost करीब है उसके, तो यहाँ पे 4,050 stop loss रखें, 1% risk रखें, आप buy किजिए for targets around 4,225. Okay, चलिए, अब चंदन को जोड लेता है मैं साथ, चंदन जी, good afternoon, क्या trade लेकर आए हैं? बिल्कुल काफी अच्छी recovery होई है, और key level से market turned हुआ है, तो sentiment वापिस यहाँ पे सुधर है, 21,515 इस पूरे मूग का retracement है, तो 21,515 से 22,200 के वापिस हम level रखेंगे, trading idea wise बात करें, तो मेरा यहाँ पे recommendation रहेगा मारूती पे, मारूती पे आप देखोगे कि एक तीन दिनों के consolidation के बाद वापिस एक perfect bullish candle बना है, और इस तोग अपने new radar के लिए तयार हो रहा है, multiple barrier को निकलते है, 4-5% की Israeli scounter में बनने चाहिए, in fact मैं यहाँ पे note कर रहा हूँ क goal and winding भी देखने को मिल रही है, तो 10,700 के support से मारूती पे खरीदाली की सला रखेंगे, उपर में 11,500 तक के target बनने चाहिए, अच्छा मैं एक चीज़ कहूंगा अब वीरू, आपको ना एक थोड़ा सा एक test कराना चाहिए, कि कहीं आपके तारतों ही उड़े होए चंदन के सा किसी तरीके से, चंदन आप यकीन नहीं मानेंगे, अभी आपकी call से, जस्थ पहले मुझे वीरू ने WhatsApp किया था कि मारूती का intraday मूँ देखो, कुछ हो रहा है यहाँ पर, और अभी अभी आपने मारूती की call ले ली, मतलब कई वार मैं रेखा है कि चंदन का mind वीरू रीड कर लेते हैं, काफी घर, मारूती में अच्छा मूँ आया, वो ट्रेड बहुत शांदार और यह चंदन की call भी है मारूती पर, meanwhile वीरू, I think प्रिशान जी के पास एक अपडेट एक्सिस बैंक पर एक बार ले लेते हैं, उसके बाद कुछ और शॉक से बात करेंगे, प्रिश अब होगी इनिशल जो स्टॉप्स लवस्ता उसको रेस करके, अभी 1078 पर लाईए जो कोस्ट के ऊपर होगा, in fact, अगर आप फ्रेश बाइंग भी करना जाहे, तो भी 1078 की स्टॉप्लास से कीज़े, आप मुझे लग रहा है, यह स्टॉप्स तक नॉन-स्टॉप जा सकता ह और रॉल एक बहुत स्टॉप्स ब्रेकाउट बैकबाइ वॉल्यूम्स आया है, ओके मीनवाइल वह 21800 की काल वीरू अब 106 रुपे होगी, निफ्टी की, और बहुत इंट्रेस्टिंग है, अब एक चीज़ देखनी होगी आपको, कि अब कितना कल का गैप अप मार्केट अ अच्छा, एक और चीज़, यह तो हम एक्सपेक कर रहे हैं कि कल गैप अप है, शाम को अभी पता नहीं है कि गैप अप मार्केट का टेक्चर दो दिन से वापस चेंज हो रहा है, वो सेलोन रैली वाला जो टेक्चर था, लेकि क्या होता है, टेक्चर इसी तरीके से बदलत होगा, दो-तिन दिन से डे हाई पर बंद हो रहे हैं, यह एक अपने आप में एक पॉजिटिव है, कि आप टेक्चर वापस चेंज हो रहा है, और यह क्लोस तो बहुत शांदार, आज सुबह किसने सोचा होगा, हैंड अन हाट, मेरी कास से किसी नहीं सोचा होगा, जब हमने कि फॉर्गेट अबाट रिकावरी, हम 21.800 के ओपर निफ्टेंप और 46.000 के ओपर बैंक निफ्टेंप बंद हो जाएंगे, आई डूंट थिंग किसी नहीं सोचा होगा, सुबह वीरू, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुस ही करें आप अनुच, मेन्वाइल, वो कहते हैं न जो मारूती का प्राइस है, तो आज किन-किन स्टॉक्स तें अपना हाई लगाया, एट 10993, इस रिलाएंस एट अल टाइम हाई, मारूती एट अल टाइम हाई, दस नो सुपिछ चानवे, चंदन के भी भी कॉल थी है, चंदन इस फ्लैक को प्लेक करने के लिए, अभी हमार को यहाँ पर 8,000 की कोल में अन्वार्णिंग डेखनों को विलिए और इसके लिए 3-5% की रेली और फ़र्दर हम देख रहे हैं, ओप्सेंस के डेटा के तरह आप ध्यान रखे, तो आप 11,000 का 8,000 की कोल ले लिजिए, लगबग 117,80 के बीच में लिजिए इस कोल को, 110 का तुरू आप इस मुमेंट को प्ले कर सकते हैं, ओके मारुती की 11,000 की कॉल ले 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 फिर ये एक उप्शन हो सकता आपके लिए, अब एक काम करते हैं, कुछ और स्टॉक की बात करते हैं, पिछले 3 सालों में दुनिया कहां से कहां पहुँच गई, बाजार को ये देख लि और शेरोडस पूछ रहे हैं कि मेरा शेर आखरकार क्यों ने चलता है, सुमित ने लिस्ट बनाई हैं उन शेरोडस की, सुमित गूर आफटरनून, एक बड़ी सूची है, इन फैक्ट और ऐसे सूची है, जब दिगजों से भरी हुई है, जहां पर पूरा बाजार जोरदार अफ़ार में हैं, मिड कैप, स्मॉल कैप, जबरदस तेजी में हैं, लेकिन कुछ शेर ऐसे हैं जो वही के वही खड़े हैं, जहां वो तीन साल पहले थे, एक एक करके पहले बजार के रिटान आपकी स्क्रीन पर आएगा, निफ्टी, 43% इस तीन सालों में चला, सैंसिक्स क वही का वही खड़ा है, 11% के आसपास का एक positive return यहां जरूर देखने को मिला है, इसी duration में, जिस duration में बजार के तनी बड़ी जोरदार तेजी आप देख रहे हैं, इसी duration के अंदर, HDFC बैंक करीब करीब 11% नीचे, कोटा गोहिंदरा बैंक 11% नीचे, UPL 10% नीचे, रैमको सिम दूसरी सबसे बड़ी footwear company, श्री सिमेंट, देख की तीसी सबसे बड़ी cement company, करीब 2% नीचे, फाइजर, among largest pharma company, 2% नीचे, इसके अलावा, देख की सबसे बड़ी footwear company, relaxo, 0% गर return, डीवी स्लैब, largest API manufacturer, करीब-करीब 0% के आसपस का यहां पर भी return, इसके अलावा, कुछ और नामों में, दूसरी सबसे बड़ी gold finance company, मनापुरा, डाबर, 1% return, वोल्टास, 2% return, डॉक्टरलाल पैटलैब, 2% return, देख की सबसे बड़ी gold financing company, मुथूट, करीब-करीब 4% का positive return, यहां से आता हो दिखाई पड़ा, और साथी साथ, इंचुरेंस पेसे, ICCA Prudential, TTK Prestige, देख की सबसे बड़ी FMCG company है, हिंदुस्तान, यूनी लीवर, ICSA Lombard, और औरविंदो फार्मा, यह कुछ ऐसे नाम, जो कि इस पूरी duration में, जबकि बाजार ने इतनी बड़ी तेजी दिखा दी, लेकिन अपने बने शेतर के दिगज होने के बावजूद भी, इनमें बहुत ज़ करीब करीब 600.2 पर, शालिस हजार सततर पर, बैंक निफ्टी इसन है, और एक पर ज़रा निफ्टी और बैंक निफ्टी का कॉंट्रिबूशन देखते हैं, दोनों का, और एक बहुत इंटरसिंग चीज दिखा दा हूँ में इसमें आपको, निफ्टी में, आज सबसे ज़् का कॉंट्रिबूशन 30 पॉइंट का, और रिलाइंस का करीब करीब 21 पॉइंट का, फिर आईसी इसे बैंक और एक्सेस बैंक, और अब लेकर आईए, बैंक निफ्टी कॉंट्रिबूशन उसमें आप ओविसले दिखेंगे सबसे उपर SBI को, 211 पॉइंट का कॉंट्रिबू लेकिन उससे पहले कुछ और स्टॉक्स को रिविजिट कर लेते हैं एक बार जहां पर इससे में आपको मोमेंटम दिख रहा है, एक बार हीरो मोटर कॉप वापस लेकर आईए, यह स्टॉक्स भी अब तयारी कर रहे है, तू विलेस में आज सुभे बजाज में मुमूध थ आईए, एक बार टाटा मोटर्स की ट्रेजेक्टरी रही है, ध्यान रखेएगा कि ब्लॉकबस्टर नंबर्स के बार यह स्टॉक चलता नहीं है, थोड़ा करेक्ट करता है, तो इसके बार सीधा निकालता है अपना प्रीविज अल टाइम हाई, और नॉर्मली यह स्टॉक 10 20-day moving average के बीच में bottom होता है, कैस बार भी यही काँगा है, टाटा मोटर्स का स्टॉक एक बाद चेक कर लेते हैं, इस पर चंदन आपका कोई व्यों सिंस आपने मारूती पर बात की थी, क्या टाटा मोटर्स में ऐसा कुछ स्वेंग दिख रहा है आपको? बिल्कुल टाटा मोटर्स भी अच्छा लग रहा है और अनुची निफ्टी ओटो में मेजर रिकावरी देखने को मिल रही है, पिछले 4-5 दिन का करेक्टिव मूँ कम्पलीट हुआ है, और निफ्टी ओटो इटसेल्फ यहां पर रिकावरी दिखा रहा है, मारूती अल्र दिखोगे 200-200 दिनों में कभी भी इसने वह मुईंग आवरी नहीं तोड़ा है, हर बार 50 दिन मुईंग आवरी इसके आसपास आके टर्न हो जाता है, और आज के तिन जो इसका प्राइस बिएवेर बना है, वो 4-5 दिनों के करेक्टिव मूँ के बाद बना है, तो परफेक् पर चंदन भी हमारे साथ थे, गुरुकुल में, और वाइस से, हावास से पूरा लगड़ा है कि तबेज जो है वो ठीक नहीं है, टेक केर चंदन, मीनवाइल आज अर्णिंस में MNM के नंबर्स भी आए, MNM के नंबर्स अच्छे थे, I mean in all front, I think, top line, bottom line, EBITTA, margin, सारे प्रस खरीदारी के राय काफी लबे समय से रही है विरेंदर और अठार सो पचास के लक्षांक में जारत किये, आकड़े अभी आएं तो थोड़ा अभ्यास करना पड़ेगा उसको लेकर के, लेकिन खरीदारी के राय बढ़ करा रहा है, MNM के चलिए, अब बात करते हैं हमारे Big Market Voices में, Bazaar, Sectors और कमाई के लिए Shares पर शर्चा करने के लिए हमारे साथ Mbit Asset Management के CEO Sushant Bhansali जुड़े है, Sushant जी, Good Afternoon, क्या आज और कल का जो Price Behavior है, उसको देखके एक verdict मिल रहा है कि हमारी Market तयार है अब वापस एक बड़ी आउट-performance के लिए, और चाहे Global Market में कुछ भी हो, हम इसको इगनोर करके अपने दम पर बढ़ने को तिया रहे हैं? तो rate cut जो लगातार डिले होता जा रहा है, उसका effect इंडिन मार्केट पे लगनी रहा है, कि F.I.N.E. आएंगे चलेगा, पर नमस्टेक इनवेस्टर जिन्दाबाद, क्योंकि आपने बात की है, तो एक जो सबसे बड़ा talking point रहा है पिछले हफते वो रहा है PSU's, क्योंकि यह buying के मौगे तलाश रहे हैं? कि government वाले shares form को देखना नहीं है, increasingly काफी institutional investors और retail investors जून रहे है, PSU-led company से, तो shareholding करके जोश्टिक मारे था, वो निपल रहा है, और जो company अच्छी बहुत दिखनाएगी, बनी private, public sector, I think investors वहाँ पे जुकाव रहेगा, और बाजार वही पे पैसा बनाएगा. अच्छा सुसान जीब, धीरे धीरे, थोड़े ifs and buts के साथ, थोड़े confusion के साथ, approximately इस मंच पे भी हम जितने लोगों से discussion करते हैं, उन्होंने completely avoid category में भाई, इस चूना ही नहीं है, IT को रखा हुआ था, but in doubts के साथ भी IT अपने all time high की नजदीग खड़ा है, and especially बहुत strong price view हमने दिखा यहां पर, mid-cap IT का, आपका view सरा IT पर क्या कह रहा है इस वक्त, और आपका जो जुकाव है, वो mid-cap IT या फिर large-cap IT पर इस वक्त? हम IT पर काफी ताइम से धूलिश है, पिष्लिवार भी जब जनुरा है था, IT was one of the preferred sector, जो मैंने बुला था, और if you look at IT में, मन्दी IT 2022 से, 2021 तक IT एकडम जबरतस्त चल रहा था, और 2020 में जब से recessionary fears आये, दिमाग में लोग मुखे कि US में recession आ सकता है, जब से IT sectors took a big meeting, और जैसे-से inflation वाला data आ रहा है, उसे बढ़नी रहा है कि US में मन्दी आ रही है, और इस हिसाब से, I think, जिन रोगों ने IT से मुख लिया था, वो अबस उसक्तर जुखा हुआ रहा है, हमारे portfolios में हमने IT पे sort of reasonable weight और रखा हुआ था, इन IT companies, इधर से, I think, IT companies की growth, जो stagnant लग रही थी लोगों को काफी better रहेगी, next 2-3 साल से, हमने, हम 2-3 साल से बोल रहे हैं कि IT sector में structural growth है, next 10 साल के लिए, पुरा world digitization की तरफ नहीं हो रहा है, और इन IT company के बिना, world digitize नहीं हो सकता, इसलिए a structural growth story है, और large, mid, small, I think, सभी segments में IT में अच्छा growth रहेगा, definitely mid caps में growth ज्यादा है, इसलिए valuations भी थोड़े पंजी है, as compared to large caps, और जिशी थाप से हम देख रहे हैं, across the sector, not just IT, जो कंपनिया earnings deliver काना पा रही है, उनका share price भाग रहा है, उनको और multiple मिल रहा है, और जो अपनी जो growth maintain नहीं रख पा रही है, investors की affections के मुताबे, उनको काफी, I think, लुक्सान हो रहा है बाजारों में, और यह trend, I think, I think, continue rate, ultimately, investors earnings देख रहे हैं, और कुछ नहीं देख रहे हैं, तो अजर earnings growth आती रहेगी, earnings आती रहेगी, तो commit cap हो यह लाज का, I think, IT now please deliver करती रहेंगी, share orders के लिए रटार. Okay, अच्छे, sir, commodities में इस पक्त बहुत कुछ चल रहा है, I mean, cement भी अच्छा रहा, earnings भी अच्छी रही, में कुछ कंपनियों के तो बहुत इच्छी थे, earnings, more or less price बहुत strong है, मतलब stocks के, हमने metals को all-time high पे देखा, इसका थारा सील को देखिया, JSW Steel, JSPL, और chemicals की जो कहानी वो थोड़ी खराब हो गई है, तो commodities में सर आपका strong condition कहाँ पर है, और स्पेशली फेर्स, नोन-फेर्स, अगर मैं metals तकी strict रखो अपने आपको, restrict करो, metals पर आपका विल्यों? हम जनरली जो cyclical sectors होते हैं, metals वगरे उनसे दूर रहते हैं, बिकास हमारा investing लिश्टा है, long-term investing का है, और trading कम है, तो इस mindset से हम लोग typically metals और companies से दूर आते हैं, although I would say that there are many structural groups, जोरी जोसे भी आपने cement वगरे की बात की, वो इंडिया का infrastructure creation इतना हो रहा है, यह थोड़ी structural बनरे हैं cyclical से आपकी है, cyclical भी रहती है सिर्फ pricing में, और last 2-3 quarter से हम देख रहे हैं, cement companies के at least results काफी अच्छे हो जा रहे हैं, उनका जो EBITDA button है, वो बढ़ रहा है काफी companies का, और revenue button भी बढ़ रहा है, जो margin compression होगा था last year, वो अपसर से वर्स हो रहा है, तो cement हमको अच्छा लगता है, as a structure surely from an infrastructure perspective, और otherwise chemicals की बात करें, definitely chemicals हम कितना भी बात कर ला है, commodity रहेगा, especially chemicals is just a segment of it, but overall in this whole chemical phenomena, we are Indian companies are price takers from global markets, तो उस हिसाब से, जो companies जिनके पास unique products हैं, जिसमें global pricing का impact नहीं आ रहा है, वो अभी भी अच्छी earning रोग देनी, अगर आप chemical companies के results लेखेंगे, जो अभी तक आए हैं, उसमें से, I think, सिर्फ तीन या चार companies अच्छी आई हैं, जो अभी तक अपनी revenue और EBITDA और pet group manage, maintain कर पा रहे हैं, बाकि otherwise the last 5-6 quarters हम जेखने हैं कि chemical companies के नतीजे इतने अच्छे नहीं रहे हैं, और इसी वज़े से investors का भी, उनमें invest करने का मून अभी कम है, हैं, as a sector हमको लगता है, chemicals bottom-up हो गया है, अन्निक्स के इसाब से, तेजी कब आएगी इन अभी शायद एक चार दो quarter को और रहों को करना पढ़ेगा, supply chain globally because of geopolitical issues and other issues जो supply chain disrupt हो रही है, last 2-3 quarters में और trade rates का तरिके से बढ़े हैं, उसका बड़ा impact exporters के आएगा, इन अभी शायद कापनी में, हमारे हैं साब से, जो कमक्या यूनिक प्रोडक्स बना रहे हैं और एक्सपोर्ट कर पारे हैं, ज़िके प्रोडक्स इसी भी प्राइस से बिखेंगे, वो चल्दी रहेगी, और जो import substitution stories है, जिसमें काफी फोकस है कि इन कंपनी इसको outside करें कि जो इंडियर में इंपोर्ट करते हैं, उन में इसको स्वधेशी तरहिके से बनाएं, वो कंपनी इसको काफी अच्छी चल्दी रहेगी, विकास वहाँ पे इसक ग्रोड़ काफी अच्छ रहेगा, अच्छा एक चीज है यहाँ पर, लाज प्राइवेट बैंक्स, यह मार्केट के लिए अभी भी सरदाद बने हुए हैं, और खास वह से जो सबसे बड़ा बैंक है वो, यहाँ पर कब बैंक शुरू होगी? I would say कि जो लाज स्टॉक्स हैं, वहाँ पी जब तक FPIs नहीं आएंगे, तब तक कुछ इंपक्त नहीं आएगा डॉमस्टिक बाइंगा, डॉमस्टिक फ्लो अच्छे हैं, बट जैसा हम देख रहे हैं, इस्टुशिशन साइट पे और रिटें साइट पे, फ्लो अच्छे हैं, अच्छे हैं, अच्छे हैं, अच्छे सुशान जी, अभी आपसे सेक्टरगारे बात करना चाहूंगा, आटो में, आटो में TVS पहले से स्ट्रॉंग था, हीरो मोटर कॉप ने बजाज आटो ने पिछले चार महिने में बहुत स्ट्रॉंग प्राइस परफॉर्मेंस थी, अब एक बार टारा मोटरस ने फिर लील लेना शुरू किया है, इन फेक्ट आल-टाम हाई पे है, आटो में, आटो में, आटो में, आटो में बहुत से स्ट्रॉंग था, था पर लिदे बहुति तो इस थाइप के हर इस थी, हछी ओोपर्टरिटी लग रही है, जैसे ही आटो से इससे इकनों में आटोसलेट भी है, और अटोसेक्टर ओक्ष तवक ने अच्छा करेंगा। और एंसले वे कम्टीज में काफी बड़ा प्रियरोने अभूद है अच्छा सर डिफेंस में कोई खास कंपनी I mean H.A.L. ने तो खैर कमाली कर दिया B.D.L. ने कमाल कर दिया मजगाउं डॉक ने काफी बड़ा मूव दिया I mean कोई खास कंपनी डिफेंस पेस में इस पक्त डड़ार पे है कोई I think जिस सबसे बज़ट आया है बज़ट में डिफेंस का अलूपिशन कोगा कम हुआ है I mean as has the growth which people are expecting compared to over last two or three budgets and government ने I would say fiscal students को ज़्यादा ने तो दिया इस budget में which is very good तो नए budget में जब आपस July में पुरा बज़ट आएगा उस समय I would say कि शायद डिफेंस कंचियों में फिर से growth की लोगों expectation लेगी अगर government अपना allocation बढाती है और डिफेंस बज़ट में growth ज़ड़ा देती है compared to what they have done in the world about So I think तर तक investors को बेट हमना चाहिए है डिफेंस सेक्टर में Otherwise अगर आप long term के लिए invest कर रहे हैं I think market leaders है को भी सेक्टर में They will always be I would say making returns for investors So जब जब opportunity देता है बाजार कुछ बड़ा जटका लगता है Investors के पीसी particular सेक्टर में और बाजार में उसमें अच्छी जो market leaders companies है हर सेक्टर में I think उसमें invest करके Okay, चलिए अब Sushan जी बहुत बहुत शुक्री हम ऐसा जुड़ने के लिए Thank you so much for your time चलिए अब कल की त्यारी करेंगे क्योंकि market आज शांदार momentum लेकर जा रहा है हलाकि towards the end bank nifty हलका सा higher level से slip wall लेकिन nifty में कोई problem नहीं है nifty एकदम day high पर अब T stocks और कुछ selective PSUs इन सब में शांदार moment हमें इस समय कल के तियारी करेंगे पहले यतिन के पास चलते हैं dealing room चेक के लिए यतिन वटाईए डीलर्स कौन से दो stocks पर recommendation दे रहे हैं Good afternoon, देखिए दो stocks जो आज dealing room में काफी चर्चाम हैं सबसे पहले IOC और oil marketing pack का हो या oil and gas stocks हो सरकारी companies में, dealers वहाँ पसंद की कर रहे है अच्छा open interest का edition भी आपको देखने को मिल रहा है OMCs में यहाँ IOC में एक बड़ा domestic mutual fund खरीदारी कर रहा है और dealers को लगता है positionally stock 190-200 भी दिखा सकता है और फरवरी series की बात करें तो fresh buying यहाँ देखने को मिल रही है काफी अच्छे momentum में stock है और dealers को लगता है कि IOC में एक further momentum आता हुआ दिखा दे सकता है short term में तो positional basis पे यहाँ खरीदारी वो करवा रहे है अपने clients को और क्यूंकि private banks आज low level से अच्छे चले हैं और काफी FIs यहाँ buying कर रहे है Axis Bank एक stock है जहाँ डीलर्स को लगता है BTSD की trade लेनी चाहिए open interest में 3% का edition fresh buying देखने को मिल रही है और यहाँ भी डीलर्स को लगता है कि 20-30 रुपे का trade यहाँ एक दो दिनों में बन सकता है उपर की तरह बिलकुल बहुत शुक्रिया यहाँ थिन थोड़ा सा बैंक निफ्टी एक दम से पिछले तीन चाह मिंटों में इसाद एक एक सब्सक्राइब का इंपक्त हो सकता अगर इसका मुझे थोड़ा सा एक पांच मिनिट केंडल या एक टिक पर टिक दिखा दे बैंक निफ्टी का अभी हम इसमें 46,000 के उबर गए थे पर वहां से थोड़ा सा बैंक निफ्टी में क्लेली आया है 45,800 के बीचे आगे थोड़ी से तो तो अट्स दे यह क्या हो जाता है कई लोग चेस करने लग जाते हैं कि एक्स्पारी हे चलो में चेस करता हूं आज की आज यह देखिए यह आज की केंडल्स हैं और लास की दो तिन केंडल्स जो हैं एकदम से रेड़ केंडल्स भी आई हैं तो वह थोड़ी सी इन फाक्ट आप 46,45,750 और निफ्टी भी 21,804 तो ठीक है अभी भी यह क्लोज अच्छी माने जाएगी एक काम करते हैं मुंटम को देखके क्या करेंगे बिल्कुर लेना चाहिए और भी होना चाहिए बीटी स्टॉक जो मैंने चुना है इस फक्क गुडाफ कुन दियो और वो है सर्फ केमिकल बास्केट से टेल करा है 235 काफी है तक क्यार कट ब्रेकाट मिला है स्टॉप कोगा 2340 का सिफ 14 अब चंदन आपके कहरी कर रहे हैं? पानसो पंद्र का स्टॉप लोस है पानसो बया लिस तक के टागेट आपको इंडियन बेंक में बनने चाहिए पानसो पंद्र करेंगे प्रशान्त आपका ट्रेड विरुजी एलाइसी हाउजिंग पानाच 635 पे ट्रेड कर रहा है ये मुझे अच्छा लगए काफी स्ट्रेंद नजर आ रही है और विस दिनों के आवरेज पे जबी भी आया है उसने एक अच्छा बाउंस दिया है तो यहां पे मेरा स्टॉपलास होगा 624, 624 और मैं एक न्यू स्टॉइंग आई तो 675 मेरा टालेट होगा 675 है राजेश सत्पुते जी आपका ट्रेट विरेंजी देखिए मेरे नजर है कैपिटल गूड स्टॉक्स पे अगर उसमें से एक देखिए कोल गेट अच्छा लग रहा है दूसरा जो है वो नेसले मुझे लगता है कि नेसले में एक बड़ा बाइंग हो रहा है या आदे ग है मेरे हिसाब से इसका टागेट होना चाहिए 2540 से लेके 2560 तो इस सब बाइन नेसले 2480 चल रहा है तो 2475 का ब्रिकाउट था तो मैं स्टॉप लॉस्ट होंगा 2460 और बाइ करूंगा नेसले मेरे हिसाब से कल यहां पर अच्छा स्विंग मिलेगा पर अच्छा बोलना चाहरे थे आप राजेश जी शायद केपिटल गूड्स बोल गए लेकिन ठीक है काल समझ में आगी नेसले कोल गेट नेसले कोल गेट नेसले दोनों में बाइक कॉल आचुकी है मानस आपकी कॉल रहेगी है तो देखे टीवेस मोटर्स पर खरीदारी कर है तो 2064 का आपको स्टॉप लगाना है और 2150 2150 के टार्गेट सट करने है टीवेस मोटर्स के फूचर में 2100 कॉल आप्शन बैयाने सुपर पर टेट हो रहा है महां पर खरीदारी कर सकते हैं 34 रुपीस का स्टॉप्शन में स्टॉप लगाईए और साथ रुपर की टार्गे तो टेट्स पूरे हो गए यहां पर अचा गौरांग जी से भी चलते चलते रिकेट लेंगे लेंगे लेकिन आते हैं पहले रनीती पर आते हैं अनुझ वो जो एक्स्ट्रा प्रियम शाद हम कल सुबह बात कर रहे थे वो काभी वह तक मिल भी चुका है और शायद इस प्रा किर के रिकेवरी पर शाद फोकस क्या हो उस मद्दे ने जरा बरनीती क्या होगी बिलकुल 100% देखे वीरू एक चीज़ मैं कहूंगा इसको पिंच ओव सॉल्ट के साथ लें कि यह हो सकता है कल सुबह की सुबह आपकी स्ट्राइटी ना चले ठीक है ना लेकिन मार्केट ने आज एक वर्डिक्ट दे लिया है कि लॉंग पोजिशन को घर लेकर जाई है इस समय और एक जो एक जो एक जार बहुत जादे बहुत जादे है ग्रम से ओरबाट हो गया तो सब्सक्राइब का डिक्लाइन आ गया है है से निफ्टी में तो उसने आपको एक मोका दिया और र इंडिया हो यहां पर जिस तरीके का मोमेंटम बना है मुझे लग रहा है कि आप उसको कारी करें सब्सक्राइब कर सकता है अब एकदम एग्जैक्ली सही बात बोली आपने यूएस मार्केट ने कितना प्राइसिं के रिकावरी को कितना हमने प्राइसिं कर लिया और दूसर अगर मान लिजा यूएस मार्केट में रिकावरी नहीं भी आई ना तो भी मार्केट उसे डरेगा नहीं क्योंकि आज मार्केट नहीं डरा इतना कुछ होने के बाउजूद आज मार्केट के पास सब कुछ था गिड़ने के लिए बॉंड यिल्ट, डॉलर इंडेक्स, कूर मेरे कहाल से मोमेंटम बुल्स के साथ है वापस मोमेंटम बुल्स के साथ है और एक बात तो है वाकई अगर आप पिछले 23 जनवरी से अब तक देखें तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, वाटम्ट है निफ्टी बैंक का टून डिमा क्यास पस टून डिमा पे अब बुल्स निफ्टी का सवाल है अगर मैं इस चार्ट को कुछ दे के लिए वीकली चार्ट पर कनवर्ट कर लूँ, अभियाद रखी का हलाकि दो दिन बाकी है आज की जो लोवेस टेजिक्टरी है एक बाफे से वो प्रूव करती हुए कि निफ्टी के लिए जो वीकली चार्ट पर टेन विमा है वो काफी एक स्ट्रॉंग सिपोर्ट के दौर पर काम करता हुआ, बट पर इस डे, यह दिन बिलॉंग करता है, रिलांस को आपकी स्कीन पर आएगा, रिलांस ने जो मोमिंटम जेनरेट किया, वो जो आप डिफरेंशल देखरें हैं बिटून दे प्राइस परफरमेंस अफ निफ्टी बैंक, वो रिलांस इंडिस्ट्रीज का बनाया हुआ है, एट टू नाइन सिक्स पोर, डेक्टर साब एक बार एक नीचे अगर समय की पाबंदी नहीं है, थोड़ा समय दे सकते हैं, तो मेरे ख्याल से ये स्टॉक बाउंस बैक करता है, नतीजों को लेकर के कोई ऐसी खराब आंकड़े नहीं देखे थे, लेकिन बाकी जो अन्या गोशनाई की गई थी कंपनी के तरफ से उसके कारण ये लुड़ पर हमने एक व्यू लिया था जब रिजल्ट्स के बाद की उन्तालिस सो पचास के करीब के लेवल्स और इसी सीरीज में शायद 4200 तक के लेवल्स पॉसिबल है, वो जो मोतिलाल के टार्गेट थे, दो दिन बड़ी राली के बाद इसमें का इसमें का इसमें का इसमें का इस अगर यहां पर क्लोज हो गई तो यह जो हमारा उसके बाद 9th February का जो कैंडल बनाता उसके क्लोज के ऊपर शायद क्लोज होने के तयारी हो रही है यहां पर मानस क्या नए टार्गेट्स सेट के जाएं आप ट्रेंट के लिए अच्छी मानस से अच्छी संपक हो नहीं रही यहां पर प्रिशान जी आप वियू दें के अच्छा थीके कुछ गड़बर हो रही है इसमें चंदन आपका कोई वियू है के ट्रेंट पर एक्षिली मोतिलाल के तो कॉल ही रही है ट्रेंट पर सबसे ज्यादा पॉजिवे मो बिल्कुल अनुजी आप बोल रहे है वीरू माइंड पढ़ना है मेरे को अगर आपने भी माइंड पढ़ना सुरू किया है विटीस्ट के लिए मेरा आज का ट्रेंट ही हम निखाल के रखे है मेरा हैसा मानना है कि इमिडेट बैसिस पे आपको 3-4% का मोमेंट बनेगा मोज पढ़ना शायद आजाता है ना वीरू लेकिन शांदार मोमेंटम है ट्रेंट में और यह बहुत बहुत शांदार क्लोज है आज का जो क्लोज हो रहा है यहां पर बिल्कुल ट्रेंट का अचा मैं शायद एक चीज़ मिस कर गये हैं यहां पर जो स्टॉक्स अल-टाइम हाई जो आज अपने अल-टाइम हाई पे क्लोज हो रहे हैं और एक स्टॉक और लिकाईएगा जो इस पैनल में बहुत बाहर बात हुई है प्रकाश सर से HDFC AMC at 3797 जो सुबह आज आज आशीश चत्रुमुता की कॉल भी थी ये भी आज अपने अल-टाइम हाई पे क्लोज होगा और पेदली अलाइंड है नॉमबर 19 के उस प्राइस के जब प्राइस यहां तक गया था पट्टिका नहीं था आशीश चे आपकी स्प होना चाहिए HDFC AMC का 4000 के तरफ कोशिश वहीं पोने जाने की और मेरे काल से वहां तक चला जाएगा matter of time इसमें जब भी कोई डिफ मिलती है HDFC AMC में बाइंग अगर आज अब भी वक्त है तीन साथ मिनट का अब भी किसको लेना है ले सकते हैं स्टॉप लाना पने का 3740 एक ट कल की IT की recovery प्ले करनी है तो relative strength पर ध्यान दीजिए जैसे आपने बोला ना HCL Tech आपने पिक किया ठीक है और देखे और अलड़ी काफी recovery आ चुकी है वैसे जो दूसरा stock मेरे खाल से पूरी के पूरी theme को represent करता है विप्रो के हमने बात की शो के शुरू में बात की शो के ठीक है यह मेरे खाल से इसका all time high होगा अगर इसकी plate आजाए वो all time high और low वाली क्योंकि 52 week high इसका all time high भी था और एकल के case में और इस पर हमने काफी बात भी की थी एक पर इसका 52 week हाँ यह देखे तेरा फरवरी मतलब कल भी all time high लगा है इसने आज भी all time high लगा है जो stocks weak market में all time high लगा है उन में momentum काफी शानदार है तो यह एक और stock हो सकता है विरो जिस पर आप नज़र रख सकते हैं कल के लिए OFSS यहां पर औरेकल फिनेशल्स पर नज़र रखेगा अच्छा जब जब ज़ जा रहा हूं स्टॉक्स को देखने के लिए मारुतियर all time है एक कोल इंडिया कोल इंडिया भी all time high पर रहा है गजब रहा बदा रहा है आजका और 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 अट 567 अच्छा कैनरा बैंक भी डे हाइप आके खड़ा हो गया बचाच आच ओटो यह भी आज अपने all time high पर close हो रहा है 8121 पर index के कितने सारे stocks जो है आज all time high पर close हो रहे हैं और मेरे ख्याल से अगर मैं गलत नहीं होगा तो एक बार हीरो मोटर कॉप का चार्ट देख लिए एट 4823 नो इससे बहतर close हम लास्ट विक देख चुके हैं और अच्छा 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 एक Tata Motor Squad देख लेत एक last comment लेना चाहूंगा that's on NMDC प्रशांथ NMDC पर क्या व्यू है अपका इसमक्त अच्छा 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 है मेरे इसाब से इसने अपना 10 दे में को भी आपके सकते की ब्रिकाउट दिया है और 234 के आसपास का ये क्या सप्लाइ पॉइंट था मेरे इसाब से ये जो शॉट को रिंगे थोड़ा और तूल पकड़े की करीवन 242-244 तक तो अगर पोजिशन है तो आप इसमें बने रहे क्योंकि मेरे इसाब से ये चलेगा तो 232 का स्टॉप लॉस होगा और लॉंग कॉप लेकर आईए क्योंकि उस न्यूस के बाद एक बार के लिए स्टॉप में प्रॉफिट टेकिंग आई लेकिन अब वापस डे हाई पर जाने की तियारी कर रहा है बहुत वोलेटिलिटी रही यहां पर है के बेदानता का चार्ट एक बार वो देख लेते हैं और उसके बाद बैन की बात करेंगे लेकिन बेदानता आएगा आपकी स्क्रीन पर चलिए यह देखिए यह समय फूरी सी प्रॉफिट टेकिंग वाद वापस डे हाई पर सवा चार परसेंट उपार रहा है चलिए बैन का मामला बता देते हैं आपको दो स्टॉक्स बैन में आने को तयार हो रहे हैं कैनरा बैंक और हिंदुस्तान कॉपर तो क्लेरी पी एस्टॉज में फिर वो एक मोमेंटम इंटक्ट है और वो दोनों के दोनों स्टॉक्स बैन में आने को तयार है समय पोजिशनिंग उस हिसाब से हो रही है यहां पर लेकिन देखिए निफ्टी वो एक बार के लिए पर तो क्लिरली वो लास्ट डिब भी बाई हुई है यहां पर और मिट कैप देखिए एक बार किसी ने सोचा था सुबह आज मिट कैप में इतना रिवसर आएगा इंटकाइप इंडेक का एक चार्ट देखते है और इंट्रडे रिवसर उसका देखते हैं क्या शांदर रह और लो कितना था है इसका 47,096 वहां से करीब करीब 48,404 मतलब 1500 पॉइंट की इंट्रडे रिकावरी मिट कैप इंडेक्स में यह तो मतलब बहुत शांदर मेरे ख्याल से आज की एक हाईलाइट में से गिना जाएगा जिस तरीके से मिट कैप इंडेक्स ने आज एक शांदर कमबैक दिखा है तो ओवरॉल मार्केट के लिए क्लोस काफी अच्छी अब इस चीज़ का ध्यान दखना है हमें कि क्या आज शांद को यूएस मार्केट में रिकावरी आएगी या नहीं आएगी लेकिन एक चीज़ तो बहुत क्लियर है कि हमारी मार्केट अब गिरने को त निफ्टी आएटी में ज़रू थोड़ी गिरावट रही करीब-करीब एक पसंट के हलागी ये डेलों से काफी अच्छी रिकावरी के साथ बंद हुआ लेकिन फिर भी करीब 370 पॉइंट नीचे निफ्टी आएटी उसके बाद बाकी के कुछ स्ट्रेंद्स देख लेता है यहां पर भी अच्छी तेजी आज फार्मा नीचे था आच माई सुबह एक बात यह भी हो रही थी कि फार्मा जिस तरीके से रहे मार्केट के लिए अच्छा इंडिकेशन है कि शायद एक बॉटम बनने के तियारी हो रही है पावर इंडेक्स करीब करीब 2% नीचे इस समय उसके अलावा बाकी के इंडेक्स देख लेते हैं स्क्रीन पर कैपिटल गूट्स इंडेक्स करीब करीब 1% उपर और PSU बैंक इंडेक्स वापस आईए PSU बैंक इंडेक्स पर साड़े 3% इंडेक्स उपर था इसमें बहुत बढ़ा कॉंट्रिबूशन स्टेट बैंक अफ इंडिया का था लेकिन 3.5% का मोमेंटम PSU बैंक निफ्टी में चलिए निफ्टी का हीट में आप लेकर आईए और देखते हैं आज किस तरीके की क्लोजिंग हो रही है मार्किट के लिए शांदार मोमेंटम के साथ हम क्लोज कर रहे हैं सबसे उपर BPCL सारे टॉप गेनर PSU BPCL 7% by the end यहां कल CNBC आवाज ने आपको exclusive दे थी कि एक बड़ी ब्लॉक टील होगी नॉर्मली ब्लॉक डील के बाद स्टॉक चलते हैं आज सुग हो एक्जिक्यूट वही SBI 4% उपर ONGC में 4% कोल इंडिया में 3% के मोग उसके लावा Axis Bank, Tata Steel, Bajaj Auto, ITC, Nestle यह कुछ और स्टॉक्स थे NTPC, Maruti में शांदार मोग आया, Tata Motors ने Towards the end अच्छा मोग दिया, Kotec Mahindra Bank, DVZ Labs यह कुछ और स्टॉक्स उपर की तरफ, Sipla और Tech Mahindra So basically, Pharma और IT माज थोड़ी सी correction थी, ध्यान रखेंगे, यह भी सारे stocks लोवर लेवल से उपर जरूर आए, हलाकि फिर भी TCS InfoSales को की नीचे रहे, इसके लिए थोड़ा सा impact यहाँ इन stocks की वज़े से आया ज़रूर रहा चलिए, अब आपको बताते हैं, सीधा सौधा का एक quick update, नीरज और अशिश की टीम लेकर आते हैं, पहले लेकर आते हैं अशिश की टीम, अशिश की टीम में क्या-क्या था, यहाँ पर अलुवालिया कॉंट्राक्ट्स, MTA Tech पर negative view लिया गया था, Dredging, और Ratan India, यहाँ पर positive momentum और जहां तक नीरज की टीम का सवाल है, उसको लेकर आते हैं, यहाँ पर नुवामा में अच्छे मूज़ा है, 13% के, इंडो टेक 10%, नालको में 10% के मूज़ थे, और सीक्विंट साइंटिफिक, यहाँ पर करीप 5% के मूज़, विरू कल मिलते हैं फिर weekly expiry पर, बिलकुल अ आज देखते हैं, यूज़ मार्किट में क्या होगा, लेकिन कल weekly contract के expiry, यहाँ निफ्टी के expiry होगे, फिर मिलाकात होगे अनुछ मेरी हर्ष्टा और नीरज जी और आशिश की सुबह मॉर्निंग कॉल में और उसके बाद मुनाफिके तेयारी हो, तब तक के लिए मैं उसक लिए एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदार stocks हैं इस समय. SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा, और 700 पे that will become the new 600, ये stock तहीर है आप 4 में जाने के लिए, ठीक न, अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तक तो 4 डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से दिर साल का व्यू मेरा है, कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा market को, उस हिसाब से मुझ लग रहा मैं रिसेनल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था, कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार stocks हैं इस समय, SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे ख्याल से अभी ये stock 700 cross करेगा, और 700 पे that will become the new 600, ये stock तो यार है आप 4 डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तो 4 डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से दिर साल का view मेरा है, कि उसम से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में, plus यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है, as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगा ने कहा था, कि हमारी जो fascination है ना, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, broader market में बहुत शांदा स्टॉक्स हैं, इस समय. SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खाल से अब ये stock 700 क्रॉस करेगा, और 700 पे that will become the new 600, ये stock त्यार है, आप 4-digit में जाने के लिए, ठीक न, अब obviously कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तक तो 4-digit हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से और साल का व्यू मेरा है, कि उसमें ये आपको massively आउट-परफॉर्म करेगा, मार्किट को, उस हिसाब से मुझ लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका risk reward favor में, प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है, as a deposit, ऐसी SBI के stock. नमस्कार, मैं हूँ दिपाली रान, आप देख रहे हैं, कमोटी कॉल, कमोटी वाज़ार के price section पर पहले रज़र रालते हैं, उसके बास strategies पर करेंगे focus, फटाफर से दिखाते हैं, आपको क्या रुचान देखने को मिल रहा है, सोने चांदी energy pack में और साधी base metals में कारोबार क स्थिति क्या बनी हुई है फिलहाल, एक एक करके से भी commodities आपके सामने लेकर आते हैं, गोल से शुरुवात कर लेते हैं, जहां पर international markets में तो हमने कमजोरी extend होते हुए देखी है, ही international markets में in fact, जो inflation के numbers जाए US के उसके बाद थोड़ा सा mood बिगरता हुए दिखाए दिया, four months के peak पर पहुंचा dollar index, two and a half months के highs पर US treasury bond yield, जिसका pressure हमने बूलिंस पर आते हुए देखा है, इसके लाब गोल से मैं अगर आप देखेंगे, तो 61,352 पर कारोबार कर रहा है, similarly silver के prices भी आपके सामने लेकर आते हैं, silver में थोड़ा दबाब भी देखने को मिला है, बेस मेटल्स की तरश पे कल हमने थोड़ी बाइंग आते हुए देखी थी लेकिन आज वापस से pressure emerge हुआ है, और 70,000 के नीचे silver slip हो चुका है, दिखाते हैं आपको energy pack, energy pack में प्रचा तेल, international markets में 82 dollars के आसपास hold कर रहा है, घरिलू बाजर में भी फ्लैट है, national gas लगातार गिरने के बाद एक्सेंड होते हुए, इस समय कोपर 707 पर, aluminum 1,4% नीचे है, lead flat है, zinc flat कर रहा है, trade, आप दिखाते है, agree commodity basket और शिरुआत करते हैं, spices के pack के साथ, पहले लेकर आएंगे आपकी स्क्रीन पर, spices का pack जिसमें जीरा आज भी कमजोर है, सवाइक पर से नीचे है, बाकि धनिय में मजबूत है, गौर्गम 2% उपर trade कर रहा है, कास्टर में भी सवाइक पसंड की तेजी देखने को मिल रहे है, तो यह तो रहा price action, अब बात करते हैं, strategies की, SMC Global KVP, Commodity Research, बना भारति हमारा साथ है, बना नमस्कार, बताइए आपकी top trading calls, नमस्ते दिपाली, यहाँ पर bullion counter मे action है, और action आज एगरी में भी है, तो मुझे लग रहा है कि गोल में पॉल यहाँ पर deep हो सकता है, 61,350 के करीब एक सेलिंग रिकमेंडेशन रहेगी, target 61,100 का होगा, stop loss लगाना होगा, 61,425 का, सिल्वग में भी यहाँ पर जो गिरावट है, आज के दिन पर यहाँ पर continue हो सकता है, तो 69,350 के करीब एक सेलिंग स्ट्राइजी अपनानी चाहिए, इसका target होगा, 68,800 का, stop loss लगाना होगा, 69,475 का, दो commodity काफी strong लग रही है, यहाँ पर एगरी counter में, पहला तो आपने बताया, caster है यहाँ पर, caster में एक बार 58,50 के करीब बाइंग कर सकते, इस पर 6,000 तक के targets यहाँ पर आ रहे हैं, stop loss लगाना होगा, 57,50 का, दूसरी commodity यहाँ पर ग्वार्गम है, ग्वार्गम में भी मुझे लग रहा है कि धीरे-धीरे gradually prices 10,800 की तरफ यहाँ पर बढ़ सकता है, तो इसमें भी buying recommendation रहेगी, 10,200 के करीब, target होगा 10,600 का, stop loss लगाना होगा, 10,000 का, तो यह रहे हैं आपके लिए strategies, अच्छा एक broader outlook बुलियंस पर आपका चाहिए, गोल पर आपकी क्या रहा है, वन्दा यहां से कम strategy थोड़ सा बड़ा perspective लेकर चले, international markets में 1991 पर तो आ चुके हैं बाओ, और कितनी जाने की probability दिख रही है फिलाल? अधिपाली हमेशा यह हम लोगों ने बाते करी, जो first quarter होगा, वो dull होगा trade के लिए, यहां पर गोल के लिए, और जो second half of 2024 होगा, वहां पे aggressive buying आता हुआ, देख सकते, reason भी है कि वहां से interest rate cut की expectation है, लेकिन अब जिस तरीके से CPI का data आ रहा है, तो as per expectation एक fall आ रहे हैं यहां प 2024 में हो, इसके वज़े से gold में pressure आता हुआ दिख रहा है, और dollar index ऊपर की तरफ trade हो रहा है, तो जो next target यहां पे बनेगा international gold की, अगर मैं बात करूँ, तो 1960 डॉलर से लेके 1970 डॉलर एक support zone है, जहां पर यह commodity मीचे की तरफ आ सकती है, घरेलू बाजार में भी लग रहा है कि prices ए Okay, चली, तो यह बात हुई आपके लिए, गोल पर, अच्छा, silver पर राय क्या रहेगी, यहां हमने base metal का भी impact देखा है, यहां prices अलरी हलका तो हुए है, 70,000 के नीचे है, और नीचे जा सकते हैं इन से या पर रुकेंगे इनी लिवल्स के असपास, इंक्लूडिंग यहां से कोभी यहां पर positive news नहीं है, तो for the time being, यहां पर एक correction mode में एक commodity हो सकती है, नीचे 68,000 तक का जो एक support zone है, वो आता हुआ दिख रहा है, 68,000 से 68,500, इंट्रनेशन मार्टे मार्टे मोझे लग रहा है कि 20.5 डॉलर एक support हो सकता इस commodity के लिए, no doubt 2024 में यह फिर एक recover कर सकत यह, क्योंकि इसके अलग तरीके के जो uses है clean energy, green technology उसमें काफी ज्यादा है, लेकिन यह जो time है, अभी से लेके आप मान के चल सकते हैं कि साथा trading session या first quarter impact हम कर ले, हर sell higher side पे selling देखने को यहां पर मिल सकता है, और नीचली तरफ मुझे लग रहा है कि buying opportunity काफी रहेगी, तो य सकते हैं, ओके, चले वे रहें strategies, रुक रहें ब्रेक के लिए, ब्रेक उस पर आपके सवालों करेंगे शाम में, जल्दा पसाते हैं, मोंग्या स्टील प्रेजान्स मजबूत स्टॉक्स अथ देए, मैं रीसेंटल एक इवेंट में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है, सिरफ large cap के साथ, उससे में फ़रा बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉदर म SPI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है, पिछले तीन साल में, आप एक बार SPI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें, एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है, एक साल में, मेरे खहाल से अब ये स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे, that will become the new 600, ये स्टॉक त्यार है आप 4 डिजिट में जाने के लिए, ठीक न, अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा, आप कल आके बोलें कि आपने तक तक 4 डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं, टाइम लगेगा, एक से दिर साल का व्यू मेरा है, कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा परफिडिया market को, उस यसाप से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं यहां पर और यहां पर आपका risk reward favor में, प्लस यहां पर पैसा खोने का risk बहुत काम है, SBI है, at the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है, as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. मैं रीसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदास स्टॉक है इस समय इस बी आई कट ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार इस बार तीन साल का व्यू ले ले वह चार्ट अगर देख लें एक साल में ज़रूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल मे मेरे खाद से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे लुड़ बिगशने और इस स्टॉक थे यार है फूर डिजित में जाने के लिए ठीक नब अब अब युछल की नहीं हो जाएगा आप गला के बोलें कि आपने तगा तो फूर डिजित हो जाएगा हुआ टाइम लगेगा, एक से देड़ साल का view मेरा है कि उसमें ही आपको massively outperform करेगा market को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks है SBI का trade करने का तरीका कह रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खायाल से अभी ये stock 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 ये stock तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तका तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से दिर साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको massively आउट परफॉर्म करेगा मार्क रिट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहाँ पर आपका risk reward favor में है प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है SBI है at the end of the day जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगा ने कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें फ़राब बहार निकलना चाहिए broader market में बहुत शांदार stocks हैं SBI कट trade करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBA का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया एक साल में मेरे खाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे ये स्टॉक तहीर है आप फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कला की बोलें कि आपने तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से दिर साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्करिट को उसे साब से मुझा आप दिख रहे हैं कमोडिटी कॉल वंदा भारती हमा साथ बनी हुई है सवाल जबाब के सलसले को शुरू करते हैं पहले कॉलर प्रकती हैं जिन्होंने SMS के थुरुदिली से सवाल भीजा है गोल पर चार्ड लॉट इन्होंने बाइ कि हुए हैं 59,490 पर जाना चाहती हैं क्या करें पताए वंदा क्या सेटिशन के लिए इंदा मनी कॉल है अभी भी ये प्रॉफिट में इंसे सला रहेगी क्योंकि यहां पर क्रेक्शन मोड में कोमोडिटी आ रही है यहां पर प्रॉफिट बुक करिए नीचे की तरफ अगर प्राइस नीचे की तरफ आता है तभी यहां पर दुबारा बाइंग करनी चाहिए ओके अभी तो थोड़ा सा करेक्शन आ सकता है एक यहां पर रेंज बन रहा है 6550 के करीब एक यहां पर रेंज रहेगा वहां से वापस यह कोमोडिटी आ सकती है लेकिन वो एक हायर साइड है पीक साइड है फिलाल का तो वहां पर यह प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर इन्हें भी प्रॉफिट बुक नहीं करना है लॉंग टाइम के लिए उन्होंने सोच के रखा है तो पीक डिमांड सीजन जब रंटर में आएगा यानि की समर में आएगा यानि की मेज जून के टाइम में तो एक बार इन्हें 6800 तक के लेवर्स दिखेंगे उस लेवल को ध्यान में रख्या पोजिशन को होल करिये एक स्टॉप्लस लगा सकते थे लेकिन काफी नीचे की तरफ है तो मैं वो सजिस नहीं करूँगी लेकिन प्राइस एक बार 6100 से नीचे की क्लोजिंग देती है तो दुबारा ये बेरिश ट्रेंड में चला जाएगा तो उसको आप स्टॉप्लस लेके ज़रूर चले विने का सवाल है आगरा से कॉपर पर एक लौट खरीदा हुआ है 688 के लेवल्स पर हाला कि नोंने बहतर लेवल्स भी देखे 740 तक पहुँचा था कॉपर लेकिन फिलहाल तो नीचे आया है इनके भाउस अभी भी उपर है क्या करें भी लगतार यहां पे एक न्यूज आ रही है बेरिश न्यूज आ रही है चाइना से जिसकी वज़े से और इंट्रेस रेट भी यहां पे कट होनी की फलहाल उमीर नहीं है तो डबल प्रेशर है डॉलर इंडेक्स में भी हायर साइड है तो मेरे ख्याल से इन्हें एक लेवल यहां पे मिल सकता है 710 से लेके 712 का क्योंकि यहां पे रेकवर होगा तो वो लेवल को यह कर सकती कुमोडिटी तो 710 के करीब यहां पर यहां पर प्रॉफट बुक कर सकते हैं क्योंकि एनी टाइम एक बार 699 का यह लगा चुका है नीचे इससे नीचे की क्लोजिंग आती है तो फिर एक डाउंसाइट और आ सकता है कॉपर बात करते हैं जना सेज अबलपुर से सवाल पेजा है तर्मरीक पर दस टन होल्डिंग है इनके पास 12104 तो होल्डिंग ठीक ठाक है लेकिन इनके भाव से उपर फिराल कारोबार कर रहा है तर्मरीक और पूरे यहां पर एक लेवल बहुत जादा है यहां पर अपसाइट देखने को नहीं मिलेगा लेकिन स्टॉक्स कम है प्रक्शन कम है इस पर टर्मरीक का तो एक लेवल अपर बताना चाहूंगी 15,500 से 600 वो लेवल यहां पर आता है तो आप अपने स्टॉक्स को रिलीज कर सकते इस इसे के साथ एक ब्रेक प्रेक के उस पर भी खबर जारी सींबीसी आवास पर लिसकार तॉक्स कर देखने के लिए पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारे एक जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा ब SBI करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे ख्याल से अब यह स्टॉक 700 क्रॉस करेगा और 700 पे that will become the new 600 यह स्टॉक त्यार है आप 4 ड साल का व्यू मेरा है कि उसमें यह आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्किट को उस हिसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका रिस्क रिवार्ट फेवर में प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्किट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्किट में बहुत शांदार स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे ख्याल से अभी यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे यह स्टॉक त्यार है आप फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक नब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने त प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है as a deposit ऐसी SBI के स्टॉक में आपका पैसा सेफ है मैं recently एक event में गया था जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो fascination है ना सिरफ large cap के साथ उससे हमें बहुत बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक है इस समय SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू ले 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 वह चार्ट अगर देख ले एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है कल आके बोलें कि आपने तक तो फो डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देख साल का व्यू मेरा है कि उसमें ही आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस हिसाब से मुझ लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आप मैं रिसेंटली एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगा नहीं कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए ब्रॉदर मार्केट में बहुत शांदार तरिका कया रहा है पिछले थी साल में आप एक बार एक बार तीन साल का व्यू ले वह चार्ट अगर देख लेंए एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में फ़रा से अब यह स्टॉक साथ सो क्रोस करेगा और साथ सो पे बिकम देनु शिक्संड़ ये स्टॉक त्यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारी जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बहार निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे खहाल से अब यह स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विगम दर नियू सिक्संड़ यह स्टॉक तह यार है नमस्कार आवाज समाचार में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ विपिन भट लेकर हाजिरें ताज़ा तरीन आवाज समाचार जहां आपके लिए कई ताज़ा अपडेट किसान आंदोलन में इस वक्त क्या है बड़ी खबर वापको बताएंगे साथ ही आज यूए ये में भव्य मंदिर का होने वाला ओध घाठन प्रदानमिंतरी मोदी खुद करेंगे उस पर ताज़ा अपडेट सब कुछ इस बुलिटिट में आपके लिए लेकिन शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी हेडलाइंस के साथ शंबू बॉर्डर पर दूसरे दिन भी किसानों और प्रशासन में संग्राम, दस किसान घायल, दिल्ली बॉर्डर कई जगे पर जाम सरकार बाचीत के लिए तैयार वर्ल गवर्मेंट समिट में प्रदान उत्री मोधी ने दिया ग्रीन गवर्मेंट पर यावरन का मंत्र, महिला सशक्तिकरन, स्टार्ट अप्स पर भी दिया जोर आज शाम आबुधाबी में करेंगे मंदिर का उध्खाटन राजस्थान से सूनिया गांधी ने फाइल किया राजसभा के लिए नॉमिनेशन जेपी नड़ा रशोक चवान को बीजेपी ने दिया इनाम बनाया राजसभा का उम्मीदवार राजस्तान में सूरे नमस्कार पर गमासान मुस्लिम पक्ष को हाई कोट से भी लगा जटका सरकार के आदेश पर रोक लगाने से किया इनकार कल पूरे प्रदेश के स्कूलों में एक साथ सूरे नमस्कार और पाकिस्तान में फिर से शरीफ सरकार की आस नवाज शरीफ ते शरीफ को पीम पत के लिए किया नॉमिनेट इदर इमरान खान ने पूरे देश में विरूत प्रजेशन की दीचे तावनी जबर्दस तुठा पटक के बीच आखरी घंटे में बाजार में आई शांदार रेकवरी मिडरो स्मॉल कैप में रही खरीदारी पीएस यू बैंक एनरजी शेरों में तीजी का दिन आज रिलाइंस नेश हाइपर तो बुलिटिंग में सबसे पहले बात करेंगे किसान अंदोलन की किसानों का अंदोलन जारी है किसान आज भी दिल्ली की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन पुलिस ने उन्हें शंभू बॉर्डर पर रोक रखा है शंभू बॉर्डर पर आज भी हंगामा हुआ अंदोलन कारी किसान आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन पुलिस उन्हें हर्याणा में दाकिल होने से रोक रही है इदर दिल्ली से सटे बॉर्डर पर भी पुलिस की जबरदस्ते यारिया हैं कई रास्तों को पूरी तरह से सील कर दिया गया है कृश्य मंत्राले की कृश्य मंत्री अरजुन मुंडा ने अधिकारियों के साथ बैठक की है कुरुशु मिंत्री ने एक बार फिर से किसानों से बातचीत के जरे समाधान की अपील की है मैं निवेदन करूँगा सारे किसान संगठनों से जो भी इस समय इस तरह की बातों को लेकर जिससे कि समस्या का समाधान के रास्ते मजबूत हो सकता है उसके अनुसार पहल करें बातचीत के माध्यम से समाधान ढूंडें और उसमें सरकार पूरी तरीके से तत्पर है प्रतिवद है और इस बात का ध्यान रखे कि आम आदमी को कठिनाई ना हो इदर उलंबिक पजग विजेता भारती पहलवान बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक किसानों के समर्थन में उतर गया है वो पुलिस की कारवाई को लेकर दुख जता रहे हैं साक्षी मलिक ने लिखा है कि देश के किसानों के साथ हुए इस वेवार से वो बेहत दुखी है साक्षी ने लिखा है कि उनकी सरकार से विनती है कि तुरंट इनसे बात करके इनकी समस्याओं को दूर किया जाए और इनसे किये गए वादे पूरे किये जाए विनेश वोगाट ने भी कहा है कि किसानों पर इस तरह का इत्याचार निंदनी हैं चलिए तो अब हमारी पूरी टीम है रिपोर्टर्स की जिनसे हम अलग अलग जगों से बातचीत करेंगे अलग अलग बॉर्डर्स का जायजा लेंगे और साथ ही ये भी देखेंगे कि क्या अभी तक इस मामले में हुआ है पहले रुक करेंगे हमारे समवादाता असीम मनचंदा का असीम आख्रुशी मंत्राले ने किसानों से बातचीत करने की अपील की है हम अरजन मुंडासाब को भी सुन रहे हैं कि वो कह रहे हैं कि बातचीत के जरे इसका हल निकालना चाहिए लेकिन क्या पहल की गई है इसके लिए क्या चल रहा है इस वक्त सरकार के अंदर दीखें किसान और सरकार के बीच दो बार बातचीत हो चुकी है लेकिन ये दोनों बार में क्योंभी समधान पर यहां पर नहीं पोचा है एक बार फिर सरकार ने यह कहा है कि किसानों से बाचिट करने के लिए इसके लिए कोई बीच का रास्ता निकाला जा सकता है के इंद्रिया मंतरी केंद्रिकृषी मंतरी अर्जुन मुन्दा ने संकेत इसके लिए लोग संसट का विशे सतर बुलाना पड़ेगा उससे पहले नहीं होगा और चाहिए तो सब्सक्राइब आ इसको भी बुलाने सकते हैं लेकिन फिर भी किसानों की तरफ से भी यह संकेत है कि किसान भी बाक्षित करने के लिए तयार है आज इक सान ने ने कहा कि जी बाक्षित करने के लिए तयार हो तो दोनों में देखना हो गई कहां तक किस मुद्देव को लेकर के सहमती बनती है तो उस डिसक्रशन को किस दिशा के और जाता है इसके ऊपर हमारी मत्रे रहेंगी ठीक है चरिए अब जरा लाइव एक्शन देख लेते हैं सिंदु अधाता रोहन सिंग, रोहन क्या अपडेट है यहां से? आप इस तरह देख सकते हैं, आरेफ की पूरी जो टुकडी है, वो तैनात है, किसी भी एक्शन से निपटने के लिए, यहां पे इनके जो जवान है, वो तैनात है, इसके बाद, इसके बाद का जो लेयर है, आप देख सकते हैं, कटीले तारों से लेयर बनाये गया है, उसके बसे लगाई गई है, इतने अलग तरह के लेयर लगाये गए हैं, और साथी, जो है कई तरह के जो बोरे या वाहन है, उनके जरी बैरिकेटिंगी गई है, तो लगभग लगभग इस तरह की तयारियां यहां पे की गई है, ड्रोन से निगरानी रखी जा रही है, कि कोई चा जो है, हर शण में किसी भी परिस्टिसी से निपटने के लिए यहां पे तयार है, और लगातार यहां जो लोकल्स हैं, उनको सेंसिटाइज किया रहा है, हलाकि इसका एक छोटा सा नुकसान यह है, कि जो आसपास की जो सड़के है, वहां आपको लंबे-लंबे ट्राफिक ज रही है, लेकिन कुछ खास होता हुआ, अभी फिलाल तो नहीं दिख रहा है, दूसरी तरफ पुकता इंतजामात, बॉर्डर्स पर जहां कई जगे थोड़ी जड़प की भी खबरे हैं, कुछ एतियाहतन की भी खबरे हैं, और सील चाक-चोबंद यह बॉर्डर्स जहां और यह तस्वीर है, आपको बता सकती कि क्या कॉंटम है, क्या इसका लिवल है, जहां पर किसान एक खटे हुए है, तो दोनों तरफ से द्वंद अभी भी जारी है, किसान संगिठन अलग-अलग अपने जंडों, बैनेरों के साथ, ट्रैक्टरों के साथ, बॉर्डर्स पर जमा हैं, और बात करेंगे प्रदानमंत्री मोदी के UAE और कतर दोरे की, प्रदानमंत्री UAE के दो दिवसी दोरे पर हैं, आज इस दोरे का दूसरा देने, आज PM शाम को UAE के अबुधाबी में बने पहले हिंदू मंदिर का उद्खाटिन करेंगे, प्रदानमंत्री ने आज दुबई में होरे वर्ल्ड गवर्मेंट समिट में वेश्विक नेताओं को संबोधित भी किया, इस समिट का उद्देश अंतराश्टी सयोग को बढ़ावा देना है, इस साल समिट की थीम भविश्व की सरकारों को आकार देना, ये रखी गई थी, इसमें 25 से जादा हैड दा गवर्मेंट और राष्टर देक शामिल हुए, बॉलिवुट के बाश्चा शारुक खान ने भी समिट में शरकत की, पीम ने समिट में भारत मार्ट का उद्धान भी किया, प्रदान मिंत्री ने अपने संबोधन में कहा कि आज विश्व को ऐसी सरकारों की जरूरत है, जो इंकलूजी हो, जो सब को साथ लेकर चले, आज विश्व को, ऐसी सरकारों की जरूरत है, जो समार्ट हो, जो टेकनलोजी को बड़े बश्लाव का माध्यम बनाए, आज विश्व को, ऐसी सरकारों की जरुष है जो क्लीन हो जो करप्षन से दूर हो जो ट्रांस्परेंट हो आज विश्व को ऐसी सरकारों की जरुवत है जो ग्रीन हो जो परियावान से जुड़ी चुनोतियों को लेकर गंबीर हो आज विश्व को आवश्रक्ता है ऐसी सरकारों की जो इज अफ लिविंग इज अफ जस्तिस इज अफ मोबिलिटी इज अफ इनोगेशन और इज अफ बिजनेस को अपनी प्रास्विक्ता बना कर चले प्राद्री मोदी ने अपने संबोदन में महिलाओं के आर्थिक सामाजिक और राजनितिक सशक्तिकरण की बात भी कही हम भारतिय महिलाओं का आर्थिक सामाजिक और राजनितिक सशक्तिकरण कर रहें कानून बना कर हमने भारत की महलाओं को पार्लामेंट में रिजर्विशन भी दिया है, हम आज भारत के युवाओं के लिए नए आउसर बना रहे हैं, उसके स्कील डेवलप्मेंट पर फोकस कर रहे हैं, बहुत कम समय में ही भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एको सिस्टिम तना बड़ा जम्प, आज हम तीसरे नंबर पर पहुंच गए हैं, इधर से उंक तरव अमिरात में मंदिर की प्राण प्रतिष्टा का कारिकरम शुरू हो गया है, अबुधाबी में बने पहले हिंदू मंदिर का प्रधान मंतिर नरेंद्र मोधी ही आज उतकाटन करेंगे, मंदिर को बीए पीए संस्थान ने बनाया है, मंदिर गुलावी बलुआ पत्थर से बनाया है और हर पत्थर पर बेहत खूबसूरत नकाशियां की हुई है, मंदिर 27 एकड़ में फैला हुआ है और इसकी उचाई 108 फिट है, 700 करोड रुपे की लागज से बने इस मंदिर में साथ गर्ब ग्रहे हैं जुसमें अलग-अलग भगवानों की मूर्तियां स्थापित है, गंडा, यम्ना, सरस्वति, कफ़त, तुर्जल भी इस मंदिर में एक साथ बहरा हैं। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा इसी का उध्गाटन किया जाएगा, खुबसूरत नकाशी और इसमें जो सनातन धर में जितने भी देवी देवता हैं, जो महापुरुष हैं, जो भगवान हैं, उनको उकेरा गया तस्वीरे देखिए, वाकि मन महोल लेने वाली मतलब आयोध्या के बाद संभवता ये पहली बार होगा कि इस तरहां का मंदिर और ये बताए जा रहा है कि एकलौता ऐसा मंदिर जिस तरहां की टेक्नीक का इस्तेमाल किया गया इसमें, लेकिन इसमें भी बताए गया है कि नागर शैली से मंदिर तयार किया गया है, और इ में इस्तिमाल हुआ है हाइट जो है वो 108 फीट है यह आप आप देखेंगे जो प्रभुराम इसके अलावा प्रभुराम माता सीता माता भगवान लक्षमन और बजरंगी आपको विराजमान होते नजर आ रहेंगे पूरा राम दर्बार पूरा राम दर्बार यह शिकर नंब पान अयपपा भाला जी इसी तरह से साथ अलग अलग शिकर इसमें बनाएगे अगर आप मेन इंटरेंस की तरफ आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आप समझेंगे कि जो एक तो मैंने आपको दिखाया डोम आफ हामनी यह है डोम आफ पीस यह अगर आउपर की तरफ दिखाए जी तो यह वह भवे मंदिर है जिसका आज शाम प्रदानवंद्री मोदी उद्घाटन करने वाले और इस उद्घाटन को आप लाइफ देखेंगे सीन बीसी आवास पर इसके लावा अब उधावी में पहले इंदु मंदिर की गुंच सुनाई दे रहे क्या है इस मंदिर का महत्व यूएई में कैसे पूरा हो पाया ये मंदिर का सपना और पी-एम मोदी की डिप्लोमेसी कितनी असरदार रही आज आवास अड़ा में इसी पर होगी बड़ी चरशा शाम साथ बचकर 57 मिल्ट पर चले अब बात कर लेते हैं आज के बाजार की आज बाजार में शुरुआती घंटों में बड़ी गिरावट रही मगर बाजार बंद होने से पहले आखरी घंटों में शांदार रेकवरी दिखाने में भी काम्याब रहा मारकेट का पूरा हाल समझाने के लिए हमारे साथ हैं हमारे सेयोगी सुमित में रूतरा तो सुमित जैसा हमने कहा शुरुआत में गिरावट फिर एक अच्छा कमबाक कैसे हुआ है सब तो आज अंदर आशे बादारों की तरक पर जो शुरुआत थी वो कमजोर थी गिफ्ट निफ्टी करीब 200 कोई नीचे था उसी के साथ ही भारते बादारों की शुरुआत हुई गिरावट के साथ लेकिन फिर्स्ट हाफ में कुछ PSU का पाइस्पेशन और फिर PSU बैंक का पाइस्पेशन और बैंक निफ्टी की रिकवरी जो की मारकेट्स में एक बढ़िया सुधार लेकर आई लोर लेवल से पहले ही स्मॉल कैप शेयर यानि कैश मारकेटे शेयरों में रिकवरी आई थी फिर मिड कैप में रिकवरी आई और धीरे धीरे और रिकवरी पूरे बाजार के अंदर आते हो दिखाई पड़ी और शांदार तेजी में कनवर्ट हुई और तेजी के साथ मारक पार्टिपेशन था जहां पर खरदारी आते हो दिखाई पड़े लेकिन ओवराल एक अच्छे रिकवरी के साथ डेहाई के आसपसी माकेट्स कहीं जाके बंद हो दिखाई पड़े जी तो चलिए आज की इस बाजार में फिर कहां लाल निशान जगमगाया और कहां हरा निशा तो PSU की फ्लेवर था तो आज आपको सब तरफ PSU ही दिखाई पड़ेंगे चाहें Large Cap Gainer और Mid Cap Gainers हो तो सबसे बहले शुरुआत करते हैं Nifty A Gainers की BPCL Top Gainer में SBI 4.5%, ONGC 3.5% और Cole India, चारो के चारो PSU जो कि आपको खरदारी में दिखाएंगा इसके अलावा MRPL 12% उपर, SJVN 11% उपर, BEML 10% उपर, Jyoti Lab 11% उपर, चार में से तीन नाम जो कि अगें PSU Mid Cap में से MTAR Tech नंबर्स के बाद 9% नीचे, Ares Life Senses 6.5% नीचे, आरेचाय मैगनेसीटा करी 5% नीचे और Glenmark Pharma 5.5-4% के आसपदी बिकवाली यहां देखने को मिली, PSU Bank, Indian Bank 6.5%, Punjab & Sindh Bank 4.5%, Yuko Bank 4%, SBI 4.5%, इस तरह की तेजी PSU Bankों के अंदर आज बनते हो दिखाई पड़ी, तो आज अच्छा अप मूफ मारकेट्स में लो लेवल से देखने को मिला, अब weekly expiry के उपर बादार की जज़र रहेगी। जी, बहुत शुक्रिया, तो यह है मारकेट का आज का अपडेट और बादार से जोड़ी कुछ और ख़बरे हैं, आज बादार में तीन IPO की लिस्टिंग हुई, जिसमें राशी पेरिफेरल्स, जन्स, स्मॉल फाइनेंस बैंक और कैपिटल स्मॉल फाइनेंस बैंक शामिल तीन में सो दो IPO की लिस्टिंग खराब रही, इधर राशी पेरिफेरल्स की बात करें तो राशी पेरिफेरल्स के शेर में एनेसी पर 9 फीस दी प्रीमियम और यह 349 रुपे पचास पैसे पर लिस्ट हुआ और IPO को कमपनी ने 69 रुपे का गुना तक बुक किया था, वहीं ज शेर करीब करीब सवा 4 फीस दी के डिसकाउंट पर लिस्ट हुआ, जन Small Finance Bank के शेरों का IPO का प्राइस 414 रुपे प्रतिश शेर पर था, तो वहीं Capital Small Finance Bank के लिस्टिंग नेसी पर 8% के डिसकाउंट के साथ हुई और इसका शेर 430 रुपे 25 पैसे प्रतिश पर लिस्ट हो पाए वहीं शानदा, वहीं BAC पर 7 फीस दी गिराट के साथ 435 रुपे प्रतिश शेर पर लिस्टिंग हुई, Capital Small Finance Bank के शेरों का IPO में प्राइस 468 रुपे प्रतिश शेर था तो चलिए इन सारी खबरों के बाद एक छोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, लेकिन ब्रेक के उस पार राजनीते से जोड़ी कुछ एहम खबरें आपके लिए तुरांथ हासिर होगी मोंग्या स्टील प्रेजन्स मजबूत स्टोक्स अथ देए एक रुफ्टी का स्टॉप लॉस प्लेस कीजिएगा नौसु दस के टार्गेट्स में जिए जो बनाएंगे हर रोज आपकी कमाई की पिजर सुपर हिट यह स्टॉप के टार्गेट्स रुपर 615 रुपे के रहेंगे देखिए दस के तमदाट्रे सिफ सीन्वी सी आवास पर एक आवास जो कभी दपती नहीं यह वो चैनल नहीं है जहां पर शोर मचा के आप डिवीट करें एक आवास जो साम दिलाती है असनी मुद्दे एक आवास जो सिर्फ देश को रखे आगे बहस के शोर से अलग देश की सबसे असरदार बहस देखिए आवाज अड़ा मार्केट के आखरी डिएड़ घंटे का सारा एक्शन फेट के मिनट सागर डबिश आगे तो एक मार्केट को बहुत बढ़ा ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा क्लोसिंग बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटब दिखाई दे रहा है फेटर एक्सप्रेश आप सभी का स्वागत है F&O मार्केट का हर एक्शन मेजरली आपको वो शियर तेजी में दिखाई पढ़ेंगे जहांपर हेवी वेट्स या बाइंग है भी तो बहुत सेलेक्टिव है लेकिन प्रेशर बैंक्स में जानिए किन स्टॉक्स में होगी आपकी जबरदस्त कमाई गरीब करीब करीब 42 के एक्स्टॉप लॉस यहां पर मेंटेन का सकते हैं देखिए फ्यूचर्स एक्सप्रेश स्वागत आपना फाइदेबन फंड्स में म्यूच्यूल फंड्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्लान और कौन से फंड्स आपके लिए हैं फाइदेमंद समझे हमारे साथ बताइए क्या होता यह एलेसर समय दर्श्म होता है और फंड मैनेजर ऐसी कमपनीज में डाल सकते हैं जो लॉंग टर्म वेल्ट क्रियेशन हो सकते हैं मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहांपर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारी जो फैसीनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय बाजार शुरू होने से पहले कीजिए मुनाफिकी तैयारी आज से बहतर दिन नहीं मल सकता आपको एक राली के लिए मार्केट के लिए क्यूस बहुत अच्छ है जानिये सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी हुगी चाल यहाँ पे आपको वाच आउट करना है खुलने के पहले कहां स्टेबिलाईज हो रहा है माइलाओं की निवेश से जुड़ी हर क्वेरी का सॉल्यूशन बहतरीन इन्वेश्मेंट आइडियाज जाने मार्केट एक्सपर्ट के साथ तो इन्होंने जो निवेश की थी पुन जी वो तो लोट आईगी और थोड़ा बहुत मुनाफ़ा भी लोट आईगा देखिए सास बहु और सेंसेक्स सिर्फ सीनबी सी आवास पर निफ्टी का ये लेवल तीस चार सु चालिस अगर होल्ड कर रहा है तो शायद वल्कम बैक आप देख रहे हैं आवास समाचारौप कुछ और खबरें सुनिया गांधी ने राजस्थान से राजस्था के लिए नमांकन दाकिल कर दिया है नमांकन पर रहुल प्रेंका और आशोग गहलो सुनिया गांधी के साथ थे सुनिया गांधी कोंगरेस परलेमेंटरि पार्टी के अद्याक्षण और पांच बार से ऊत्र प्रदेश की राइबरेली सीट से लोगसभा की सदस्था ही रही है इससे पहले राजस्तान से पूर्व प्रधानमंत्री मनमुहन सिंग राजसभा के सदसे थे उनकी सदसेता अपरिल में खत्प हो रही है वहीं कॉंग्रिस छोड़कर बीजेपी में शामिल हुए अशुक चवान को पार्टी ने इनाम दिया है बीजेपी ने उन्हें राजसभा का उमिद्वार बनाया है इसके लावा पार्टी ने जेपी नड़्डा को गुछराथ से राजसभा का टिकट देने का फैसला किया है साथी महराश से मेगा कुल करने को भी बीजेपी ने टिकट दिया है वही रेल मंत्री अश्वनी वैशनो को ओडिशा से राजसभा चुनाओं में बीजेपी ने उमिद्वार बनाया है अश्वनी वैशनो 2019 में ओडिशा से ही राजसभा से केसांस चुने गए थे तब नवीन पटनायक के नितुत वाली बीजू जनता दल ने उनका समर्थन किया था इस बार फिर बीजेपी ने अश्वनी वैशनो को सपोर्ट करने का फैसला किया है राजस्थान में बजनलाल सरकार को बड़ी राहत मिली है हाई कोट ने सूरे नमसकार के खिलाव दार याचका को खारच कर दिया है कोट ने कहा है कि मुस्लिम फोरम रिजिस्टर्ट संगिठन नहीं है इसलिए उनकी याचका पर सुनवाई नहीं की जा सकती राजस्थान में शिक्षा विभाग ने सभी स्कूलों में सूरे नमसकार अनिवारे कर दिया है पंदरा फरवरी को सूरे सब्तमी से इसकी शुरुआत की जा रही है इस दिन प्रदेश में 76,000 सरकारी स्कूलों में सूरे नमसकार किया जाएगा इस फैसले का राजस्थान मुस्लिम फोरम ने विरोत किया है कमिटी का कहना है कि सूरे नमसकार सूरे की बंदना करने के समान है और इसलाम में अल्ला के अलावा किसी की बंदना की अनुमती नहीं है अब बाद ब्रज की होली कीजिया अब ब्रज में आज से ही होली शुरू हो गई है बसंद पंचिमी पर ठाकुर बाके बिहारी मंदिर में रंग गुलाल के साथ ये होली उस्व शुरू हो गया है बरसाने से लेकर गोवरधन तक और सेवा कुझ से लेकर राधा बल्लब और जन भूमी तक होली का जुशन शुर पुरिंदावन पहुंचते हैं आज वेलेंटाइन्स डे है और वेलेंटाइन डे पर देखिये प्यार का लेटेस्ट ट्रेंड और बदलते रिष्टों की कहानी आज बात होगी कंजूमर अड़्डा में एक्सपर्ट के साथ कंजूमर अड़्डा की जुबानी पांस सत्ता एक आवाज जो कभी दबती नहीं यह वो चैनल नहीं है जहां पर शोर मचा के आप दिवेट करें एक आवाज जो साम दिलाती है असनी मुद्दे भगवान राम और रामचिद मानस पे इस तरेकी की टिपणिया राज़दीत से प्रेलित हैं क्या एक आवाज जो सिर्फ देश को रखे आगे बहस के शोर से अलग देश की सबसे असरदार बहस देखिए आवाज अड़ा मार्केट के आखरी डिड़ घंटे का सारा एक्शन क्लोजिंग बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन नज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है डिसाइसिव वक्त है कि आप अपने प्रॉफिट्स तो कैश में कनवर्ट कर रहे हैं जानेबाने एक्सपर्ट के साथ जानेए किन स्टॉक्स में होगी आपकी जबरदस्त कमाई देखिए फ्यूचर अपना फाइदेबान फंड्स में म्यूच्यूल फंड्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्लान और कौन से फंड्स आपके लिए हैं फाइदेबान समझे हमारे साथ किन होता है और फंड मैनेजर ऐसी कमपनीज में डाल सकते हैं तो लॉंग टर्म वेल्ट क्रियेशन हो सकते हैं विखिए फाइदेमंद फंड्स इनवक्तबर मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारे एक जो फैसीनेशन है ना सिर्फ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदार स्टॉक्स हैं इस समय बाजार शुरू होने से पहले किजिए मुनाफिकी तैयारी आज से बहतर दिन नहीं मल सकता आपको एक रैली के लिए मार्केट के लिए क्यूस बहुत अच्छ है जानिए सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी होगी चाल और कौनसे स्टॉक्स आपको बनाएंगे मालामार यह एक स्टेड़ी अपना नहीं चाहिए क्योंकि टेक्निकल रूप से बहुत ही बढ़े है देखिए मुनाफिकी तैयारी मैलाओं की निवेश से जुड़ी हर क्वेरी का सॉल्यूशन पहले जो शेर्स लिए थे कुछ लॉस में है कुछ प्रॉफिट में है मेरे पास 600 शेर्स हैं क्या इनको वोल्ड आन रखना चाहिए और सा टार्गेट होगा तकि मुझा अच्छा प्रॉफिट है जाने माने मार्केट एक्सपर्ट के साथ पार्शन प्रॉफिट की मैं राइडूंगा तो इन्होंने जो निवेश की थी पुझी वो तो लोट आएगी और थोड़ा बहुत मुनाफ़ा भी लोट आएगा देखिए सास बहु और सेंसेक्स सिर्फ CNBC आवास पर अपने पहले ट्रेट से बनाइए अपनी हर्मानिक को रॉकिंग लॉजिकली अगर इतना रूपी वीक होगा तो बैंक्स गिरने चाहिए और आइटी चलना चाहिए मार्केट के सबसे अनुभवी और भरुसेमन एक्सपर्ट के साथ मार्केट अब स्टेबिटी दिखा रहा है तो अब आप बाकी स्टॉक पर एक कॉल ले सकते हैं देखिए पहला सौधा CNBC आवाजबाद SBI का ट्रेड करने का तरीका क्या रहा है पिछले तीन साल में आप एक बार SBI का तीन साल का व्यू चार्ट अगर देख लें एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया है एक साल में मेरे कहाल से अब ये स्टॉक 700 क्रोस करेगा और 700 पे ये स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक न अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तक तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से देड़ साल का व्यू मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका रिस्ट रिवाड फेवर में प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है As a deposit ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से इमांड और वॉल्यूम बढ़ रहा गैस के इंपोर्ट के डिस्टिमिशन के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता बाजार खुलने से पहले जानिए 20 चुनिंदा स्टॉक्स बैंक और आईटी इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावफिल प्रदेशन दिखाई रहे मार्केट के मास्टर्स देंगे दमदान ट्रेडिंग आइडियाज एक स्टॉक्स काफी बख से जो पसंद है वो है एक बिट्टी का स्टॉक्स प्लेस कीजिएगा 910 के टागेट्स में देखे जो बनाएंगे हर रोज आपकी कमाई की पिजर सुपर हिल एक आवाज जो कभी दपती नहीं यह वो चैनल नहीं है जहां पे शोर मचा के आप डिवेट करें एक आवाज जो साब दिलाती है असली मुद्धे भगवान राम और नमस्कार मैं हूँ दिपाली राना और वेलेंटेन्स दे के मौके पर आप देखनें सीनबी से अवाज स्पेशल दरसर वेलेंटेन्स दे के मौके पर जोल्री के दुकानों से लेकर फूलो और गिफ्ट्स आइटम के दुकानों पर सब जगा भीड़ है ऐसे में किस तरिगी की डिमैंड देखने को मल रही है अगर हम जोल्री की बात करें के स्पेशल शो में हमारे साथ है एमिरेल जोलरी की फाउंडर और क्रिएटिव डिरेक्टर धारा पटेल, पोपली ग्रूप की डिरेक्टर राजीर पोपली, इंडिया बुलियन जोलाज असूसियेशन के सेक्रेटी सुरेंदर महता, साथिनल्बंग कमोडिटीज के वीपी, हेड अफ कमोडिटीज रिसर्च क बताइए किस तरीके की चहक फिलहाल मार्केट में देखने को मिल रही है, फिर वेडिंग डिमांड हो, या फिर अब तो वेलेंटाइन जे का मौका भी है, जी बिल्कुल, थैंक्ट्यू सो मथ निपाली जी आफ और या बेस्ट विसेश देखें, जो वेलेंटाइन डे है, वो नैचुरली एक बहुती बड़ा उक्टेजन है ज्वेलरी मार्केट के लिए, जितना अक्षेत रित्या का महत्वा है, उतना ही वैलेंटाइन डे का भी महत्वा यंग जनरेशन के लिए है, तो पूरे जो ज्वेलरी स्टोर्स हैं, वो इसके लिए बहुत बड़ी प्रि इसकाउंट और इस प्रकार की तमाम रियायते और तमाम सुविधाएं अपने एक्जिस्टिंग कस्टमर को भी देते हैं, और नए कस्टमर को भी उसके लिए करने के लिए देते हैं, तो डिमांड डेफिनेटली और इस बार तो सबसे अच्छा यह हुआ कि वैलेंटाइन और राजीव पोपली भी बने हुए, राजीव जी आपसे तो सुभा बादचीत हो भी देती और आपने कहा था कि बुकिंग्स पहले से होना शुरू हो जाती है, कस्टमाइज जूलरी की जाधा डिमांड रहती है, तो पहले तो जानना चाहेंगे, पहले बुकिंग्स किस किया ही थी, क्योंकि भाव तो पहले भी थोड़े से स्थेरी थे, और आज दिन भर कैसा रहा है, मतलब बिना बुकिंग्स वाल एक रहा कैसे रहे हैं अब तक? जैसे मैताजील ने का, वालेंटाइन काफी इंपोर्टन ओकेशन है हमारे लिए, पॉइंट पॉइन्स के लिए, वो हो सेल्फ बाइंग टागेटिंग होती है, बिसिकली सो विदिन दे कपल, यहां पे बिस्ताइसली वैल्यू फुरी ज्यादा होती है, इस वज़े से काफ परिमा इंदिया, परस्नलाइज प्रड़क्स हम डील करते हैं इसमें, तो अगर हम बात करें, जो मेन देमांड हमें हमारी रही है, इस सीजन के लिए वो रही है, वो रही है, जूर्ड जूर्री के लिए, और इसमें काफी हम परस्नलाइजेशन करते है, साइज और साइज हम करते हैं वालेंटाइज में, जो काफी ज्यादा चलती है, इस पीरियन में स्पेशली, तो हार्ट शेफ सॉलर्ड एज की काफी अच्छी डिमांड आती है, जो हाफ करेंट से लेकि अप्र विए टू-3 करेंट तक पर जाती है, तो इस आ एरिया जो हम स्पेशलाइज करत अब तक देखने को मिले हैं, वैलेंटाइन्स दे कितनी अहमियत रखता है विक्री के हिसाब से, किस तरीके का एक्स्पीरिन्स आपका रहाब तक? Hello, thank you so much for inviting me to the show. Yes, Dipali, जैसे आपने बोला, Valentine's Day is important occasion. It becomes important gifting के लिए also. And nowadays, social media is also playing such a big impact. हमारे आपर अलमस्ट प्यू दिए प्यू विक्स पहले से निक्वाइरी स्ट हो जाती है. And they want to also customize a few pieces to gift, especially to the loved ones. Maybe it is to their wife or to the mother-in-law or to daughter-in-law. So yes, demand start हो जाती है also because this is also still the wedding season. So overall demand of jewelry is also existing at this point. It's only February yet. So overall we are seeing a great hike in the sales also. And when there is such an occasion, to gifting के बज़े से also it all adds up a lot. So I agree with उन्होंने जोबी बोला के हमारा सेल स्ट हो रहा है अभी बी. Okay, अचा राजीव जी आपने बताया कि किस तरिके के जुवल्री ट्रेंड आम तौर पर वैलेंटाइन्स दे के मोके पर देखने को मलते हैं. But अगर हम जुवलर्स की बात करें या आपकी ग्रूप की बात करें, कुछ स्पेशल स्कीम्स भी रेकर आते हैं क्या ऐसे मोके पर? Yes, of course, because यह काफी एक पस्नलाइज सब्जेक्ट है, तो हम काफी स्कीम्स लाते हैं, जो तौप अप करते हैं, कस्तमर्स को फो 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 नेक्स परकेस, एंटाइब बंडलिंग जो होती है, यह परकेस की काफी इनोवेटिव तरिके से होती है, जो हमारी तारगेट ओडिएंस हम को लेते हैं यह पर वो एक काफी इन्वल्वेंट वाली ओडियन्स होती है, वालन्ताइन के मौके से, इंटाइब जो पैकेजिंग भी होती है, यह सीजन के लिए, बिग लाली हम स्पेशल पैकेजिंग में पनाते हैं, ऐसे रोज की पैकिंग है हमारी हर पीस और जोलरी क प्लस शेल फ्लाइब, तो हर पीस और जोल्डी जो हाती है वो इस रोज की साथ पैक होती है, तो एसे चीज है जो हम काफी इन्वाल होके हम इसे मनाते हैं, इंट्रेस्टिंग है, जो भी कैमरा के सामने राजीव जी ने दिखाया किस तरीके से वो गिफ्टिंग मतलब किस किसे वो देते हैं, सामान परस्मालाइज करके और वेलेंटेंज जी का मौका है, तो गुलाब का इस्तमाल भी किया गया है, धारा आपके पास भी आएंगे सिमलर क्वेशन लेके, लेकिन उसे पहले कुनाल, जैसे हमारे बाकी गैस भी कह रहे हैं, जुलरी खरीदने का कोई मौका नहीं होता, ये तो हम कहते हैं, हीरा सदा के लिए है, बट अक्चल में जुलरी सदा के लिए, पर चाहे वो दिवाली पे खरीदी जाए, अनिवर्स्टीज हो, बर्थरेज हो, या फिर वेलेंटेंस का ही मौका क्यों नहीं हो, किती रेलेवेंस आप मानते हैं, जुलर So, she's a big time gold, she likes gold a lot. So, yes, I'll agree with all the panelists, ये जो trend है, ये जो चोटे-जोटे occasions रहते हैं, Diwali, Dhan Teres, Valentine Days, whatever, this is the best way to celebrate, rather than giving some other gift, perishable gift, this is forever. So, shadi रहती है, या सभी चीजों मैं gold, gold jewellery, ये ही सब gift करते है, is one of the best way to express your love towards your loved ones, or I think this trend will continue for years to come, maybe the trends will change, so type ki jewellery is a fashion jewellery, light-witted jewellery, ये सब जो concept है, वो चलते जाएगे, maybe the heavy jewellery का off-take तोड़ा काम हो जाएगे, amidst the youngsters, but the trend of buying a jewellery will continue for years to come. बिल्कुल, अच्छा, धारा, राजी जी ने तो काफी interesting चीज़े दिखाई हैं अबी on camera, आप बताई ये, आपने भी कुछ ऐसी interesting schemes, या फिर पाकेजिंग कान्यूमर्स के लिए लेकर आए हैं क्या वेलेंटीन्स दे के मौके पर? Yes, so when it is Valentine's Day, we always focus on heart shapes, या तो फिर रेड कलर हैं, because these are significance of love, so yes, we have like certain types of gifting range items, like there is this beautiful emerald ring which is in a heart shape, we have multiple, multiple necklaces, heart shape में हैं, पोल की वगेरा के combination में हैं, and I would also like to put up a point that although हमें लगता है कि heart shape and rubies or red color पे ही फोकस करना चाहिए Valentine's Day पर, but in practically, I have noticed that when such an occasion comes, people are so knowledgeable now, they are also buying jewelry with a purpose, and when such an occasion comes for gifting or even for self-buying, वो लोग इतने knowledgeable अभी हैं, कि वो सिर्फ टेंपरेरी occasions को देखकर नहीं खरीदारी कर रहे हैं, ऐसे occasion पे वो लोग sustainable items ले रहे हैं, जो gift range में, price point में मिले उनको, जैसे अच्छे से पोल की studs ले लिए अपने, इस पोल की studs, they are very very popular, they know that कभी भी ये ये यूज में आएंगे, maybe Western Outfits Pay, Indian Outfits Pay, so occasion is just a reason to buy, but our target audience are very knowledgeable and they will put in their money in something that is going to be sustainable and something that is going to be useful for them for a long time and also in an everyday wear. So that is something that we have seen on sales from our end and of course Valentine's Day जैसे है, तो occasion बहुत अच्छा मिल गया है, खुद के लिए खरीदारी करने के लिए, या किसी और को gifting करने के. यानि अब thoughtful buying जादा होने लगी है, यह नहीं कि occasion है तो खरीद लें, लेकिन वो longativity को ध्यान में रखते हुए, thoughtful buying अब consumer की सबसे जादा होती है. अच्छा Mr. Mehta, एक overall view लेना चाहेंगे, demand perspective से, हम November से October November से हमने बातचीत करना शुरू की थी कि इस बार काफी अच्छा wedding season रहेगा, उससे जादा शादिया, in fact numbers हमारे सामने आते हुए दिखाई दे रहे हैं, prices ने भी अब support किया है, कितनी growth overall आप expect कर रहे हैं फिलाल और अब गोल्ड कहीं पर भी जाके 60,000 के आसपास सेटल होता है, 60 से 61,000 के बीच में, तो definitely इस price पे बहुत ही support मिलेगा market को, और consumer बहुत ज़्यादा बाहर निकलेंगे गोल्ड खरीदने के लिए, मैं अभी आपके screen पे एक बार चार्ट देख रहा था, 2019 में गोल्ड का दाम 33,000 के आ इतना अच्छा return मिलता है, तो और consumer इस प्रकार के return गोल्ड के अंदर लगबक नहीं देखे हैं, पिछले कई सालों से, तो definitely यह जो pricing है, यह pricing बहुत ही attractive pricing रहेगी, अगर 60,000 के आसपास pricing आती है, और इस से market को बहुत बड़ा support मिलेगा, not only investment buying, लेकिन ज्वेलरी माइं को तो बहुत ही ज़्यादा support मिलेगा, आगे भी इस बार लगबक में तक यह wedding season रहेगी, और उसके बाद अभी अक्षयत रितिया का भी sale काफी अच्छा होने वाला है, और price यह ज़्यादी support करते हैं, तो बहुत ही market के लिए अच्छा होगा, consumer के लिए भी अच्छा होगा, क्यों यदि consumer को एक अच्छे pricing में jewelry मिलती है, तो जरूर खरीदता है, और यह जो Valentine's Day होते हैं, वहाँ पर जो youngster होते हैं, वो lightweight jewelry बहुत खरीदते हैं, आजकल तो 1-2 gram की jewelry में भी आपको chain बन जाएगी, bracelet, 3-3 gram, 4 gram में अच्छे से अच्छे bracelet मिल जाते हैं, nose pin है, ear rings है, तो इस परकार के तमाम जो छोटे-छोटे से three piece set होते हैं, वो मिल जाते हैं, तो लोगों का जैसे धारा जी ने बताया कि एक youngsters होते हैं, वो बहुत ही मतलब बहुत जानकार customer होते हैं, वो बहुत research करके jewelry खरी security, हर चीच के aspect को देखते हैं, और उस परकार से buying करते हैं, so our audience is also becoming very knowledgeable, very educated. हम, बिल्कुल, और in fact pricing पर आगे बातचीत करेंगे, उससे पहले quickly एक break का भी वक्त हो गया है, लेकिन एक चीज़ जरूर है, कि occasion चाहिए, मौका चाहिए, खरदारी की कमी नहीं है, और wedding demand की बात करें, तो वो भी काफी बहतर so far दिखाए दे रहे हैं, और आगे के लिए भी indications भेतर ही है, एक break के लिए हम पर रुक रहे हैं, जब लोटेंगे तो precise levels पर बातचीत करेंगे, कि कैसे prices यहां से further gold की रह सकते हैं, इस पर हमारे experts की राय लेंगे, साथ ही ये भी समझेंगे कि जो buying फिलहाल wedding perspective से हो रही है, उसमें fresh buying plus recycling gold का कितना استعمال हो रहा है, इस पर भी कर फिलिए पर बातचीत के लिए अच्छा सपोर्ट मिलेगा, जबरदस्त कमाई, भारते बाजारों में आज तोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है, लेकिन नजरे होंगी कि क्या trade आपने पकड़ना है, डिसाइसिव वक्त है कि आप अपने profits to cash में convert कर लेंगे, जाने म अपने experts के साथ, जबरदस्त कमाई, तोड़ा से चाले सी कॉल में आप लॉंग जाएंगे, चैसर रोपे का टागेट, और करीब करीब 42 के क्स्टोप लॉस यहाँ पर maintain का सकते हैं, देखिए future sexpress, अपने लाइफ को करने प्लाइफ के साथ, इनवक्त पर. मैं recently एक event में गया था, जहां पर काफी बड़े market के दिगज थे, उनमें बहुत लोगों ने कहा था, कि यह हमारी जो fascination है न, सिरफ large cap के साथ, उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए, ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदा स्टॉक्स हैं इस समय. बाजार शुरू होने से पहले किजिए मुनाफ़े की तैयारी. आज से बहतर दिन नहीं मल सकता आपको एक रैली के लिए. मार्केट के लिए क्यूस बहुत अच्छ है. जानिए सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी होगी चाल. और कौनसे स्टॉक्स आपको बनाएंगे मालामार. देखिए मुनाफ़े की तैयारी. बहतरीन इंवस्मेंट आइडियास जाने माने मार्केट एक्सपर्ट के साथ. पार्शन प्रॉफिट की मैं राइडूंगा. तो इन्होंने जो निवेश की थी पुनजी वो तो लॉट आईगी और थोड़ा बहुत मुनाफ़ा भी लॉट आईगा. देखिए, सास बहु और सेंसेक्स सिफ सीन बीसी आवाज पर. निफ्टी है ये लेवल, 30-440 अगर होल्ड कर रहा है तो शायद हमारा दिन अच्छा हो सकत रहा है. अपने पहले ट्रेट से बनाईए अपनी हार्मानिक को रॉकिंग. लॉजिकली अगर इतना रुपी वीक होगा तो बैंक्स गरने चाहिए और आईटी चलना चाहिए. अगर सबसे अनुभवी और भरोसिमन एक्सपर्स के साथ. इस तरह से स्ट्रेंद बढ़ी है ये 325 पे रखना है. बुल या बियर के फियर फाक्टर को कहिए गुडबाई. अब मार्केट अब स्टेबिटी दिखा रहा है. अब आप बाकी स्टॉक पर एक कॉल ले सकते हैं. देखिए पहला सौधा, CNBC आवाजबाद. SBI का ट्रेड करने का तरीका कह रहा है पिछले तीन साल में. अब फोर डिजिट में जाने के लिए. ठीक ना, अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा. आप कल आके बोलें कि आपने तक फोर डिजिट हो जाएगा, हुआ नहीं. टाइम लगेगा. एक से दिर साल का विव मेरा है कि उसमें ही आपको massively outperform करेगा market को. उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर. और यहाँ पर आपका risk reward favor में है. प्लस यहाँ पर पैसा खोने का risk बहुत काम है. SBI है. At the end of the day, जैसे SBI में आपका पैसा safe है as a deposit, ऐसी SBI के stock में भी आपका पैसा safe है. आप देखरें सीन्बी सी आवाज special और हम बात कर रहे हैं Valentine's Day के मौके पर खरदारी की और अब तक जो चर्चा हुई उसके मुताबिक मौका कोई भी हो, जुल्री खरदारों की कमी नहीं है और Valentine's Day के मौके पर भी interesting trends देखने को मिले हैं. प्राइसेस पर भी बात्चीत करेंगे लेकिन पहले क्विकली राजीव जी आपसे व्यू लेना चाहेंगे. हाल फिलाल में हमने एक और खास show recently किया था जहां पर जो चर्चा हुई उसके मुताबिक जानकारी मिली की भले ही prices stable हैं लेकिन री साइकल गोल्ड का भी काफ़ी स्तमाल हो रहा है फिलाल वेडिंग बाइंग के लिए. तो फिलाल आपके हिसाब से किस तरीके के ट्रेंड रहे हैं फ्रेश बाइंग वर्सेज रीसाइकल गोल्ड का इस्तमाल क्या रेशियो फिलाल देखने को मिल रहा है परसेंट परसेंट रीसाइकल गोल्ड है यह बढ़की एक ट्वेंटी परसेंट पर आगई है तो रीसाइकलिंग गोल एक काफी इंपोर्टेंट एस्पेक्ट है हमारे भी फ्लोर पर डील करने के लिए यह एक इंपोर्टेंट एस्पेक्ट ओ बिजनेस भी हो जाता है हमारे ले क्योंकि इससे हम कंजूमर को बैटर अपोर्शनी देशिकते और खरीदारी करने के लिए पहले से 20 परसेंट गोल्ड तो यूजज में आ गई है एंड बैलेंस जो सिर्फ 80 परसेंट की अकॉमडेट करनी है फंड के ले तो यह एक ओर आल किती हमारे ले इंपोर्टन जाती वे कंजूमर आके अपी जूना सोना हो या पहले का जो नहीं पहना हुआ गोल्ड है वो उनको देके नया सोना लेने का चेंड है यह काफी अब प्राइजिंग पर भी बातचीत कर लेते हैं आप तो काफी क्लोजली प्राइसेस को वाच भी करते हैं यूएस का इंफलेशन डेटा की लिए अवेटेट था जो की सामने आ चुका है और एक्सपेक्टेशन से बढ़कर यह आखड़ा आया है 3.1 परसन के आसपास और रेट कट की होपस मार्च से शिफ्टों की में जून गई थी वो फॉर्दर ट्रिम होते भी दिख रही है क्या दूसरा औरेड़ी 2000 की नीचे आ चुके हैं प्राइसे आपने पहले भी मिंटेन किया है कि भाव नीचे रहेगा 2000 की नीचे यह आप देख रहे हैं क्या रहा एक ही बिल्कुल नीचे आ गए और बहुत ही तेज गती से गोल्ड के प्राइसेस में गिरावट दिखी जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो यह है कि जो फैट जो है वो बार-बार अपना स्टेंस चेंज करता है पहले उन्होंने का आज कि मार्च में रेट कट करेंगे आ तो लोगों का जो विश्वास होता है यह रेट कट वाली बात से वो लगबग विश्वास लगबग ऊप चुका है और इसकी वज़ए से कर हमने दूसरे कई इक्विटी मार्केट में भी वहां पर बहुत बड़ी गिरावट देखी मुझे ऐसा लगता है कि गोल्ड के प्राइस को फिलाल कोई सपोर्ट मिलने वाद है और मैं आज भी इस पॉइंट कायम हूं कि गोल्ड के प्राइस लगबग उनीस सो डॉलर के भी नीचे आ सकते है अगले दो या तीन महीने के अंदर और मेरा अभी आना है कि अट्रा सो चाचा डॉलर तक प्राइस दिखेंगे कुनाल आपकी राय क्या है भाव पर उननेस सो डॉलर की नीचे की बात कर रहे हैं सुरेंदर जी अठासो च्यासेट तक के लेवल जिनके हैं आपकी राय क्या है जी इन लाइन विद वाट सुरेंदर जी सेट मुझे लग रहा है कि जो फेड है उनकी क्रेडिबिलिटी मार्केट में कम उते रहे हैं दूसरा जो सबसे बड़ा इंपोर्टन चीज है अभी यूएस की एकॉनोमी कल भी जो इंफलेशन बढ़ा है यूएस में वेज ग्रोथ हो रहा है और उसके कारण एकोनोमी ग्रोथ बहुत स्ट्रॉंग बहुत स्ट्रॉंग आ रही है तो यह मुझे लग रहा है कि एक दौर रहेगा गोल्ड के लिए मेरा व्यू है मैक्सिमुम नाइंटीन फिफ्टी नाइंटीन सिक्टी तक हा सकता है उससे यादा मुझे फिलाल गिरावट नजर नहीं आ रही है तीस चारीज दौर पचास दौर तक मैक्सिमुम गोल जा सकता है नीचे दो तीन परसंट और बट आम नाट वरी बेरिश और और आइड डौन वरी ट्रीगर्स कि मैं इमिजेटली लॉंग पोजिशन बोल दू आपको लेने के लिए बट सेकेंड हाफ में डेफिनेटली बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगा और जो ऑपरचुनिटी यह जो 40-50 दौर का जो भी फॉल आता है यह उपरचुनिटी रहे हैं और थोड़ा सा हलकी हो सकते हैं लिकिन सेकेंड हाफ मजबूत रहेगा लॉंग टम व्यू है तो ट्रांचेज में धीरे-धीरे खरदारी के मौके यह आपको दे रहा है चले शुक्रिया सुरेंदर जी कुनाल जी राजीव जी और धारा आप सभी का शो में आने के लिए और स्पेशल शो में पाइडिसिपेट करके हमारे व्यूवर्स को अलग-अलग ट्रेंड्स किस तरीके के हैं प्राइजिंग कैसी रह सकते हैं उस सब पर कॉमेंट करने के लिए थैंक यू इसी के साथ स्पेशल शो में इतना ही नमस्कार ब्रेक के बाद भी खबरे जारी है असनी मुद्धे भगवान राम और रामचित मानस पर इस तरीकी की टिपडिया राजदीत से प्रेलित हैं क्या एक आवाज जो सिर्फ देश को रखे आगे क्या बिहार में अब दो हजार चौदिस का चुनाओ मंडल और कमंडल के बीच में होगा बहस के शोर से अलग देश की सबसे असरदार बहस देखिए आवाज अड़ा मार्किट के आखरी डेड़ घंटे का सारा एक्शन क्लोसिं बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई भारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटग दिखाई दे रहा है लेकि नज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है जाने बाने एक्सपर्ट के साथ देखिए कमाई गाड़ा फ्यूचर से आप सभी का स्वागत है F&O मार्केट का हर एक्शन मेजरली आपको वो शियर तेजी में दिखाई पड़ेंगे जहांपर हेवी वेट्स या बाइंग है भी तो बहुत सेलेक्टिव है लेकिन प्रेशर बैंक्स में जानिए किन स्टॉक्स में होगी आपकी जबरदस्त कमाई स्टॉक्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइफ की ग्रोट अच्छी रहेगी और इंता आरोई आरोटी प्रोफाल भी आच्छा है और कौन से फंद्स आपके लिए हैं फाइदेमन समझे हमारे साथ मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों नहीं कहा था कि हमारे जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़राब बाहर निकलना चाहिए ब्रॉडर मार्केट में बहुत शांदा स्टॉक्स हैं इस समय बाजार शुरू होने से पहले किजिए मुनाफ़े की तैयारी आज से बहतर दिन नहीं मल सकता आपको एक राली के लिए मार्केट के लिए क्यूस बहुत अच्छ है जानिए सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी होगी चाल और कौन से स्टॉक्स आपको बनाएंगे मालामार आज सूरत लखना उचे नहीं जाना है माइलाओं की निवेश से जुड़ी हर क्वरी का सॉल्यूशन मेरे पास 300 शेयर्स हैं क्या इनको वोल्ड ऑन जखना चाहिए और सा टार्गेट होगा के ताकि मुझा अच्छा प्रॉफित हो बहतरीन इन्वेश्मेंट आइडियाज जाने माने मार्केट एक्सपर्ट के साथ पार्शल प्रॉफित की मैं राय दूंगा तो इन्होंने जो निवेश की थी पुंजी वो तो लोट आएगी और थोड़ा बहुत मुनाफ़ा भी लोट आएगा देखिए सास बहु और संसेक्स सिर्फ CNBC आवास पर निफ्टी है ये लेवल, 30-440 अगर होल्ड कर रहा है तो शायद हमारा दिन अच्छा हो सकता है अपने पहले ट्रेट से बनाएए अपनी हर्बॉनिक को रॉकिंग लॉजिकली अगर इतना रूपी वीक होगा तो बैंक्स गरने चाहिए और आईटी चलना चाहिए मार्केट के सबसे अनुभवी और भरोसेमन एक्सपर्ट के साथ इस तरह से स्ट्रेंग बनी है ये 325 पे रखना है बोल या बियर के फियर फैक्टर को कहिए गुडबाई मार्केट अब स्टेबिलिटी दिखा रहा है तो अब आप बाकी स्टॉक पर एक कॉल ले सकते हैं एक साल में जदूर इसने अंडर परफॉर्म किया एक साल में मेरे खहाल से अब ये स्टॉक साथ सो क्रॉस करेगा और साथ सो पे डाट विल बिकम दा न्यू सिक्संडर ये स्टॉक तो यार है फोर डिजिट में जाने के लिए ठीक ना अब अब ओविसली कल की कल नहीं हो जाएगा आप कल आके बोलें कि आपने तो कहा तो फोर डिजिट हो जाएगा हुआ नहीं टाइम लगेगा एक से डिर साल का विव मेरा है कि उसमें ये आपको मैसिबली आउट परफॉर्म करेगा मार्केट को उस इसाब से मुझे लग रहा है कि अभी भी बने रहे हैं आपर और यहां पर आपका रिस्क रिवार्ट फेवर में प्लस यहां पर पैसा खोने का रिस्क बहुत काम है SBI है जैसे SBI में आपका पैसा सेफ है As a deposit ऐसी SBI के स्टॉक में भी आपका पैसा सेफ है हर सुबह कीजिए शांदार शुरुआ जिस तरीके से इमांड और वॉल्यूम बढ़ रहा है गैस के इंपोर्ट के डिस्टिमिशन के इंदस में उनको इसका काफी फायदा हो सकता बाजार खुलने से पहले जानिये 24,90 स्टॉक्स दस ओदा की टीम आपकी स्क्रीन स्पर सिफेक लाल में बैंक और आईटी इन सब पर खास ध्यान रखना चाहिए जो हर रोज आपको बनाएंगे माला माल पावर स्टॉक्स अच्छा पावफिल प्रदेशन दिखाई रहें तीनों स्टॉक्स को अच्छी गबरों के चलते ग्रीप रखा है देखिए सीधा सौदा सिर्फ CNBC आवास पार दमदार ट्रेस में आपका स्वागत है हर रोज दस बजे रहिए एक धमाकेदार शो के लिए तया आपके इन्विक्शन कॉल्स करहेंगे और चानल पे स्टॉक लेस्ट है स्टॉक्ट अपकी वन फिटी फाइट पिट मार्केट के मास्टर्स देंगे दमदार ट्रेडिंग आइडिया आपकी इस समय के फ्रिश कर एक स्टॉक काफी वक्स जो पसंद है वो एक मिल्क्याप आइटी एक फिटी का स्टॉक्लस प्लेस कीजिएगा नौसु दस के टार्गेट्स में देंगे बनाएंगे हर रोज आपकी कमाई की पिजर सुपर हिट एक आवाज जो कभी दपती नहीं यह वो चैनल नहीं है जहां पे शोर मचा के आप देंगे नमस्कार स्वागत है आपका आवास समाचार में मैं हूँ आपके साथ दिपाली नंदा बुलेटिन की शुरवात करेंगे हेडलाइन्स के साथ शम्भू बॉर्डर पर दूसरे दिन भी किसानों और प्रशासन में संग्राम किसानों पर पुलिस ने बरसाए आसु गैस के गोले दस किसान घायल बॉर्डर कई जगा पर जाम सरकार बाचीत के लिए तैयार वर्ल गवर्मेंट समिट में प्रधान मंत्री मोदी ने दिया ग्रीन गवर्मेंट परियावरन वन अर्थ का मंत्र थोड़ी देर में अबुधाभी में मंदिर का करेंगे राजस्थान से सोनिया गांधी ने फाइल किया राजसभा के ले नॉमिनेशन जेपी नडड़ा और अशोक चवान को बीजेपी ने दिया इनाम बनाया राजसभा कवमी द्वार राजस्थान में सूरे नमस्कार की तैयारी पाकिस्तान में फिर से शरीफ सरकार की आस नवाशरीफ ने शाबाद शरीफ को पीम पत के लिए किया नॉमिनेट इधर इमरान खान ने पुरे देश में विरोध प्रदर्शन की दीचे तावनी जबर्दस उठापटक के बीच आखरी घंटे में बजार में शांदार रिकावरी मिट और स्मॉल कैप में खरीदारी पीएसी, पीएस्यू बैंक, एनरजी शेरों में तेजी, आज फिर रिलाइंस, नए हाईपर बुलिटिन में सबसे पहले बात करेंगे पीएम मोधी के यूएई और कतर के दौरे की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी, यूएई के दो दिवसिये दौरे पर है, आज पीएम शाम को यूएई के अभुधाबी में बने पहले हिंदू मंदिर का उधगाटन करेंगे, प्रधान मंत्री ने आज दुबाई में हो रहे वर्ल्ड गवर्मेंट समिट में वैश्विक नेताओं को संभोधित किया, इस समिट का उदेश्य अंतरवाष्टिय सहयोग को बढ़ावा देना है इस साल समिट की थीम भविश्य की सरकारों को आकार देना है, इसमें 25 से ज्यादा हैड ओफ दे गवर्मेंट और राष्ट्र अध्यक शामिल हुए बॉलिवुड के बाश्चा शाहरुख खान ने भी समिट में हिस्सा लिया, पीएम ने समिट में भारत माट का उद्गाटन भी किया प्रधान मंत्री ने अपने समोधन में कहा कि आज विश्व को ऐसी सरकारों की जरूरत है जो सब को साथ लेकर चले, जो क्लीन और ग्रीन हो वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर इसी भाव से चले, हम सभी के पास गोवननेंस को लेकर अपने एक्सपरेंसिस है, हमें न सिर्फ एक दूसरे के साथ काम करना है, बल्कि एक दूसरे से सीखना भी है इधर स्रैयोग तारब अमिरात में मंदिर की प्रान प्रतिष्टा का कारिक्रम शुरू हो गया है, अबुदाबी में बने पहले हिंदू मंदिर का प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उधगाटन करेंगे, इस भव्य मंदिर को बैप संस्थान ने बनाया है, मंदिर हैं, जिसमें अलग-लग भगवान की मूर्तियां स्थापित हैं, गंगा, यमुना, सरस्वती का पवित्र जल भी इस मंदिर में बह रहा है, बैप स्वामी नरायन मंदिर के संस्वामी ब्रह्म विहारी दास का कहना है कि मंदिर सबके सहयोग से बना है और प्रधान मंत्री मोदी का इसमें अहम योगदाद है भगवान के जो धाम है, वो जो भी धर्मके होते हैं, वो सब अच्छा काम करते हैं, और सब के लिए प्रेम और सद्भावना की बातावरन खड़ा करते हैं, आबुदाभी में बे ऐसा बड़ा स्थान हुआ है, और आप सब के हम आभारी है, ये सिर्फ उठगाटन करने के लिए नहीं आते हैं, उन्होंने पहले से यहां एक मंदिल बने, उसकी एक भावना थी, और वो ऐसे एक लीडर है, वो सिर्फ ट्रेड और अग्रीमेंट और ट्रीटी की बात नहीं करते हैं, वो संस्कृति, संसकार और मुल्यों को भी बात करते हैं, इसके लिए वो एक अन लिट्री हो गई है, ये वो पहले दर्शन आप कर रहे हैं, मैं कैमरमन प्रदीप को कहूँगा, तस्वीरे बहुत ध्यान से दिखाएं, 402 पिलर्स हैं इसके अंदर 402, और इटैलियन मार्वल का इस्तेमाल यहां पर किया गया, ये वो मुख्य मंदप है, ये वो मुख्य म इसी का उद्गाटन किया जाएगा, खुबसूरत नकाशी और इसमें जो सनातन धर में जितने भी देवी देवता हैं, जो मापुरुष हैं, जो भगवान हैं, उनको उकेरा गया है, तस्वीरे देखिए, वाकि मन महोल लेने वाली तस्वीरे, मतलब आयोध्या के बाद मंदिर तयार किया गया है, और इस मंदिर की कई विशेष्ता हैं, जिसको लेकर बार बार कहा जा रहा है कि, इसमें ब्रिक्स जो हैं, अठारा लाख के करीब ब्रिक्स से इस्तिमाल किया यही है, गुलाभी पत्तर 1, nichts, 80,000 क्यूबिक फीट और 50,000 क्यूबिक फीट मार्बल इसमें इस्तिमाल हुआ है हाइट जो है वो 108 फीट है यह आप आप देखेंगे जो प्रभुराम इसके अलावा प्रभुराम माता सीता माता भगवान लक्षमन और बजरंगी आपको विराजमान होते नज़र आ रहेंगे पूरा राम दरबार पूरा राम दरबार यह शिकर न भगवान अयप्पा भाला जी इसी तरफ अगर आप मेन इंटरेंस की तरफ आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आप समझेंगे कि जो एक तो मैंने आपको दिखाया डोम आफ आमनी यह है डोम आफ पीस यह अगर आउपर की तरफ दिखाएंगे यह डोम आफ पीस कहा जाता है कि जब यहाँ पर कोई भी आता है तो वो भगवान से शांती प्रार्थना अजो मूर्तियां के रिग recib hace क्श बख्त अ मुझे बताया गया कि उपर की तरह भक्त गण है जो भक्त गण भगवान से मांगेंगे तो अबुदावी में पहले हिंदू मंदर की गूंच सुनाई दे रही है क्या है इस मंदर का महत्व यूएई में कैसे पूरा हो पाया मंदर का सपना और पीएम मोदी की डिप्लोमेसी क इतनी असरदार साबिद हो रही है आज अवाज अड्डा में इसी पर करेंगे बड़ी चर्चा शाम साथ बचकर 57 मिनट पर चलिए बात करते हैं किसान आंदोलन की किसानों का अंदोलन जारी है किसान आज भी दिल्ली की तरफ बढ़ने की कोशिश कर रही है लेकिन पुलिस ने उन्हें शंभू बॉर्डर पर ही रोक रखा है शंभू बॉर्डर पर आज भी हंगामा हुआ आंदोलन कारी किसान आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन पुलिस उन्हें हर्याना में दाखिल होने से रोक रही है इधर दिल्ली से सटे बॉर्डर पर भी पुलिस की जबर्दस तैयारी है कहीं रास्तों को पूरी तरह से सील कर दिया गया है कृषी मंत्राले में कृषी मंत्री अरजन मुंडा ने अधिकारियों के साथ बैठक भी की है कृषी मंत्री ने एक बार फिर से किसानों से कहा है कि बादचीत के जरिये ही समाधान निकाले मैं निवेदन करूँगा सारे किसान संगठनों से जो भी इस समय इस तरह की बातों को लेकर जिससे की समस्या का समाधान के रास्ते मजबूत हो सकता है उसके अनुसार पहल करें बादशीत के माध्यम से समाधान ढूंडे और उसमें सरकार पूरी तरीके से तत्पर है प्रतिवद है और इस बात का ध्यान रखे कि आम आदमे को पठिनाई ना हो वही ओलम्पिक पदक विजेता भारतिये पहलवान बजरंक पूने और साकशि मलिक किसानों के समर्थन में उत्र गए हैं वो पुलिस की कारवाई को लेकर दुख जता रहे हैं साक्षी मलिक ने लिखा है कि देश के किसानों के साथ हुए इस वेवार से बेहत दुखी हूँ। साक्षी ने लिखा है कि उनकी सरकार से विंती है, तुरंट इनसे बात करके इनकी समस्याओं को दूर करे, इनसे किये गए वादे पूरे किये जाए। विनेश वोगार्ट ने भी कहा है कि किसानों परिस्थरा का अत्याचार निंदनी ये हैं। दिली से सठे सिंगू बॉर्डर पर सुरक्षा का बहुत कड़ा पहरा है, बता रही हैं रोहन सिंग क्या कुछ इंतिजाम वहां किये गए हैं। जी मैं आपको दिखाना चाहूँगा यहां पर सिंगू बॉर्डर का जो द्रिश है, हलांकि यहां पर सारे कदम फिलाल एतियातन रूप से उठा जाए आ रहे हैं, लेकिन साथ लेयर की बैरिकेटिंग की तरसे से किलेबंदी आप कह सकते हैं कि कोई चांस ही नहीं है, जिस तरह सकते हैं, आरेफ की पूरी जो टुकॡी है, वो तैनात है, किसी भी एक्शन से निपटने के लिए यहां पर इनके जो ज़वान है, वो तैनात है, इसके बाद, इसके बाद का जो लेयर है, आप देख सकते हैं, कटिले तारों से लेयर बनाए गया है, उसके बाद बसे लगाए गई हैं इतनी अलग-अलग तरह के लेशा लगाए गए हैं और साथी जो हैं कई तरह के जो बोरे या वाहन हैने उनके ज़रिय बैरिकेटिंग गई है तो लगभग लगभग इस तरह के तयरिया यहां पर की गई है dron से निगरानी रखी जा रही है कि कोई चांस नहीं है कि कोई भी जो है यहां से कर सके और चुकि जो थोड़ी बहुत हल्चल शम्भू बॉर्डर पे हो रही है उसके बाद यहां पे जो एलर्ट मोड है वो बढ़ गया है और आप मेरे पीशे देख सकते हैं कि किसी भी छड़ अगर अभी भ लंबे ट्राफिक जैम दिखेंगे लेकिन फिलहाल के सिती यह है कि यहां पर सिंगू बॉर्डर को पूरी तरह से एक तरह से किले में तुदील कर दिया गया है तो रोहन ये बताते हुए कि सिंगू बॉर्डर पर किसान आंदोलन को रोकने के लिए तैयारी फिलहाल पूरी की जा चुकी है अब बात करेंगे बाजार की आज बाजार में शुरुआती घंटों में गिरावट रही मगर बाजार बंध होने से पहले आखरी घंटे में शानदार रिकावरी रही सेंसेक 278 अंग चड़कर 71,833 पर बंध हुआ वही निफ्टी 97 अंग चड़कर 21,840 पर बंध हुआ सबसे ज़्यादा तेजी PSE, PSU, Bank Energy शेरों में रही वही आईटी और फार्मा शेरों में दबाब देखने को मिला आईए मार्किट का पूरा हल समझते हैं सुमित से तो सुमित बताएं कौन से सेक्टर्स और शेर्स में सबसे ज़्यादा एक्शन देखने को मिला तो PSU की फ्लेवर था तो आज आपको सब तरफ PSU ही दिखाई पड़ेंगे चाहें Large Cap Gainer और Mid Cap Gainer सबसे बहले शुरुआत करते हैं Nifty A Gainers की BPCL Top Gainer में SBI 4.5%, ONGC 3.5% और Cole India चारों के चारों PSU जो कि आपको खरदारी में दिखाएंगा इसके अलावा MRPL 12% उपर, SJVN 11% उपर, BEML 10% उपर, Jyoti Lab 11% उपर चार में से तीन नाम जो कि अगें PSU Mid Cap में से MTA Tech नंबर्स के बाद 9% नीचे, Ares Life Sciences 6.5% नीचे, RCH Magnesita करी 5% नीचे और Glenmark Pharma 54% के आपको बिकवाली यहां देखने को मिली PSU Banks, Indian Bank 6.5%, Punjab & Sin Bank 4.5%, Yuko Bank 4%. SBI 4.5%, इस तरह की तेजी PSU Bankों के अंदर आज बनते हो दिखाई पड़ी तो आज अच्छा प्मूफ मारकेट्स में लो लेवल से देखने को मिला अब weekly expiry के उपर बजार के देखने को मिली है शुक्रिया सुमित इस पूरे मारकेट अपडेट के लिए देश में महंगाई में लगातार कमी आ रही है खुद्रा महंगाई दर के बाद थोक महंगाई दर में भी गिरावट देखने को मिली है भारत की थोक महंगाई जनवरी से घटकर 0.27% पर आ गई है वहीं दिसंबर में थोक महंगाई दर 0.73% पर थी खाने पीने के समान की कीमते घटने से महंगाई कम हुई है मैनुफैक्ट्रिंग प्रोडक्ट्स की महंगाई में भी गिरावट देखने को मिली है स्कूल के स्टूडिंस भी इसका शिकार हो रहे हैं इसी को देखते हुए एमदाबाद के एक स्कूल ने हार्ड अटेक की स्थिती में काम आने वाली AED मशीन लगाई है डिटेल बता रहे हैं हमारे समवाद्दा ता केतन जोशी जो मसीन आपको अस्पताल और इंबुलेंस में देखने को मिलता है वह इस स्कूल में है और यहाँ पर इसकी ट्रेनिंग दी जा रही है इस मसीन को AED बोलते है और जो हार्ड अटेक की स्थिती में जो मरीज होता है उनको बचाने में काफी कारगर होता है आखिरकार यह मसीन यहाँ पर क्यों लाए है यह जानते हैं स्कूल के एडी से मननद भाई यह मसीन यहाँ लाने के पीछे क्या मकसद है जब मैं डेवलप कंट्री में जाता था जैसे यूएस, यूके जापान तब सब जगा यह एडी मशीन था प्लेस्ट तो मैंने थोड़ा रिसर्च किया पता चला के इस इंक्रीजिस तब सर्वाइवल एट इन सडन काडिये करें जब सडनली हर्ट अटेक आ जाता है तो अगर ऐसा मशीन अगर हम स्कूल में लाए तो वी कें सेव लाइव तो हाड़ एटेक के प्रमान यंग्स्टर में काफी बढ़ता जा रहा है एसे में ये डिवाइस अगर एक बच्चे की भी जान बचा लेता है तो इनका खर्चा वर्थ है के तन जोशी आहम दबाद है फिलहाल वक्त एक छोड़ी से ब्रेक का आप देखते रहे हैं सी एन बीसी आवास मार्केट के आखरी डेड़ घंटे का सारा एक्शन फेट के मिनट सागर डबिश आगए तो एक मार्केट को बहुत बढ़ा ट्रिगर मिलेगा एक अच्छा सपोर्ट मिलेगा क्लोजिन बेल बजने से पहले कीजिए जबरदस्त कमाई फारते बाजारों में आज थोड़ी सी उठापटा दिखाई दे रहा है लेकिन नज़रे होंगी कि क्या ट्रेड आपने पकड़ना है डिसाइसिव वक्त है कि आप अपने प्रॉफिट सो केश में कनवर्ट कर रहे हैं जानेमाने एक्सपर्ट के साथ जाने किन स्टॉक्स में होगी आपकी जबरदस्त कमाई 12-40 की कॉल में आप लॉंग जाएंगे 16 रुपे का टागेट और करीब करीब 42 के क्सटॉप लॉस यहां पर मेंटेन कर सकते हैं दिखिए फ्यूचर्स एक्सप्रेस सवाबत आपका फाइदेबन फंड्स में म्यूच्यूल फंड्स के साथ अपनी लाइफ को करें प्लाइन और कौन से फंड्स आपके लिए हैं फाइदेमन समझे हमारे साथ मैं रिसेंटल एक इवेंट में गया था जहां पर काफी बड़े मार्केट के दिगज थे उनमें बहुत लोगों ने कहा था कि हमारे एक जो फैसिनेशन है ना सिरफ लाज कैप के साथ उससे हमें फ़रा बाहर निकलना चाहिए बाजार शुरू होने से पहले किजिए मुनाफिक की तैयारी आज से बहतर दिन नहीं मल सकता आपको एक रैली के लिए मार्केट के लिए क्यूस बहुत अच्छ है जानिए सेंसेक्स और निफ्टी की कैसी होगी चाल और कौनसे स्टॉक्स आपको बनाएंगे मलामार